हेलो स्टूडेंट्स, आज आपका Bio-Chem 9 नंबर वाला टेस्ट हुआ और मुझे उम्मीद है काफ़ी अच्छा होगा। My self Bharat Dadi, zoology faculty. आज अपन सॉल्यूशन करते हैं इसका। और आपने पेपर भी देखा कि एनसीईआरटी Best है और टोटल ये मान के चलो कि NEET Best बनाया हुआ है और कोई सिली मिस्टेक हुई हुई हो तो उसको अपन यहाँ से सॉल्यूशन में देखेंगे। चलो अपन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट अपन ने देखा which of the following cells does not exhibit phagocytic activity। निम्न में से कौन सी कोशिका को चुनिए जो भक्षाणु क्रिया को प्रदर्शित नहीं कर रही है। देखो नहीं, इसका मतलब ये हुआ कि फेगोसाइटिक एक्टिविटी को शो नहीं कर रही है ये, तो इससे अपने को मालूम चला कौन सी है। देखो मोनोसाइट होती है, न्यूट्रोफिल्स होती है, मैक्रोफेज होती है और नहीं कर रही है, इसका मतलब आपको मालूम चल गया यहां से बेसोफिल सेल है वो इस प्रकार की एक्टिविटी नहीं करती है। इसका मतलब कौन सा आंसर चला गया, 3 नंबर। नेक्स्ट देखते हैं अपन, यहां आपने देखा कि ऐसा पूछा गया यहां पर one of the common symptoms observed in people like infect which dengue fever is. Dengue से पीड़ित व्यक्ति में सामान्य रोग जो लक्षण दिखाई देता है वह है क्या होता है। आप अच्छी तरह जानते हो, ये एनसीईआरटी एग्जाम्पलर से लिया हुआ प्रश्न है। आप डेंगू में प्लेटलेट्स की संख्या जो होती है वो डिक्रीज हो जाती है और ब्लीडिंग होने लग जाती है। तो यहां पर आया देखो डिक्रीज इन प्लेटलेट काउंट, इसका मतलब फर्स्ट ही आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो, अपने को मालूम चला यहां से, इसमें आपने देखा कौन सा कॉलम फर्स्ट और कॉलम सेकंड से अपन को मैच करना है। निश्चित अपने सामने ही इनको हमेशा मैच करवाने के लिए सामने लिख लेना चाहिए। देखो फाइब्रिनोजन होता है वो स्पेशली यहाँ से क्या करेगा, पहला देखो फाइब्रिनोजन क्या करेगा, यहाँ पर आपको मालूम है, जैसे अपने को मालूम चला कि स्पेशली ये जो पार्ट हुआ ये क्लोटिंग के लिए है, एल्बुमिन यहाँ डिफेंस मैकेनिज्म के लिए है, एल्बुमिन यहाँ ऑस्मोलिटी के लिए है। इसका मतलब जस्ट आपने देखा इसमें ए आएगा, इसमें बी आएगा, इसमें सी आएगा और आपको मालूम है यहाँ पर भी नहीं है और केवल ए बी सी, इसका मतलब यहां से आंसर चला जाता है 3 नंबर, आपको अच्छी तरह मालूम चला इसमें। नेक्स्ट देखते हैं अपन, यहां से पूछा गया कि कौन सा करेक्टर ऐसा है जो इरिथ्रोसाइट में, यहां पर आपको मालूम है कि मानव के लाल रक्त कणिकाओं के गुण को देखने के लिए अपने को देखना है क्या क्या यहाँ सही होंगे। आपको अच्छी तरह मालूम है एब्सेंस ऑफ न्यूक्लियस, हमको ये भी पक्का मालूम था कि जो मैच्योर आरबीसी होती है उनमें आपको मालूम चला कि यहाँ पर न्यूक्लियस एब्सेंट है, केंद्रक का अभाव होता है। दूसरा दिया यहाँ form of the bone marrow, ये भी बिल्कुल सही है। फिर उसके बाद में देखो यहाँ क्या कहा, इसका मतलब ये सही हुआ, ये सही हुआ। फिर कह रहा है यहाँ पर हीलिंग प्रॉपर्टीज, तो इसका मतलब ये तो बिल्कुल गलत हो गया यहाँ से, तो इसका मतलब ये नहीं हो सकता है।
बाई कॉनकेव प्रकार की शेप है, ये भी बिल्कुल सही है। और help in the antibody production, ये यहाँ पर आपको मालूम है, ये भी यहाँ से गलत हुआ है, तो इसका मतलब कौन कौन से सही है, एक नंबर हुआ सही, दो नंबर हुआ और चार नंबर हुआ। तो एक दो और चार की स्टेप आप देखते हैं तो मतलब आपके पास एब्सेंस ऑफ न्यूक्लियस है, फॉर्म्ड इन बोन मेरो हुआ, फिर बाइकॉनकेव इन शेप हुआ, तो इसका मतलब अपने पास कौन सा आया, एक दो और चार, मतलब यहाँ एक दो और चार की स्टेप अपने को मालूम चली, तो आंसर कौन सा चला गया अपने पास, ये वाला चला जाता है भाई। एक नंबर में एब्सेंस ऑफ न्यूक्लियस हो गया, दो में यहाँ पर बोन मेरो में फॉर्म हो रहा है, और फिर बाइकॉनकेव पे चार पे, तो इसका मतलब अपने पास आंसर चला जाता है। फिर उसके बाद आप देखते हैं यहाँ से नेक्स्ट, इसमें भी आपको पूछा गया कि मैच करना था, सिंपल है बिल्कुल, एनसीईआरटी बेस्ड है, आपको मालूम है। यहाँ पर पूछा गया कॉलम एक जो है यहाँ से अपने को मैच करना है कि कॉलम ए और कॉलम जो वाला पार्ट है जहां मैच करना है, जिसको अपन ने देखा यहाँ से क्या स्टेप बन रही है, तो सेलुलर एलिमेंट कितने होते हैं, plasma, number of RBC, number of WBC. अब मैंने ये कहा था कि कभी भी इस प्रकार से आपको मैच नहीं करवाना है, आपको सामने ही आंसर लिख लेना होता है। तो आपने देखा सेलुलर एलिमेंट के रूप में यहाँ आप देखते हैं तो कितना हो गया यहाँ पर, जैसे अपन देखते हैं कि यहाँ पर 45% तो इसका मतलब दो हो गया, प्लाज्मा आपको मालूम है इसका मतलब एक हो गया, नंबर ऑफ आरबीसी चार हो गया, फिर उसके बाद में नंबर ऑफ डब्ल्यूबीसी तो दो हो गया, तो इक्कीस बयालीस किस में आ रहा है। अब आप देखो यहाँ पर डब्ल्यूबीसी काउंटिंग में आपके पास ये आया, तो इक्कीस बयालीस की स्ट्रक्चर के रूप में आप देखते हैं कि क्या यहाँ पर बना, तो इक्कीस बयालीस में क्या देखा, नंबर ऑफ डब्ल्यूबीसी में आपने देखा तीन नंबर, तो इसका मतलब क्या बन गया यहाँ पर, देखो यहाँ पर आपके पास ये बना फर्स्ट, तो इसका मतलब सेलुलर एलिमेंट कितना हो गया मालूम चल गया, प्लाज्मा कितना है, नंबर ऑफ आरबीसी में कितना हुआ चार, और यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं तीन, तो इसका मतलब कितना हो गया इक्कीस तैंतालीस के रूप में, तो इक्कीस और तैंतालीस के रूप में आपको मिल जाता है, यहाँ पर फर्स्ट में मिल जाता है इक्कीस तैंतालीस के हिसाब से। तो ऐसे ही आपको मैच करवाना है, ध्यान रखना एग्जाम में टाइम भी बचता है, क्योंकि क्रॉस करवाने पे कई बार क्या होता है, यूं हो रहा है, यूं हो रहा है, यूं हो रहा है, ये इसमें मैच हो जाए, बाई चांस आपके दिमाग में आए यार ये है या ये है, तो इससे अपने को डायरेक्ट इससे मालूम चल जाता है। तो मैं समझू इसमें बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि आपने देखा इस फर्स्ट में यहाँ पर क्या आया, सेकंड में क्या आया, थर्ड में क्या आया, फोर्थ में क्या आया, तो आपने देख लिया, यहाँ से आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ से, उसके बाद आप पांच नंबर पे, छह नंबर पे आते हैं। यहां से पूछा गया अपने को क्या कि स्पेशली अपने को मालूम चला ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम, बिल्कुल एनसीईआरटी में आपको मालूम होगा कि यहां पर खुला परिसंचरण किसमें प्रेजेंट होता है, निश्चित है आर्थ्रोपोडा बिना किसी अपवाद के हैं, लेकिन यहां पर आपको मालूम है मोलस्का ओपन में लिया जाएगा। वैसे नॉन सेफेलोपोड होते हैं, लेकिन यहाँ और कोई आपके पास ऑप्शन नहीं है, इसलिए एनसीईआरटी में लिखा हुआ है मोस्टली आपको मालूम है मोलस्क की इसमें आते हैं और सेफेलोपोड्स की स्टेप है। लेकिन यहाँ आप देखते हैं बिल्कुल यहाँ क्लोज टाइप का है, प्लस यहाँ देखते हैं क्लोज टाइप का है, तो आपके पास ए और डी वाली स्ट्रक्चर के रूप में ए और डी ये आंसर चला जाता है कि आर्थ्रोपोडा में है और दूसरा कौन सा मोलस्का में, तो इसका मतलब ए और डी यहाँ से आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर, अपने को मालूम चला, यहाँ से फिर पूछा गया कि यहाँ जो स्टेटमेंट है, जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट दिए हुए हैं उनको पहचानना है, अपने को इनकरेक्ट स्टेटमेंट को पहचानना है कौन सा है। तो आपको मालूम चला यहाँ से कि पहले अपने को मालूम चला incorrect statement about lymph, very most है, ध्यान रखें। इसका मतलब पूछा निम्न में से कौन सा कथन लसिका के लिए गलत है। यहां पर आपसे पूछा गया कि lymph is colourful as a haemoglobin but no RBC. आपको मालूम है ये पहला ही गलत है, यहाँ पर ये रंगीन होता है और हीमोग्लोबिन युक्त होता है, ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि लसिका में आपको मालूम है यहाँ पर वैसे भी नॉर्मल देखो लस्सी जो होती है वो कैसे व्हाइट कलर की होती है, तो लस्सी का मतलब क्या हो गया, यहाँ अगला हीमोग्लोबिन प्रेजेंट कह रहा है, तो निश्चित है ये तो पहला तो और गलत ही पूछा गया है, इसका मतलब निश्चित है फर्स्ट तो आपके सामने यहाँ पर ये गलत है। इसका मतलब फिर आगे देखते हैं, फिर आया यहाँ पर लिम्फेटिक सिस्टम कॉल्ड लिम्फ, तो यहाँ fluid present in the lymphatic system, तंत्रिका तंत्र, यहाँ पर क्या होता है लसिका तंत्र में उपस्थित तरल लसिका कहलाता है, बिल्कुल सही बात है, ये तो बिल्कुल सही है। दूसरा यहाँ पर ये भी सही हुआ, in contain specialized lymphocyte which are the responsible for immunity of the body, बिल्कुल ये भी सही है क्योंकि इसमें विशिष्ट लिम्फोसाइट उपस्थित होते हैं जो शरीर की प्रतिरक्षाओं के लिए यहाँ पर उत्तरदायित्व होते हैं। फिर कहा lymph is important carrier nutrient and hormone, बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन है। And fat absorb through the lymph lacteal present in the intestinal villi, ये भी बिल्कुल सही है। इसका मतलब आपको मालूम है फर्स्ट रॉन्ग हुआ है, तो कौन से कितने यहाँ पर, तो केवल एक जो है सही विकल्प, गलत कौन सा हुआ, केवल एक इसमें है वो यहाँ पर क्या हुआ है रॉन्ग स्टेप में शो कर रहा है, इसका मतलब आपके पास ये आंसर आ जाता है। बिल्कुल आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, एनसीईआरटी के बिल्कुल लाइन टू लाइन है, इसके अकॉर्डिंग अपने निकाला आंसर। नेक्स्ट आप देखते हैं यहाँ से अपने पास आया यहाँ पर कि सिंपल सा देखो पूछा गया है यहाँ पर कि कौन सा किस प्रकार से है, अपने को मालूम चला कि यहाँ से किस प्रकार से होगा। देखो कॉलम फर्स्ट सेकंड और थर्ड तीन कॉलम है, इन तीनों को मैच करवाना है किस रूप से। देखो फिश जो होती है वो वास्तव में दो चैम्बर होती है और एम्फीबियन तीन चैम्बर है, क्रोकोडाइल चार चैम्बर है, एवीज यहाँ चार चैम्बर है, लेकिन इनसे आपने देखा कि ये तो सारे मैच हो रहे हैं, फिर आंसर कौन सा हुआ, तो देखो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ एट्रियम और एंड एट्रियम, इसका मतलब ये तो बिल्कुल सही बात है कि इनकरेक्ट स्टेप में आपसे पूछा गया है कौन सा इसमें सही नहीं है, तो आपको मालूम है मछलियों में इस प्रकार का हो रहा है। फिर आप देखते हैं इसमें तीन चेंबर है, लेकिन देखो क्या कर दिया यहाँ पर, ये वाला पॉइंट चेंज हो गया है, यहाँ स्पेशली आपको मालूम चला an atrium and two ventricles wrong. यहाँ आपको मालूम है कि जब हम हार्ट देखते हैं तो यहाँ पर आपको मालूम है यहाँ दो इस प्रकार की स्ट्रक्चर के रूप में ये किया आता है, तो तीन चैम्बर है, लेकिन आपको मालूम चला यही इसका रॉन्ग है, इसका मतलब दो नंबर इसका चला जाता है, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है, आपको मालूम है। फिर भी आप देख लेना चाहिए तो देखें अपन कि यहाँ पर दो एट्रिया दो वेंट्रिकल है, इसका मतलब चार चैम्बर है, टू एट्रियल टू वेंट्रिकल, इसका मतलब ये भी सही है, इसका मतलब गलत कौन सा हुआ इसमें अपने को मालूम चला दो, क्योंकि यहाँ पर एम्फीबियंस में स्पेशली दो अलिंद होंगे और एक निलय होगा, तो इसलिए ये गलत हुआ। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ से पूछा है यहाँ से like first heart sound is due to, प्रथम हृदय ध्वनि का कारण क्या है? निश्चित अपने को मालूम है, जैसे मान लो अपने को हार्ट का रूप देखा, यहाँ पर आपको मालूम है ये वॉल प्रेजेंट होते हैं, यहाँ बाइकैप्सिड और ट्राइकैप्सिड होते हैं, इसे मिट्रल वॉल बोलते हैं, यहाँ ट्राइकैप्सिड के रूप में होता है। इन दोनों के कारण ही यहाँ पर क्या होगा, कंपन होगा और ये क्लोज होंगे, तो यहाँ से क्या होगा, देखो सेमिलुनर ये हो नहीं सकता, यहाँ पर पल्मोनरी एरोटा ये हो नहीं सकता। Vibration just after the closing of mitral and tricuspid valve, change किया डायरेक्ट भी आ सकता है कि मिट्रल और यहाँ पर ट्राइकैप्सिड वॉल्व के बंद होने के कारण ऐसा होता है, बिल्कुल यही है और आपके पास कोई है ही नहीं, क्योंकि यहाँ खुलने पे तो ऐसा हो नहीं सकता, बंद होने पे होता है, इसका मतलब तीन नंबर आंसर चला जाता है। बिल्कुल यहाँ आपको मालूम चल गया, इंपॉर्टेंट भी है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ से अपने को मालूम चला यहाँ पर, यहाँ पूछा गया है ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम, जो ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम है वो स्पेशली अपने को मालूम चल रहा है कि किस रूप से जाना जाएगा। Open circulatory system is characterised by, खुले परिसंचरण की विशेषता क्या है। देखो बेटा जी, आपको अच्छी तरह मालूम है कि एनसीईआरटी में पैराग्राफ में ओपन और क्लोज के बारे में जो बिल्कुल स्टेप दी हुई है वहीं से है। देखो क्या कह रहा है ये, blood flow in the open space and sinus, बिल्कुल सही बात है। Blood is directly contact with tissue, सही बात है। ब्लड फ्लो इज स्लो, बिल्कुल सही है। एंड ब्लड प्रेशर हाई, देखो यहाँ से ये रॉन्ग हो गया और यहाँ आपको मालूम है ये हो ही नहीं सकता, क्योंकि यहाँ अगर बीपी हाई होगा तो इसका मतलब वो ब्लड वेसल्स में जाएगा, साइनस में नहीं जाएगा। इसका मतलब यहाँ आंसर कौन सा हो गया, चार को छोड़कर बाकी सभी इसका आंसर सही है, इसका मतलब इसमें ये आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखते हैं हम, अपने को मालूम चला यहाँ से अगले बंदे ने यहाँ से अपने को देखो क्या पूछा गया बेटा, सिंपल सा है कि किस रूप से यहाँ major form of nitrogen waste, आप अच्छी तरह जानते हो नाइट्रोजन अवशिष्ट के मुख्य रूप कौन से हो सकते हैं, देखना पड़ेगा। अमोनिया, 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 इसका मतलब इससे तो यूरिया, यूरिक, यूरिक ये भी है। अब देखो यहाँ पर क्या कहा, lactic acid, purine and milk, इसका मतलब ये तो हो ही नहीं सकते बेटा, आपको मालूम है main ammonia, urea, uric acid, मतलब यहाँ से तीन नंबर चला जाता है। आपको मालूम चल रहा होगा, बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड है, ऐसे ही प्रश्न आएंगे, आप ध्यान रखें। फिर उसके बाद अपन नेक्स्ट देखते हैं, यहां से अपने को मालूम चला कि क्या पूछना चाह रहा है यहाँ वाला, स्पेशली आपको मालूम चला यहाँ से अपने को Which of the following is correct match, देखो यहां से क्या कह रहा है, करेक्ट मैच, निम्न में से कौन सा जंतु और उसके उत्सर्जित पदार्थ सही मिलान है। ये भी इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल एनसीईआरटी है, बस थोड़ा सा याद रखना पड़ता है इसमें। स्पेशली आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा कि आपको एनसीईआरटी का पहला पैराग्राफ या दूसरा पैराग्राफ में अपने को मालूम चलता है तो अपने को मालूम चल जाता है जैसे रेप्टाइल्स है, बर्ड्स है और इंसेक्ट है। अब अगला देखो क्या कह रहा है यहाँ, स्पेशली क्या कह रहा है, यूरियो, इसका मतलब ये तो यूरिक होता है, इसका मतलब ये तो गलत हो गया बेटा। फिर आया बोनीफिशेस और एम्फीबिया, देखो यहाँ एम्फीबिया का नाम आ गया, इसका मतलब एम्फीबिया का नाम आ गया तो इसका मतलब ये फिर से यूरिया होना चाहिए, लेकिन ये क्या कह रहा है, यूरिकोटेलिक, ये गलत हो गया। फिर देखो यहां से क्या कह रहा है, like mammals and marine fishes, बिल्कुल सही बात है, अपने स्तनधारियों में और इनमें स्पेशली यूरियोटेलिक होता है, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है बेटा, इस कारण से तीन नंबर आंसर चला जाता है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। फिर नेक्स्ट देखते हैं यहाँ से अपने को मालूम चला ए एन एफ फैक्टर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। How many statement, देखो क्या कह रहा है यहाँ, अपने को मालूम होना चाहिए बेटा यहाँ से, ये भी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा ध्यान रखना। अगले ने कहा ए एन एफ फैक्टर के लिए यहाँ इनकरेक्ट स्टेटमेंट पहले ही मालूम चल गया। जैसे इस टाइप के प्रश्न आते हैं तो करेक्ट और इनकरेक्ट पे अपने गोला कर लेते हैं और उससे मालूम चलता है, वही सर्कल करने से ही मालूम रहता है दिमाग में क्या पूछा गया है कि ए एन एफ से संबंधित, यहाँ आपको मालूम है ये स्पेशली इसके लिए इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया, तो अच्छी तरह मालूम है, अपने को मालूम चला। जैसे मान लो हार्ट है और इसके एट्रियल पार्ट में यहाँ पर ये फैक्टर प्रेजेंट होते हैं एन एफ फैक्टर, और ये कब काम करते हैं आपको अच्छी तरह मालूम है, जब बहुत ही बीपी हाई हो रहा हो तब जाके ये काम करते हैं। तो देखो क्या कह रहा है, ANF secrete during the low blood pressure, इसका मतलब ये तो बिल्कुल अलग ही बात हो गई है। फिर कह रहा है ANF secrete during the high blood pressure, बिल्कुल आपको मालूम है कि एएनएफ क्या करेगा, उच्च रक्तदाब के दौरान एएनएफ स्रावित होगा, क्योंकि हाई हो गया तो इसका मतलब इसको इस प्रकार का मैकेनिज्म करना पड़ेगा। फिर क्या कहता है आपको मालूम है ANF act as a vasodilator, ये कम करने के लिए इस प्रकार की कंडीशन करेगा, तो इसका मतलब ये तो सही हुआ है यहाँ पर। फिर ये कह रहा है एक्ट इन the वायस, ये फिर गलत हो गया, इसका मतलब अपने को मालूम चल गया कि यहाँ से आपको पूरा पूरा स्ट्रक्चर, क्योंकि ANF is secrete during the low blood pressure, जैसे कि निम्न दाब पर एएनएफ फैक्टर यहाँ से क्या होता है, स्रावित होता है। देखो यह तो एक अलग बात होगी, और उच्च दाब के दौरान एएनएफ स्रावित होता है, तो निश्चित है तुम्हें अच्छी तरह मालूम चल गया। मैंने अभी हाल ही में बताया है कि बीपी की क्या कंडीशन होती है, तो दो तुम्हें मालूम है एक दूसरे के अपोजिट भी है। मान लो ये अगर देखा जाए तो ये और ये, तो एक दूसरे में क्या होते हैं, अपोजिट स्टेप होती है, और ये रही क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है। तो यहाँ पर क्या हो गया, सिंपली अपने को मालूम है यहाँ दो बिल्कुल क्या है असत्य है, और दो यहाँ पर क्या है, सत्य है। तो इससे इससे भी कोई दिक्कत नहीं है, इससे भी अपने को मालूम चल गया है। नेक्स्ट अपने को मालूम चला यहाँ से अपन देखते हैं, अपने को मालूम चला यहाँ से पूछा गया which of the following true about the kidney. देखो यहाँ से किडनी के लिए सही कौन सा है वो मालूम चला यहाँ पर, तो अपने को देखना है सही कौन सा है। ट्रू अबाउट यहाँ से क्या है, किडनी के लिए यहाँ पर क्या सही होगा। देखो पहला कह रहा है kidney is yellowish brown colour, ये यहीं पर रॉन्ग हो गया है, एनसीईआरटी में साफ साफ लिखा हुआ है, वहां पर ब्राउन कलर में नहीं है, ध्यान रखें। दूसरा length of kidney is 5 to 7 centimetre, ये फिर गलत हो गया क्योंकि लेंथ आप जानते हैं ज्यादा ही है, क्योंकि 10 से 12 यहाँ सेंटीमीटर होता तो सोचते हैं अपन, तो ये भी गलत हो गया। Kidney present between the level of T twelve to L three vertebrae, निश्चित है आपको मालूम चला यहाँ से बिल्कुल यही आंसर जा रहा है। फिर भी नीचे वाला और चेक कर लेते हैं, inner surface of kidney is convex, ये भी यहाँ पर गलत हुआ, तो इसका मतलब कौन सा करेक्ट हुआ, आपके पास 3 नंबर आंसर चला जाता है। फिर इसके बाद अपने को मालूम चलता है, नेक्स्ट देखते हैं अपन, यहाँ से अपने को मालूम चला ये पूछा, ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना बहुत ही ज्यादा, इसलिए अपने को मालूम होना चाहिए, ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें। क्या पूछा गया है, यहां से पूछा गया कि how many statement correct about the यहाँ जे जी ए के बारे में कितने कथन सत्य हैं। आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा कि यहां पर ये स्पेशली क्या करता है और किस रूप से होता है। देखो J G A locate at the contact point like PCT and DCT, ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि आप अच्छी तरह जानते हैं यहां से, जैसे मान लो अपन बात करें कि यहां से अपने को मालूम चला ये वाला पार्ट है, तो यहां से और फिर यहां से बात कर रहा है, तो यहां वाली तो कोई कंडीशन ही नहीं है। फिर कह रहा है देखो a rise in the G of active the J cell, इसका मतलब यहां साफ एनसीईआरटी में आपने देखा होगा यहां पर राइज नहीं होता है, जस्ट वहां वृद्धि ना होकर कमी होती है, तो इसका मतलब ये भी रॉन्ग हुआ और ये भी रॉन्ग हुआ। फिर क्या कह रहा है यहाँ renin is secrete by the J cell, very most है, ध्यान रखें NEET के लिए। और उसके बाद JG cell play complex regulatory mechanism, ये भी एनसीईआरटी में बिल्कुल ये लाइन यूं की लिखी हुई है। आपको मालूम है जेजीए एक तरह से जटिल नियमनकारी भूमिका निभाती है। दूसरा रेनिन जेजीए कोशिका द्वारा स्रावित होता है, बिल्कुल 100% तुम्हें मालूम है बेटा। तो इसका मतलब यहाँ अपने पास दो यहाँ पर क्या हुई है, सही हुए हैं। और मुझे उम्मीद भी होगी कि काफी आपने सही तरीके से ध्यान देके किया होगा, तो गलत होने के चांस यहाँ पर बिल्कुल ही नहीं है। और थोड़ा सा जब भी इस टाइप के प्रश्न आते हैं तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए। देखो बिल्कुल एक स्टेप टू स्टेप अगर आप देखेंगे तो निश्चित रूप पे आपको मालूम चल जाएगा। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट, यहां से अपने को मालूम चला, नेक्स्ट यहां से पूछा गया अपने को बेटा, देखो क्या पूछ रहा है अगला, कह रहा है remove the यहां से पीसीटी को अगर रिमूव कर दिया जाए तो रिजल्ट क्या होगा, यदि नेफ्रॉन के पीसीटी को हटा दिया जाए तो क्या होगा। तुम अच्छी तरह जानते हैं कि जो समीपस्थ यहां पर जो कुंडलित नलिकाएं हैं उसको हटा दिया जाए तो क्या होगा। तो तुम्हें मालूम है हाईएस्ट यहीं से ही अच्छी तरह 70 से 80% इलेक्ट्रोलाइटिक्स यहां से रिमूव किए जाते हैं। और पहला ही मालूम चल गया मोर डायलिट यूरिन, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है। फिर देखो नेक्स्ट यहां से क्या मालूम चलता है, नेक्स्ट जैसे ही मालूम चला अपने को, मैंने देखा यहां से इसमें पूछा कौन सा स्टेटमेंट यहां से सही होगा। देखो स्टेटमेंट is correct, अपने को मालूम चला किस रूप से है। ये कह रहा है यहां से the descending limb of loop of Henle is the impermeable of water. आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा, जैसे हेनले का लूप आप यूं इस प्रकार से लेते हैं और यहां से तुम्हें मालूम है पानी खूब यहां से रीऑब्जर्व किया जाता है, तो इसका मतलब ये डिसेंडिंग हुआ और ये असेंडिंग हुआ। और ये पहला कह रहा है कि descending limb loop of Henle is the impermeable to water. यहां पर देखो अगला स्पेशली क्या कह रहा है, जबकि परमिएबल है ये तो, तो इसका मतलब ये तो स्टेप गलत हो गया है। हेनले लूप की जो अवरोही भुजा है वो जल के लिए अपारगम्य है, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। फिर कह रहा है हेनले लूप की जो कौन सी यहाँ पर डिसएसेंडिंग लिम्ब है वो मालूम चली यहाँ से कौन सा, कि यहाँ से इम्परमेबल ऑफ वाटर, इसका मतलब ये एक तरह से हेनले लूप की आरोही भुजा जल के लिए अपारगम्य है, तो ये तो बिल्कुल मैं कह ही रहा हूं यहाँ से तो कि यहाँ से नहीं हो रहा है, यहाँ आयंस होते हैं, इसका मतलब ये यहीं चला गया, आगे जाने की जरूरत नहीं थी। फिर भी और देख लो, the ascending limbs loop of Henle is the permeable to water, ये फिर रॉन्ग हो गया यहाँ से। The descending is the limb of the loop Henle is the permeable to electrolyte, ये गलत हो गया, इसका मतलब आपके पास आंसर यहाँ पर ये चला जाता है। नेक्स्ट देख तो अपन देखो यहाँ पर क्या देखते हैं, अपने को मालूम चला कि क्या जब हम देखते हैं इसमें अपने को मालूम चला कि निम्न में से कौन सा विकल्प ऐसा है जिसमें यह मालूम चल रहा है अपने को कि पीसीटी और डीसीटी को लिया अपन ने और देखा कि क्या इसमें सामान्य समान नहीं है या क्या स्टेप है ऐसी। देखो पीसीटी भी नेफ्रॉन का पार्ट है, बिल्कुल बात है, डीसीटी भी नेफ्रॉन का पार्ट है, दोनों ही आपको मालूम है ये कॉइन प्रकार का है, दोनों ही रीऑब्जर्व ऑफ बाइकार्बोनेट के रूप में काम करता है। लेकिन आप जानते हैं पीसीटी में स्पेशली ब्रश बॉर्डर सरफेस, जिसके कारण सबसे ज्यादा यहाँ पर क्या हुआ, ब्रश बॉर्डर सतह प्रेजेंट होती है, जिससे ये इजीली क्या करता है वहां से ये रीऑब्जर्व कर लेता है और ज्यादा मात्रा में भी करता है, इसलिए ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं थी। आंसर इसमें चार चला जाता है। नेक्स्ट अपन देखते हैं यहाँ से, मैंने देखा यहां से पूछा गया बेटा निम्न में से किसके द्वारा परासरण ग्राही सक्रिय होते हैं। देखो बहुत ही यहाँ बहुत अच्छा है ओस्मो, यहाँ देखो ये वो भी इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी की लाइन है बेटा, आप अच्छी तरह जानते हैं, बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड है, एनसीईआरटी से बाहर बिल्कुल भी नहीं है। आपको अगर नॉलेज नहीं है तो एक बार दोबारा आप एक बार इसको रीड करें, निश्चित मालूम चल जाएगा। अपने पास इतना टाइम नहीं है, नहीं तो मैं आपको पेज नंबर और लाइन नंबर भी बता देता, ठीक है ना। लेकिन जैसे भाई ये अपने को मालूम है कि सॉल्यूशन में अगर अपन इतना टाइम ले लें तो फिर बाद में उसका कोई मतलब नहीं है। आपको जो भी डाउट है, जैसे लगे कि यार इसको समझना चाहिए, इसकी क्या ट्रिक्स हो सकती है, तो बिल्कुल आप प्रॉब्लम काउंटर पे आके पूछें, निश्चित तौर पर आपको मालूम चल जाएगा कि किस तरीके से इसको याद रख सकते हैं और चैप्टर को अपन किस तरीके से शॉर्ट एंड स्वीट में बहुत कम समय में कैसे याद कर सकते हैं। ये अपने को पक्का मालूम है कि यहाँ से अपन इसको इस तरीके से पढ़ा जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं जो भी फैकल्टी हैं वो बिल्कुल आपकी पूरे पेपर को इस बेस पे बना रही है कि बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड हो, बिल्कुल NEET ओरिएंटेड हो, बिल्कुल एक सेलेक्टिव पॉइंट पे हो। तो इसमें आपने देखा कि जैसे अपने को मालूम चला कि osmo receptor of the body are activated by, देखो पहला कह रहा है हाइपोटोनिक ब्लड, दूसरा कह रहा है हाइपरटोनिक ब्लड, तीसरा कह रहा है आइसोटोनिक और high blood volume in the body. तो देखो high water volume in body, तो इसका मतलब ये तो हाइपोटोनिक हो गया। तो सेम आपको मालूम है ये और ये तो बिल्कुल एक जैसे ही हो गया, इसलिए होना नहीं है। आइसो में ऐसा होता नहीं है। निश्चित मानो आप कौन सा आपके पास बचा, वेरी मोस्ट ध्यान रख लेना, नॉलेज से थोड़ा सा भी देखो किसी भी चीज का अगर मान लो बारीकी से या क्रिस्टल नॉलेज नहीं होना तो वो प्रश्न तो निश्चित तय है कि आप तुक्का मारेंगे तो गलत होना ही है और तुक्का अपने को मारना ही नहीं है बेटा। तो ध्यान देखा कि कैसे परासरण ग्राही सक्रिय होते हैं, तो वो अति परासरणीय रक्त के रूप में होंगे, तो हाइपरटोनिक के स्टेप में आपको मालूम चला कि यहाँ से आंसर चला जाता है। भाई जैसे मान लो अपने को मालूम है भाई हाइपोथैलेमिक पार्ट है, वहां से रिएक्ट होता है, फिर वो वहां से स्पेशली रिएक्ट करवाकर जस्ट पिट्यूटरी ग्लैंड के पास रिएक्ट होता है, फिर वहां से इंटरेक्ट करवाकर इन रिसेप्टर को इंटरेक्ट करता है। तो काफी मतलब मैकेनिज्म बड़ी है, तो यहाँ सॉल्यूशन पे अपन इतना नहीं चर्चा कर सकते। जैसे ही मान लो आपको लगे कि यार इसको समझना चाहिए, बिल्कुल आप प्रॉब्लम काउंटर पर आके समझने की कोशिश करें, बिल्कुल आपको हंड्रेड परसेंट इसकी मैकेनिज्म के द्वारा इसको एक्सप्लेन कर दिया जाएगा। नेक्स्ट देखो, यहां से अपने को मालूम चला। नेक्स्ट अगला है कि यहां से पूछा which process of urine formation अगर mainly by the active transport. देखो ये एनसीईआरटी की लाइन है, मेनली आपको मालूम है एक्टिव ट्रांसपोर्ट कि मूत्र निर्माण की क्रिया या सक्रिय परिवहन के द्वारा मुख्यतः यहां पर संपन्न होती है। मतलब एक तरह से मेन जो पूछा गया है, मेनली जो पार्ट पूछा गया है और एक्टिवेटेड जो पार्ट होगा बेटा निश्चित है। देखो मेन पार्ट में पहला ही आंसर चला जाता है, ज्यादा सोचने की अपने को जरूरत ही नहीं है और टाइम भी वेस्ट नहीं होना चाहिए, क्योंकि अपना टाइम जो बचाना है अपने को वो एक जूलॉजी बॉटनी में बचाना है। और फिर आपको मालूम है कुछ पोर्शन केमिस्ट्री का उसमें बचाना है, बाकी टाइम आपको मालूम है न्यूमेरिकल बेस्ड है, तो फिजिकल केमिस्ट्री को देना है और फिजिक्स को देना है, और वो टाइम अपने को यहीं से ही मिलेगा, क्योंकि एनसीईआरटी बेस्ड, एनसीईआरटी भी ही आपको फोकस करना चाहिए, उसी हिसाब से आपको मालूम चल रहा है कि इसमें आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखते हैं अपन, यहाँ से आपने देखा बहुत ही शानदार है, इंपॉर्टेंट है, आप अच्छी तरह जानते हैं, इसके आने के चांस भी कम नहीं है, ये आ भी चुका है पहले। देखो रेनल कॉर्टेक्स है, यहाँ मालूम चला अपने को क्या कह रहा है ये, रेनल कॉर्टेक्स से, रेनल कॉर्टेक्स से स्पेशली आपको मालूम है, जैसे ही मान लो वहां अंदर जाते हैं तो यहाँ उस पे, यहाँ ऊपर वाले पार्ट में कितना हो गया, 300 मिली ऑस्मोलिटर ऑस्मोलिटी होगी, और जैसे ही इंटरमेडुलरी पार्ट में जाते हैं तो 1200 की स्टेप में आ जाती है ऑस्मोलिटी। तो ये किसके कारण हो रहा है, निश्चित तुम्हें मालूम है बेटा, वेरी मोस्ट है, यहाँ 300 और 1200, जैसे ही आप ऊपर से नीचे की तरफ जाते हैं तो आपको मालूम है जैसे जैसे आप जाएंगे, जैसे 300 हो गए, फिर बाद में 600 हो गए, 900 हो गए, और यहाँ आते आते 1200 की स्टेप आपके पास आती है। तो अपने को मालूम चला किस कारण से इस प्रकार की ऑस्मोलिटी, इसका मुख्य कारण क्या है। निश्चित है वासा रेक्टा और हेनले रूप के रूप में काउंटर करंट मैकेनिज्म होती है, तो आपको अच्छी तरह मालूम है यहाँ NaCl और यूरिया यहाँ पर कर देता है, इसका मतलब यहाँ आपके पास आंसर चला जाता है कौन सा नंबर। देखो नेक्स्ट यहाँ पर क्या होता है, अगला पूछा गया मानव में है। देखो सिंपल एनसीईआरटी है, कई बार क्या होता है बहुत इजी वाले प्रश्न होते हैं, वो दिमाग से क्या होता है ढंग से हम देख नहीं पाते हैं और गलत हो जाते हैं, तो यहाँ पर अपने को हर हर तरीके से बनाया हुआ है। अब जैसे ने पूछा कि जो मनुष्य होता है उसमें किस प्रकार का पॉइंट है, यहाँ से आपके पास है कि मानव जो होता है वो कैसा है। अब जैसे मालूम देखो यूरियोटेलिक, अपने को मालूम है यूरिकोटेलिक, दूसरा अमोनियोटेलिक, तो ये तुम्हें मालूम है दोनों नहीं हो सकते हैं यहाँ पर, तो इसका मतलब आपके पास कौन सा चला गया, यूरियोटेलिक के रूप में आंसर चला जाता है। है इजी, लेकिन आना चाहिए बेटा, क्योंकि देखो हर टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, इजी वाले ही बनते हैं। दूसरा क्रिस्टल नॉलेज पूरा डिटेल और नाम वाले बनते हैं, स्किल वाले ही बनते हैं, तो थोड़े बहुत अपने को मालूम होने चाहिए। इजी वाले बच्चे ज्यादातर कुछ इस प्रकार से पढ़ नहीं पाते हैं कि यार ये तो क्या है, कर लेंगे, अभी पैराग्राफ है, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए अपने को, एक भी चीज एनसीईआरटी की छोड़नी नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं अपन, अपने को मालूम चला यहाँ पर ये भी अपने आप में बहुत ही सही है। अगला कह रहा है यहाँ से देखो, how many statement are correct regarding the यहाँ मैट्रिकेशन। देखो मूत्रण की क्रिया के लिए यहाँ सत्य कौन सा है, सत्य पूछा गया बेटा, करेक्ट ऑप्शन बिल्कुल आपको मालूम है, वेरी मोस्ट है ये भी अपने आप में। अब देखो यहां पर पहला कहा like signal initiate by the stretch of the urinary bladder, बिल्कुल एनसीईआरटी में यूं की यूं लाइन लिखी हुई है, मालूम है तुम्हें। दूसरा है stretch receptor of urinary bladder send to the signal to the CNS, बिल्कुल एनसीईआरटी में यूं का यूं लाइन लिखी हुई है, आपको मालूम होगा। फिर उसके बाद में CNS possess on the motor mass, To initiate the contraction to smooth muscles of bladder, बिल्कुल 100% सही है। फिर कह रहा है the relaxation in the urethral sphincter during the micturition, बिल्कुल ये भी सही बात है। कितने हैं? और फिर कहा यहाँ 25 से 30, देखो एमजी लगा दिया यहाँ पर। अब बच्चा क्या सोचता है कई बार, हाँ यार 25 से 30 अपन ने पढ़ा था, अरे ग्राम था या एमजी था, देख तो ले यार भाई, इसमें अपने को क्या देखना था। इसका मतलब यहाँ एक गलत हुआ है, इसका मतलब यहाँ हुआ करेक्ट कितने हैं, तो निश्चित है तुम्हें मालूम चला बेटा how many statement correct regarding to the micturition, इसका मतलब सत्य की स्टेप कितनी है बेटा, यहाँ पर इसको छोड़ दो, बाकी सारे सत्य ही हैं। इसका मतलब 4 यहाँ तुम्हारे को क्या लगे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी की लाइनें हैं, तुम्हें अच्छी तरह मालूम है और आने वाले ही हैं सब इस टाइप के, ध्यान रखिए इस चीज का। नेक्स्ट देखते हैं बेटा, मेरे को मालूम चला यहां से। अब देखो यहां पर क्या कह रहा है, क्या पूछना चाह रहा है बंदा, देखो क्या कह रहा है, how much blood is filtered by glomerulus in 6 minutes. अगला एनसीईआरटी से देखो, अगर क्रिस्टल क्लियर है पूरा नॉलेज तो निश्चित है कहीं गलत नहीं होना है बेटा। यहां पर अपने को मालूम है कि 1100 से यहां पर 1200 यहां पर पर मिनट के आधार पे चलता है। अब अगला कह रहा है 6 मिनट के आधार पे, तो तुम्हें मालूम है यहां अपने को मालूम चला कि कौन सा आ सकता है, तुम्हें मालूम चला देखो यहां से या तो इसको मल्टीप्लाई करो या इसको। अब अगला बंदा एक ही दे रहा है तो ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है कि 12 यहां से 12 इंटू सिक्स कितना आ गया, यहाँ 72 निश्चित है यहाँ आपको लगाना ही था, तो ये आंसर हो गया इस प्रकार से। मोस्ट है एनसीईआरटी के ही पॉइंट को उठा के थोड़ा सा इसको इस टाइप से बनाया गया है कि बच्चा सोच भी पाता है क्या, क्या देख के घबरा जाता है या करना भी जानता है, कुछ इस टाइप के न्यूमेरिकल टाइप बेस्ड वाले भी दे सकता है, लेकिन है एनसीईआरटी बेस्ड आपको मालूम है। फिर देखो नेक्स्ट यहाँ से, इसका मतलब आपको मालूम चल गया क्या आंसर आया है यहाँ पर, मालूम चल गया होगा ना यहाँ पर अपने पास क्या आंसर आ रहा है। अभी हाल ही में तो बताया है कि यहाँ पर अपने को मालूम चला कितना आया अपने पास, ये 6 मिनट में इतना चला जाएगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, देखा यहाँ कि select the correct statement about the PCT. PCT के लिए कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, सिंपल सी बात है बेटा। देखो सिलेक्ट the correct statement, देखो क्या कह रहा है पीसीटी के लिए कौन सा स्टेटमेंट सही है। देखो पीसीटी के बारे में सही कथन, पहला कह रहा है यहाँ पीसीटी अवशोषण, ये यही गलत हो गया, पढ़ना ही नहीं था। PCT is the minor site of the absorb, अब एब्जॉर्ब थोड़ी होता है यार, रीअब्जॉर्ब होता है यहाँ, तो मालूम है तुम्हें, क्योंकि मालूम है कि एब्जॉर्ब तो इंटेस्टाइन फॉर्म कर चुकी है। जब हम डाइजेस्टिव सिस्टम में किसी पार्ट को ले रहे हैं तो वहां तो एब्जॉर्ब हो गया, यहां तो क्या होगा दोबारा हो रहा है, इसलिए रीऑब्जर्व पार्ट हुआ। तो इसका मतलब ये पहला तो बिल्कुल आपके सामने गलत हुआ। दूसरा क्या कह रहा है कि PCT is lined by the simple, यहां देखो कॉलमनर ब्रश बॉर्डर, ये फिर गलत हो गया, क्यूबिडल स्टेक्ट होता है, इसका मतलब गलत। फिर उसके बाद में PCTs also help the maintain to pH and ionic balance of the body, बिल्कुल करेक्ट है। और फिर यहां से कहा कि 40 से 50% electrolytics and water reabsorb by the PCT, नहीं भाई, यहां से आपको मालूम है एनसीईआरटी में साफ लिखा हुआ है 70 से 80%, तो इसका मतलब अपने पास आंसर क्या आ गया, 3 नंबर के आस। ये भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर मान लो ठीक है ये तो चलो यहाँ दे दिया, यहाँ वापस मालूम भी चल रहा है, देखो री ऑब्जर्व लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ गलती के कारण, और यहाँ तो बिल्कुल ऑब्जर्व लिखा हुआ है, पढ़ना ही नहीं था मेरे हिसाब से, तो आपको पढ़ना ही नहीं चाहिए कि भाई जब यही मालूम चल गया कि यहाँ आगे वाले पॉइंट को देखते, वैसे आगे भी तुम पढ़ते तो भी मालूम चलता सिलेक्टिव प्रोसेस, तो इसमें भी तुम निश्चित है गलत कर देते। अब देखो नेक्स्ट कौन सा है, अपने को मालूम चला यहाँ से, <clears throat> ये भी एनसीईआरटी बिल्कुल लाइन है, एनएसीएल ट्रांसपोर्ट, यहां से अगला कह रहा है, तो मालूम चला बेटा कि यहां से अपने को मालूम चला NaCl transport by B Henle loop which is the exchange with the A of vasa recta. देखो हम पढ़ने में क्या करते हैं कि यार ए और बी, इसका मतलब पहले बी को बाद में ए को ध्यान में रखना है, और तुम्हें मालूम है कि यहां पर आपको मालूम चला डिसेंडिंग लिप के रूप में और दूसरा असेंडिंग लिप के रूप में, इसी तरह दोनों यहाँ अपोजिट स्टेप में होंगे, ये इस प्रकार की स्टेप में होगा, ये इस प्रकार की स्टेप में होगा। तो इसका मतलब यहाँ पर NaCl की स्टेप ये यूं जा रही है हेनले लूप की, तो यहाँ पर क्या कह रहा है NaCl का परिवहन जो कि B द्वारा होता है हेनले लूप की B वाला, तो इसका मतलब यहां से क्या हो गया अवरोही के द्वारा, और वासा रेक्टा की स्टेप कौन सी होगी, एक के साथ एक्सचेंज हो रहा होता है। तो इसका मतलब आपको मालूम चल गया कि यहाँ डिसेंडिंग लिप तो स्पेशली कौन सा हो गया, मालूम चल गया ना कि यहाँ से नीचे की तरफ की स्टेप आ रही है और असेंडिंग स्टेप कौन सी स्टेप में आ रही है। इसका मतलब अपने को मालूम चला कि बी पहले पूछा गया या फिर यहाँ से ए, तो यहाँ से आपको मालूम है ये ऊपर जा रहा है तो असेंडिंग हो गया, लेकिन पूछा क्या गया बी की स्टेप के रूप में, और ये नीचे आ रहा है तो इसका मतलब, इसका मतलब ए पूछा गया। तो अपने को पूछा तो बी है और ए, लेकिन यहाँ पर आंसर देखो ए तो ये हुआ बिल्कुल सही बात हुई है, और बी ये हुआ ये भी बिल्कुल सही बात, आगे जाने की जरूरत ही नहीं थी, बिल्कुल सिंपल सा था। नेक्स्ट देखो यहाँ से अपने को मालूम चला, यहाँ पर फिर से देखो which of one is the correct statement, आपको मालूम चला यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, ध्यान से देखा स्टेटमेंट is the correct. अब यहाँ क्या मालूम चल रहा है, देखो क्या कह रहा है, पहला ही कह रहा है यहाँ से कि किस स्टेटमेंट किसके बारे में है, तो इसका मतलब कोई स्पेशल नहीं, आपको अंदर पढ़ने के बाद मालूम चलता है। तो देखो बेटा क्या होता है कि अगला कह रहा है यहाँ पर the cortical nephron loop of Henle is too long. देखो cortical nephron of Henle loop is too long and extend only very little into the medulla, ये यहीं पर रॉन्ग हो गया। देखो दूसरा क्या कह रहा है, juxta medullary nephron of the Henle loop is too short extend deep into medulla, ये फिर से यहाँ पर रिएक्ट हो रहा है। Vasa recta is highly developed in the cortical nephron, ये फिर से गलत हो गया। आप एनसीईआरटी की लाइन देखेंगे तो ये कॉर्टिकल नेफ्रॉन देखो है तो वहां तीन ही लाइन, लेकिन आपको अच्छी तरह मालूम है कि vasa recta is highly reduced या फिर एब्सेंट स्टेप लिखा हुआ है। इसका मतलब यहाँ सही की स्टेप कौन सी आई यहाँ पर, तुम्हें मालूम चला यहाँ पर यह आसित होती है, यही आंसर चला जाता है। इसका मतलब आपको मालूम चल गया ये वाला यहाँ से चला जाएगा। फिर देखो नेक्स्ट यहाँ पर लगे रहा है, यहाँ से मैच करना है कॉलम फर्स्ट को कॉलम सेकंड से, अपने को मालूम चल गया बेटा, टाइम वेस्ट नहीं करना है, बिल्कुल बहुत इजी सा है। देखो यहाँ पर क्या कह रहा है, ये पीसीटी क्या कर रहा है, निश्चित आपको मालूम है। यहाँ आ गया कौन सा, तीन नंबर, इसका मतलब पहले ही मालूम चल गया। डीसीटी की स्टेप आ गई तो यहाँ पर क्या आ गया, आयनिक बैलेंस के रूप में, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या आ गया अपने पास चार नंबर के स्टेप में। फिर क्या आ रहा है, हेनले लूप, तो निश्चित है अपने को मालूम चला यहाँ पर एक नंबर का, क्योंकि यहाँ पर फॉर्मेशन ऑफ कंसंट्रेशन यूरिन की स्टेप आती है। फिर काउंटर करंट की स्टेप कितनी आई, पांच नंबर पे आ रही है, क्योंकि maintain of the concentrate gradient आ रहा है। फिर रेनल कार्पल्सेस की स्टेप आई, तो आपको मालूम है फिल्ट्रेशन ऑफ ब्लड बचा भी यही था अपने पास, तो इसका मतलब मालूम चला यहाँ पर क्या क्या आंसर आना चाहिए। आपको मालूम चला बेटा तीन, यहाँ पर चार, फिर एक, फिर पांच, फिर दो, इसका मतलब फर्स्ट ही चला गया, हम ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं पड़ी है। इंपॉर्टेंट है, अच्छी तरह है, एनसीईआरटी बेस्ड है, आपको मालूम होना चाहिए। ये बिल्कुल एक क्रिस्टल क्लियर पॉइंट पे है, अपने को मालूम चल गया। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर, देखो यहाँ क्या कह रहा है, स्पेशली कह रहा है कि जो काउंटर करंट मैकेनिज्म है उसमें कौन भी इन्वॉल्व हो रहा है। आप अच्छी तरह जानते हैं कि यहाँ पर निश्चित रूप से किसके बीच में काउंटर करंट की स्टेप आती है। देखो कौन इन्वॉल्व होगा या किस रूप से इन्वॉल्व होगा कि यहाँ पर काउंटर करंट के रूप में या प्रतिधारा क्रिया में कौन किसका योगदान है। वासा रेक्टा और वोमन कैप्सूल ऐसा नहीं हो सकता। वासा रेक्टा और हेनले लूप आप जानते हैं बिल्कुल यहाँ पर आपके पास यही स्टेप थी वासा रेक्टा और हेनले लूप के रूप में। वासा रेक्टा डीसीटी ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, टाइम वेस्ट नहीं करना है, मालूम ही है, इसमें अपने को मालूम चल रहा है, अपने को यहाँ से मालूम चल रहा है। इसमें पूछा कॉलम फर्स्ट और सेकंड को मैच करवाना है। आपको मालूम है मैंने कहा था कभी भी इस तरह से मैच नहीं करवाना, यूं यूं करवा दिया, ऐसे करवा दिया, ऐसे करवा दिया, ऐसे नहीं, बिल्कुल सामने ही आंसर लिखना चाहिए अपने को, और उससे मालूम भी चल जाता है कि किस रूप से लिखा हुआ है। देखो वोमन कैप्सूल आपको मालूम है किस टाइप का होता है, सी शेप, तो इसका मतलब यहाँ पर दो नंबर आ गए। पीसीटी कैसा होता है, हाईली कॉइल, तो इसका मतलब यहाँ पर तीन नंबर आ जाते हैं। आपको अच्छी तरह मालूम है हेनले लूप किस प्रकार का हुआ, तो इसका मतलब हेयर पिन के रूप में होता है, तो चार नंबर यहाँ आ जाते हैं। फिर वासा रेक्टा कैसा है, तो यू शेप में, तो यहाँ आपके पास फर्स्ट आ जाता है। तो देखो कौन कौन सा आया, पहला सेकंड आया है, फिर आपके पास थर्ड आया है, फोर्थ आया है, फर्स्ट आया है, इसका मतलब आपके पास कितना जाता है, चार नंबर की स्ट्रक्चर के रूप में आंसर चला जाता है। ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं थी, बिल्कुल आपको मालूम है, एनसीईआरटी बेस्ड है। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ से, मालूम चला अपने को यहाँ से आ, कौन सा ऐसा है जो इनकरेक्ट है। अब देखो यहाँ से इनकरेक्ट स्टेप पूछा गया। अब इनकरेक्ट में क्या है, यहाँ से मालूम चला बेटा कि इनकरेक्ट की स्ट्रक्चर में, क्योंकि एक्सक्रीटरी है, यहाँ ऑर्गन पूछा गया। देखो पहला कह रहा है प्रोटोनेफ्रीडिया या फ्लेम सेल के रूप है, तो आपको मालूम है प्लेनेरिया एंड ऑल एनालिड्स। आप अच्छी तरह जानते हो यहाँ पर एनसीईआरटी में क्या लिखा हुआ है, सम एनालिड्स। इसका मतलब ये ही गलत हो गया इनकरेक्ट के स्टेप में, ये पहला ही चला जाएगा, आगे सोचने की जरूरत ही नहीं है। देखो अर्थवॉर्म में नेफ्रीडिया आ रहा है, मेलपी ट्यूब कॉकरोच इंसेक्ट में आ रहा है, टिनरी प्रॉन में आ रहा है, इसका मतलब फर्स्ट ही रॉन्ग हो गया। थोड़ा सा भी आपने ध्यान नहीं दिया तो निश्चित है गलत होना है, क्योंकि आपको लगेगा यार ये तो हमने पढ़ा था, एनालिडा ही था, प्लेनेरिया भी था, तो फिर इसका मतलब इसमें तो कोई मिलेगा ही नहीं। थोड़ा सा ध्यान देना है कि मैंने यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक यहाँ पर क्या किया, बस ऑल वाले स्ट्रक्चर के रूप में है, तो इसका मतलब आपको मालूम चल गया यहाँ से अपने को क्या आंसर गया मालूम चला ना। यहाँ पर सिंपल सा फर्स्ट ही इनकरेक्ट के स्टेप में आ जाता है। नेक्स्ट देखो यहाँ अपने को मालूम चला। नेक्स्ट है, आपसे पूछा गया विच ऑफ द फॉलोइंग, यहाँ पर अपने को मालूम चल रहा है कि विच ऑफ द फॉलोइंग यहाँ पर जो पार्ट लिया गया कौन सा excretory product require maximum amount of the water elimination. आप अच्छी तरह जानते हो सबसे ज्यादा पानी में रहने वाले जीव जो होते हैं वो क्या छोड़ते हैं, अमोनिया, क्योंकि उसको पानी की रिक्वायरमेंट ज्यादा होती है। इसमें भी ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं थी, बिल्कुल सीधा सा आंसर था, आपको मालूम चला यहाँ से। नेक्स्ट देखो यहाँ से, फिर उसके बाद में आपको मालूम चला यहाँ से पूछा गया, एनसीईआरटी की बिल्कुल लाइन है, आपको अच्छी तरह मालूम है क्या पूछा गया है। यहाँ पर सिंपल सा पॉइंट पूछा गया है। देखो यहाँ पूछा गया है स्पेशली आपने देखा बेटा कि the amount of blood pumped out each ventricles to heart in the minute goes to the kidney. यहाँ पर हृदय के निलयों के द्वारा किडनी पर जो रक्त भेजा जाता है वो कितना होता है, निश्चित आपको मालूम है वन फिफ्थ। एनसीईआरटी की लाइन है बेटा, इसका मतलब तीन आंसर यहाँ पर चला जाता है। नेक्स्ट देखो अपने को मालूम चला यहाँ से ये भी पूछ रहा है कि यहाँ से पूछ रहा है लेयर कम से, यहाँ से क्या पूछा गया कि लेयर्स कम फ्रॉम किधर से किधर जाने पर, क्या कह रहा है वोमन कैप्सूल के बाहर से अंदर जाने पर, मतलब आप समझ गए होंगे आउटर टू इनर साइड की स्टेप में आ रहा है, outer to inner side Bowman capsule में। देखो एंडोथीलियम, ये तो वैसे भी आपको मालूम है ब्लड वेसल्स, बेसमेंट मेम्ब्रेन, ये भी बिल्कुल हो गए, ये मैक्यूला डेंसा इसका हो नहीं सकता, इसका मतलब तीन तो आपके सामने रॉन्ग थे, बचा कौन सा था एक। तो कई बार क्या होता है कि जैसे मान लो तीन का नॉलेज होता है एक का नहीं होता है तो उससे भी आंसर चला जाता है। वैसे तो इसका तो दिख ही रहा है वोमन कैप्सूल की एपिथेलियल सेल है, इससे मालूम चल जाता है। नेक्स्ट देखो यहाँ से क्या होता है, हमने को मालूम चला यहाँ से कि किस प्रकार से, ये भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है बेटा, तुम्हें मालूम है कि what amount of the filtration rate, देखो क्या कह रहा है नोट, इसका मतलब अपने को मालूम होना चाहिए कि यहाँ पर क्या पूछा गया किडनी में कि छनित्र की किस मात्रा का निर्माण नहीं होता। आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा कि 125 ml पर मिनट आ रहा है, तुम्हें मालूम है अगर मान लो 24 घंटे में करेंगे तो 180 लीटर, ये भी एनसीईआरटी बेस्ड। और अगर मान लो तुम अगर इसी को स्पेशल को अगर एक घंटे में ले जाते हैं, क्योंकि देखो और तो इसका मतलब 6 से स्टेप लिया आपने, यहां से कितना हुआ स्पेशली आपको मालूम चला है भाई सिक्स, यहां से देखो यहां से कितना हो गया ये, और ये स्पेशली यहां से आपके पास आ रहा है, तो इसका मतलब निश्चित रूप से आपको मालूम चल रहा है कि यहाँ कौन सा, भाई आपको मालूम चला कि यहाँ से कितना स्टेप अगर उठाया लिया जा सकता है, किस रूप से लिया जा सकता है। भाई जैसे मालूम चला कि यहाँ पर ये भी मालूम है, इसमें स्पेशली आया है कि यहाँ आपको मालूम है जीरो आएगा तो इसका मतलब इसको ऐड कर देंगे, तो ये भी सही हुआ, ये भी सही हुआ, बचा तुम्हारे पास एक ही था बेटा, तो इसका मतलब 180 लीटर पर, और ये वाला यहाँ पर कोई फिल्ट्रेशन नहीं है, और अच्छी तरह आप जान गए होंगे, बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड है, थोड़ा सा सोचना था। फिर देखो नेक्स्ट यहाँ से देखो यहाँ से क्या कह रहा है, which part of nephron does not participate in the maintain of pH balance। देखो पीएच बैलेंस में कौन हेल्प नहीं कर रहा, मालूम है आपको, डीसीटी कर रहा है, पीसीटी कर रहा है, कलेक्टिंग डक्ट कर रहा है, इसका मतलब हेनले लूप वाला स्ट्रक्चर यहाँ से पीएच संतुलन में हेल्प नहीं कर रहा है, तो इसका मतलब 3 नंबर आंसर चला जाता है। फिर उसके बाद देखो नेक्स्ट यहाँ से अपन ने देखा, यहाँ से ये भी अपने को मालूम चला कि क्या कह रहा है, which of the following is incorrect match. फिर मैंने कहा था इनकरेक्ट, इसका मतलब आपको मालूम चल चुका है कि यहाँ से इनकरेक्ट वाले स्ट्रक्चर पे अपन मैच करवाते हैं। तो देखो क्या क्या था यहाँ पर, अगला क्या कह रहा है, देखो यहां से पूछा कि ग्लोमेरुलाइटिस, देखो जहां इटिस लग गया इसका मतलब क्या है, इन्फ्लेमेशन है, निश्चित रूप में नेफ्रॉन में ग्लोमेरुलस पार्ट में है, तो इसका मतलब ये इन्फ्लेमेशन ऑफ the kidney बिल्कुल सही हुआ। फिर यहाँ कह रहा है kidney fail due to the ammonia, ऐसा नहीं है बेटा, फिर उसका मतलब यही रॉन्ग हो गया है, इसका मतलब यही आंसर जा रहा है। Diabetes presence of glucose and ketone body, ये बिल्कुल सही हुआ है। रेनल कैप्सूल यहाँ पर क्यूली मतलब स्टोन, आप जानते हैं stone formed within the kidney by जो भी ऑक्सलेट पार्टिकल होते हैं उनसे बन रहा है, इसका मतलब आपके पास कौन सा चला गया, यहाँ से ये वाला चला जाता है, इसका मतलब अपने को ये भी मालूम चल गया है। नेक्स्ट देखो यहाँ से अगला पूछा कि वॉमन कैप्सूल और ग्लोमेरुलस को अगर एक जगह कर दिया जाए तो क्या कहलाएगा। आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा, जैसे मान लो अपने को मालूम चला कि जैसे ये वोमन कैप्सूल है और दूसरा पॉइंट अपन देखते हैं, और जैसे मान लो ये वोमन कैप्सूल और इसके अंदर ये वाला पार्ट है, तो इनको दोनों को मिला दिया जाए तो निश्चित रूप से आप जानते हैं ये वाला स्ट्रक्चर क्या कहला रहा है। तो तुम्हें मालूम है कि यहाँ इसे मेलपीगी बॉडी के नाम से जानते हैं। अब यहाँ ऐसा ऑप्शन तो है नहीं मेलपीगी बॉडी, तो इसका दूसरा नाम भी मालूम होना चाहिए, क्या इसका नाम हुआ रेनल यहाँ कॉर्पल्सिस के रूप में, इसका मतलब अपने को ये मालूम चला, यहाँ से आंसर ये चला जाता है। ये भी इंपॉर्टेंट है और तुम्हें लग गया होगा बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड है, टोटली एनसीईआरटी। ध्यान रखें आप अगर ढंग से एनसीईआरटी को किस क्लियर करते हैं, एक एक लाइन को पढ़ते हैं, देखो ये लाइनें करने से एनसीईआरटी में बेटा कभी भी आंसर नहीं आएगा। केवल आप कॉन्सेप्ट पे जाएं और उसके बाद उसको अच्छी तरह जानें और उसको एक पेज में पूरा अपने हिसाब से बनाने की कोशिश करें, ऑटोमेटिक आंसर आएगा।
फिर देखो नेक्स्ट, यहाँ अपने को मालूम चला यहां से कि select the correct sequence of urine formation. अब आपको मालूम है बेटा क्या पूछा गया है कि कौन सा पहले होता है बाद में कौन सा होता है, कि select the correct sequence of urine formation किस किस रूप से होगा। पहले क्या होता है, निश्चित मानो बेटा अल्ट्रा फिल्ट्रेशन पहले हुआ है, फिर वहां से रीअब्जर्वेटिव पार्ट होता है और लास्ट में फिर सेक्रेशन। तो देखो फर्स्ट ये हो गया है, सेकंड ये हो गया है और थर्ड नंबर पे आपके पास ये होना है। तो पहले कौन सा हुआ आपके पास, पहला ही पहला फर्स्ट नंबर आपके पास बी हुआ है, फिर उसके बाद में सी और फिर ए हुआ है। इसका मतलब बी सी ए के रूप में आपने देखा, इस प्रकार से इसका आंसर चला जाता है। देखो पक्का मालूम चल गया अल्ट्रा फिल्ट्रेशन मतलब ये हुआ फिर ये हुआ, तो इसका मतलब पहले बी हुआ है फर्स्ट नंबर पे, फिर उसके बाद में कौन सा, पहले बी हो गया, फिर उसके बाद में कौन सा हो गया है, यहाँ से सी हो रहा है, फिर बाद में ए हो रहा है, तो ऐसा ऑप्शन कौन सा हुआ, तो अपने को मालूम है यहाँ पर यही नजर आ रहा है, तो बिल्कुल ये भी आपका सही हो गया। नेक्स्ट देखो यहाँ से अगला कह रहा है, यहाँ देखो क्या कह रहा कि लार्जेस्ट ग्लैंड जो बॉडी में प्रेजेंट है, तो पहले तो आप ये दिमाग में लाओ लार्जेस्ट ग्लैंड है कौन सी, तो liver is the largest gland of the body. बिल्कुल आपको मालूम है लीवर के बारे में, डाइजेस्टिव सिस्टम में आपने पढ़ रखा है। 1.2 केजी से 1.5 केजी बिल्कुल 100% है, आप जानते हैं, उसके में पिगमेंट के स्टेप भी जानते हैं। तो पहले आपको थोड़ा समझना था कि largest gland of human body और वो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट के रूप में काम करती है, कौन सा उत्सर्जी पदार्थ मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि द्वारा उत्सर्जित किया जाता है। तो मालूम है पित्त वर्णक का नाम आता है, तो इसमें देखो कहीं है, बिल्कुल देखो ये यहाँ दिख रहा है, क्यों टाइम वेस्ट किया जाए एक्स्ट्रा पढ़ के, इसका मतलब यहाँ दो नंबर आंसर चला जाता है। बिल्कुल मुझे पक्का मालूम है ये पक्का सही कर दिया होगा, लेकिन पहले समझना था क्या कि लार्जेस्ट ग्लैंड है कौन सी, ये आपके पास मालूम चला। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से अपने को मालूम चला, अब देखो क्या कह रहा है, ये भी इंपॉर्टेंट है कि ब्लड वेसल्स जो होता है, अब उस ब्लड वेसल्स को आपने देखा, यहां पर मैक्सिमम और मिनिमम, मैक्सिमम और मिनिमम यूरिया का, और वो भी क्रम से पूछा गया है। आप जानते हो यूरिया का सिंथेसिस कहाँ होता है, बिल्कुल सर जानते हैं, लीवर में। इसका मतलब सबसे मैक्सिमम वहां मिलना है और मिनिमम यहाँ आना है। इसका मतलब हेपेटिक वेन और हेपेटिक, यहाँ से हेपेटिक वेन और रेनल वेन, जहां मैक्सिमम स्टेज होगी यहाँ आपको मालूम चला, और यहाँ आपको मालूम है मिनिमम की स्ट्रक्चर के रूप में होगी, तो इसका मतलब चार नंबर आंसर चला जाता है। ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं थी। अब जबरदस्ती मान लो अपन घुमा फिरा के इसको गलत करते हैं तो इसका मतलब सिली मिस्टेक नहीं है बेटा, ये केयरलेस है। सिली मिस्टेक उसे कहते हैं कि पढ़ने में नहीं आया हो, इनकरेक्ट नहीं पढ़ा हो, तब तो मान लें, ये तो बिल्कुल दिख रहा है। यहाँ से नेक्स्ट देखते हैं अपन, मालूम चला यहाँ से देखो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, क्या कहा, मैच the इस कॉलम को आपने मैच करना था बेटा, अपने को मालूम चला किस रूप से मैच करना है। देखो क्या कहता है, सबसे पहले जब इस टाइप का प्रश्न आए तो बेटा हमेशा ये चार चैम्बर बनाए अपन ने, बिल्कुल सही है। तुम्हें मालूम है यहाँ अपन ने मान लो सिस्टोल कर दिया और इधर क्या कर दिया अपन ने डायस्टोल, क्या कर दिया इधर, इधर सिस्टोल, इधर क्या कर दिया डायस्टोल, यहाँ कर दिया 0.1, यहाँ 0.7, यहाँ 0.3 और 0.5। आप जानते हैं बेटा कि हमेशा किसी चीज को सिस्टोल मतलब खाली करने में कम समय लगता है और उसको भरने में ज़्यादा समय लगता है, ये अपन अच्छी तरह जानते हैं। तो इसका मतलब ये सिस्टोल में देखो ये एट्रियल हो गया, ये वेंट्रिकल हो गया, तो सिस्टोल यहाँ पर ये वाला पार्ट एट्रियल का है और ये वेंट्रिकल का है, ये डायस्टोल पार्ट है। आपको ऐसे ही जब प्रश्न आए तो बेटा ऐसे ही मैच करवाना है। देखो पहला क्या कहा, वेंट्रिकुलर डायस्टोल, वेंट्रिकुलर डायस्टोल की स्टेप आपके सामने क्या आ रही है, इसका मतलब 0.5, इसका मतलब यहां पर आ गया सी। फिर एट्रियल डायस्टोल मतलब 0.7 मतलब डी, फिर एट्रियल सिस्टोल 0.1 मतलब ए, वेंट्रिकल सिस्टोल मतलब 0.4, तो सी डी ए बी, तो सी डी ए बी किस में आ रहा है, देखो सी सी सी, फिर आ रहा है डी और इसमें, तो इसका मतलब ये दो तो आपके पास आनी ही नहीं है, अब दो बचे। फिर तीन में क्या आ रहा है, एट्रियल सिस्टोल आपको मालूम है 0 पॉइंट, यहाँ पर क्या आया 1, तो इसका मतलब ए, बिल्कुल आपके पास आंसर आ जाता है बेटा, ज़्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है। आपको मालूम है इसमें किस रूप से अपन देखते हैं नीले का सीन, तो इसमें मालूम चला बेटा शीतलन वाला ये स्ट्रक्चर है और संकुचन वाला स्ट्रक्चर ये होता है, इसका मतलब यहाँ से आंसर चला जाता है आपके पास फोर्थ नंबर। मैं समझू शायद बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। इसको इसी तरीके से बना के करना चाहिए, वहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं, मालूम सब होता है कि 0.1 है, 0.5 है, 0.7 है, 0.3 है, लेकिन बेटा ऐसा बनाने से कंफ्यूज कभी नहीं होगा। नेक्स्ट देखो, मेरे को मालूम चला यहाँ से, यहाँ से पूछा गया है कि renal pelvis projection called, important है, तुम्हें मालूम है जहां से निकलता है वो पार्ट क्या कहला रहा है। सिंपल है, एनसीईआरटी बेस्ड है कि यहाँ से इस पार्ट से निकलने वाले प्रोजेक्शन क्या होंगे। हिंदी में चषक बोलते हैं, लेकिन ध्यान रखें हिंदी मीडियम में जब मालूम नहीं चल रहा हो तो बेटा इंग्लिश देखनी चाहिए। क्या एलेक्स, तो निश्चित है ये आंसर चला गया। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ से, यहाँ पूछा गया कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, करेक्ट स्टेटमेंट के रूप में आपसे पूछा गया बेटा। अब करेक्ट स्टेटमेंट में देखो क्या होता है, मालूम चला करेक्ट स्टेटमेंट में कि कौन सा इनमें से एक में से करेक्ट है। देखो क्या कह रहा है कि vertebrate have the simple tubular structure, बिल्कुल एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, इनवर्टिब्रेट के लिए लिखा हुआ है, इसका मतलब ये गलत हो गया बेटा।
Invertebrate have the complex tubular, ये वर्टिब्रेट के लिए होता है, ये वैसे गलत हो गया बेटा। फिर अगला कह रहा है green gland is perform to the excretory function in the crustacean, बिल्कुल आपको मालूम है यहाँ पर लिखा हुआ है। फिर अगला कह रहा है यहाँ से, बिल्कुल ये तो सही हो गया, फिर भी देख लेते हैं नीचे वाला भी कि मेलपिगी ट्यूब्स ओनली, देखो ओनली आ गया कितना सा, बस यही तो मालूम चलता है अपने को कि अपन ने कितना क्रिस्टल क्लियर किया है। ओनली एक्सक्रीशन में या नाइट्रोजन वेस्ट में हेल्प कर रहा है, नहीं बेटा ओस्मो रेगुलेशन में भी हेल्प कर रहा है। इसका मतलब मालूम चला कि मेलपिगी नलिका केवल नाइट्रोजन अवशिष्ट पदार्थों के उत्सर्जन में सहायक होती है, ऐसा नहीं है बेटा, आपको मालूम है। इसका मतलब ये भी आपके पास रॉन्ग हुआ है, ये भी रॉन्ग हुआ है, ये भी रॉन्ग हुआ है, करेक्ट कौन सा हुआ है, तीन नंबर। इसका मतलब चौवालीस में आपके पास तीन चले जाते हैं। नेक्स्ट देखो बेटा, अपने पास आया यहाँ पर, ये भी अपने आप में एनसीईआरटी की बिल्कुल लाइन पैराग्राफ बिल्कुल बनाकर यूं उठाया हुआ है। देखो यहां से कहा गया कि the P, इसका मतलब पी तुम्हें अच्छी तरह मालूम चल गया, सब ऑप्शन में ही बेटा क्या लिखा हुआ है, डीसीटी लिखा हुआ है, तो तुम्हें इतना तो दिमाग लगाना ही नहीं पड़ा, तुम्हें डायरेक्ट लिख देना चाहता। यहाँ पर क्या है, डीसीटी, बिल्कुल सही बात है। फिर वो कह रही है यहाँ पर देखो DCT of the Q nephrons, अब देखो बेटा बहुत से नेफ्रॉन होंगे तो मैनी, ये यहाँ आ गया ओपन इनटू the, अब ये बिल्कुल एक स्ट्रेट पॉइंट पे जाता है, ये भी अपने को मालूम चल गया। तो नेफ्रॉन देखो क्या कह रहा है, डीसीटी नेफ्रॉन की अनेक जो पार्ट है वो एक किसमें, सीधी संग्राहक नलिका में खुलता है। इसका मतलब अपने पास सीधा आंसर आपके पास जा रहा है, कोई दिक्कत ही नहीं है, बिल्कुल क्लियर। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से पूछा, देखो बेटा क्या कह रहा है, अब तुम्हें मालूम है कि which of the following क्या कह रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है, मालूम चला कि किस रूप से इसको अपन देखते हैं। कौन सा स्टेटमेंट यहां एंजियोटेंसिन के लिए इनकरेक्ट है बेटा, इनकरेक्ट, इनकरेक्ट का मतलब आप अच्छी तरह जानते हैं। देखो क्या हुआ, निश्चित है ये स्पेशली रक्तदाब को बढ़ाता है, बिल्कुल बढ़ाता है। जब रक्तदाब बढ़ेगा तो इसका मतलब यहां पर संकुचन की अवस्था रहेगी, ये कॉन्टेक्ट स्टेप में, कॉन्टेक्ट स्टेप में रहेगा, डायलेटर हो नहीं सकता इसका मतलब, और एक्टिवेटेड the aldosterone, इसका मतलब ये भी सही हुआ, ये भी सही हुआ, ये भी यहाँ पर सही हुआ है। तो तुम्हारे पास पूछा क्या गया है यार, इनकरेक्ट स्टेटमेंट, इसका मतलब ये वाला वासोडायलेटर इसमें काम नहीं करेगा, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखे बेटा। इसका मतलब अपने पास आंसर की स्टेप कौन सी आ रही है, देखो गलत पूछा गया तो तुम्हारे पास गलत की रेंज कौन सी है, सिर्फ तीन नंबर की स्टेज यही गलत है, तो आंसर क्या चला गया यहाँ पर तीन। अब इनको ये मत समझ लेना ये सही है सही है सही, तो मैं तो गलत पूछा हुआ है, सही नहीं है, तो इसका मतलब तीन नंबर इसमें सही नहीं है, बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखो बेटा, अपने पास आया तो पूछ रहा है कि कौन सा ऐसा पार्ट है, देखो क्या कह रहा है, the primary function, ये एनसीईआरटी की लाइन है, टू लाइन है, कौन सा ऐसा प्राइमरी फंक्शन दो की पसीने वाली या स्वेट ग्लैंड के लिए है? प्राइमरी फंक्शन प्रमुख, ध्यान रखें, आप ये मत सोच लेना कि यार ये एक्सक्रीशन में हेल्प कर रही है वो कर रही है, नहीं। देखो एक्सक्रीशन में देखेंगे प्राइमरी है नहीं, फूड डाइजेशन कोई मतलब नहीं था, ऑयल कवरिंग कोई नहीं, the facilitate a cooling effect on the body, देखो बिल्कुल वाष्पीकरण द्वारा शरीर सतह को ठंडा करना तो वास्तव में स्वेट ग्लैंड का मुख्य कार्य है। बेटा एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, लास्ट पैराग्राफ में आप देखेंगे तो वहां आपको निश्चित मिल जाता है। अब देखो नेक्स्ट बेटा, यहां अपने को मालूम चला क्या कह रहा है, ये भी अपने को मालूम होना चाहिए, बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड है। रेनल जो पार्ट होता है कॉलमनर पार्ट, वो अपने को मालूम चला किस रूप से यहाँ पर काम कर रहा हो। देखो renal column Bertin is the part of, तुम्हें अच्छी तरह मालूम है बेटा, पार्ट तो बिल्कुल ये कॉर्टेक्स का ही होता है। ऐसे प्रश्नों को वहीं पर लिख लेना चाहिए, आंसर तो बाद में मैच करवाएं। फिर एक्सटेंड टू the between, तो तुम्हें मालूम है बेटा मेडुलरी यहाँ से पिरामिड में चला जाता है। अब देखें कौन सा ऐसा ऑप्शन है कि ये एक तरह से बलकुट आ गया यहाँ तो, और यहाँ आ गया कौन सा मेडुलरी पिरामिड आ गया, तो इसका मतलब कौन सा आंसर जा रहा है बेटा, पहला ही चला गया, ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं थी। अब देखो नेक्स्ट कौन सा हुआ यहाँ पर मालूम है अपन ने देखा बाइकार्बोनेट का पुनर्अवशोषण किसमें नहीं होता, bicarbonate is not reabsorb by, बेटा तुम्हें मालूम है bicarbonate is not reabsorb by Henle loop, PCT, DCT, PCT and DCT. तुम्हें मालूम है बेटा कि बाइकार्बोनेट, क्योंकि आपने नेफ्रॉन का डायग्राम देख रखा है एनसीईआरटी में, बिल्कुल आपको मालूम होगा, ऐसे डायग्राम दे रखा है, फिर यहाँ से देखो ये इस प्रकार से इस प्रकार की रेंज में बता रखा है, फिर यहाँ से आप आए, फिर यहाँ से देखो, फिर यहाँ से बता रखा है। इसका मतलब कौन से पार्ट की स्टेप आपको मालूम है, कौन से पे नहीं मिल रही है, तो निश्चित है तुम्हें यहाँ पर भी देखने को मिल रहा है, यहाँ पर भी मिल रहा है। इसका मतलब इन दोनों से तो होना ही होना है, किससे नहीं हो रहा है, इससे। इसका मतलब यहाँ पर आंसर चला गया एल लूप, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें। नेक्स्ट देखो, यहां से मालूम चला what will happen the one kidney, what will happen the one kidney remove from the body of the homo sapiens। मालूम है तुम्हें बेटा, अगर मनुष्य से किडनी को, किसको देखो, किडनी को, कौन सी वन किडनी, देखो कितना शानदार यहां पर। अब तुम कहोगे कि यार एक था, इसका मतलब एक ही हटाया गया है, दोनों हटाते तो फिर अलग आंसर आ जाता। तो देखो यहां से क्या कह रहा है, death due to the poison, बिल्कुल नहीं, एक बची हुई है ना, यूरेमिया डेथ नहीं हो सकता, स्टॉपेज ऑफ यूरिन से कोई मतलब नहीं है, तुम्हारे पास बच्चा ही एक ही है, नथिंग, कुछ नहीं, the process will survive and normal kidney will become the, बिल्कुल सही बात है, व्यक्ति सामान्य रहेगा, जीवित रहेगा और एक किडनी होगी वो अतिवृद्धि भी कर लेगी रिजनरेशन पावर के रूप में। अच्छा है, बिल्कुल आपको मालूम होगा इससे। हाँ, जिसने नहीं पढ़ा ना वन किडनी, तो इसका मतलब वो तो फिर सिली मिस्टेक करके आया है, और वो सिली मिस्टेक नहीं है बेटा, वो केयरलेस पॉइंट पे है।
देखो नेक्स्ट, यहां से मालूम चला बेटा कि urea reabsorb in which part of nephron. तुम्हें अच्छी तरह मालूम है बेटा यहां से नेफ्रॉन के कौन से पार्ट में आ रहा है यूरिया, यहां से पुनः है। देखो यहां से अपन मान लो ये देखते हैं ये वाले पार्ट में, तो निश्चित है यहां से आपको मालूम है इधर से लास्ट ही लास्ट वाला पार्ट होता है ना जो पतला वाला, इस वाले पार्ट में यहाँ से यूरिया एनसीईआरटी में साफ लिख के दिखाया है, काउंटर करंट में देखेंगे तो, तो इसका मतलब एक पतले खंड में तो thin segment of descending of loop of Henle के रूप में, तो ज्यादा जानने की जरूरत ही नहीं थी, बिल्कुल सिंपल सा है। फिर देखो नेक्स्ट, यहाँ से, यहां से कहा गया which of the following has not, कौन सा ऐसा पार्ट जिसे अपन ने कहा बेटा कि कौन सा ऐसा पार्ट है जो कि उत्सर्जित पदार्थों को बाहर निकालने में योगदान नहीं करता। तुम्हें मालूम है लंग्स भी निश्चित है CO2 को पर मिनट 200 ml निकालता है, किडनी कर ही रही है बेटा, स्किन कर ही रही है, तुम्हारे पास बचा क्या, एक ही तो पार्ट था यार इसोफेगल, इसका मतलब आपके पास चार आंसर चला जाता है और बहुत ईजी सा है, कोई दिक्कत नहीं है, इसमें भी कोई ज्यादा टाइम लगाना नहीं है। नेक्स्ट देखो बेटा, यहाँ आया कि यहाँ the process of reabsorb carried by, यहाँ अपने को मालूम चला बेटा कि पुनः अवशोषण की प्रक्रिया होती है, निश्चित मालूम चला। अब देखो क्या कह रहा है, द ट्यूबुलर एंडोथेलियल, एंडोथेलियल नाम आ गया बेटा गलत, ट्यूबुलर एपिथेलियल सेल, फिर कहा गया ग्रैंडुलर सेल, लेक्यूनी सेल। इसका मतलब तुम्हारे मालूम है बेटा एपिथेलियल पार्ट ही तो इस प्रकार का काम करेगा जो कि रीअब्जॉर्ब करने में मदद करता है, क्योंकि वहां पर आपको मालूम है क्यूबॉइडल टिश्यू प्रेजेंट होंगे निश्चित है, वहां पर ये रीऑब्जर्व में मदद कर देता है। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से मालूम चला most toxic from excretory substrate, सबसे ज्यादा विषैला कौन सा है। तो मैं अच्छी तरह मालूम है बेटा कि यहाँ पर सबसे ज्यादा विषैला कौन सा होगा। सबसे पहले बेटा अमोनिया हुआ, उसके बाद में यूरिया, लास्ट में यूरिक एसिड आता है। तो इसका मतलब अमोनिया ही सबसे जहरीला है, इसका मतलब फर्स्ट ही आंसर चला जाता है, कोई ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं थी। नेक्स्ट देखो यहाँ से क्या होता है, मालूम चला यहाँ पर क्या कह रहा है कि जो इंटर एट्रियल सेप्टा है, अब इंटर एट्रियल सेप्टा है तो निश्चित रूप में है, यहाँ पर ये मैकेनिज्म किस रूप से जानी जा रही है कि यहाँ हार्ट में Best डिस्क्रिप्शन दो कैसा हो सकता है। तो मालूम है बेटा कि यहाँ पर आलिंदों के बीच वाली स्ट्रक्चर है, वैसे भी आलिंद निलय से छोटे होते हैं, आपको मालूम है एक थिन मॉस्कुलर वॉल के रूप में जाने जाते हैं, तो ज्यादा इसमें टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है, ये भी एनसीईआरटी के पॉइंट ही है। नेक्स्ट देखो यहाँ आपको आया, ये एनसीईआरटी का बिल्कुल यूं का यूं नॉर्मल एक्टिविटी, भाई एनसीईआरटी को अच्छी तरह क्लियर करो बेटा, अगर गलत हो रहा है तो। Normal activity the human heart is regulate, पहली लाइन ही यहां से लिखी हुई है इंट्रेंसिक, इसका मतलब एक तरह से अंतरित रूप, यहां पर लिखा हुआ है आंतरिक रूप से मतलब अंतरित, आप हिंदी मीडियम में देखेंगे तो इसका मतलब फर्स्ट ही आंसर चला जाता है कि एक सामान्य गतिविधि का कंट्रोल किस प्रकार से होता है। वो बात की बातें हैं कि वहां पर ऐसे नोड है या ए वी नोड है, लेकिन नॉर्मली एनसीईआरटी की लाइन है, तुम्हें मालूम होना चाहिए कि एनसीईआरटी में ऐसा लिखा हुआ है। फिर देखो नेक्स्ट, यहां से आपने देखा बेटा कि हेपेटिक पोर्टल वेन जो होती है, ये भी एनसीईआरटी का पैराग्राफ से उठाया है, तो जब अच्छी तरह मालूम चल गया होगा कि वास्तव में अपने उठाया है यहाँ से। अब देखो hepatic portal vein drain blood to liver, जो हेपेटिक वेन, जैसे मान लो ये लीवर है, अब तुम्हें मालूम है यहाँ से नीचे से ये जो पार्ट है तो इंटेस्टाइनल पार्ट से ये उठाएगी और इसमें डालेगी, तो हेपेटिक वेन मालूम है ना कि डायरेक्ट उसमें डालकर किसी दूसरे पार्ट में, तो निवाही का पार्ट है, तो इसका मतलब ये कहाँ से ले रही है बेटा, आंतों से ले रही है, तो ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं थी, इसका मतलब आपके इंटेस्टाइनल फॉर्म पे आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो, मालूम चला यहाँ पर अगला पूछ रहा है which of one is following animals has two यहाँ पर सेपरेट सर्कुलेटरी पैथ। बिल्कुल सही बात है, बहुत इजी है, थोड़ा सोचने वाला है कि दो अलग अलग परिसर में चल रहा हूँ, मतलब कहने का मतलब जैसे मान लो ये इस प्रकार से, जैसे मान लो एक इस टाइप से चल रहा हो और एक इस टाइप से चल रहा हो, तुम्हें मालूम है एक इस टाइप से चल रहा हो, एक इस टाइप से चल रहा हो, तो तुम्हें अच्छी तरह मालूम चल गया। जैसे मान लो ये आ रहा है यहाँ से, ये यहाँ से इस वाले अलग अलग परिसंचरण मार्ग बना रहा है, तो कौन सा हो सकता है। देखो इसमें तो तुम्हें मालूम है, यहाँ पर मालूम चल गया, यहाँ पे मालूम चल गया, इसका मतलब ये तो मछली में हो गया, ये मालूम रेप्टाइल्स में हो गया है, ये मालूम चल गया, तो ये सिंगल सर्कुलेटरी स्टेप के रूप में आ रहा है और दो अलग अलग रूप से चल रहा है, तो बेटा तुम्हारे पास वेल मतलब मैमल्स, और मैमल्स में तुम्हें मालूम है यहाँ पर यहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट देखो यहाँ से फिर आता है यहाँ से कौन सा, which of the following pair both is same in the meaning. बहुत ही सटीक है, बिल्कुल आपको मालूम होना चाहिए कि निश्चित देखो यहाँ आपने क्या कहा, पहला कह रहा है पॉइंट की यहाँ पर एवी नोड जो है वो यहाँ पर क्या है, सेकंड हार्ट ऑफ बॉडी। तुम्हें मालूम है सिस्टर्ना चाइली जो होता है वो second heart of the body होता है, इसका मतलब ये तो नहीं हो सकता। फिर ऐसे नोड पेस मेकर, ज्यादा जाने की जरूरत ही नहीं रही बेटा, इसका मतलब ऐसे नोड क्या है यहाँ से पेस मेकर के रूप में काम कर रहा है, हंड्रेड परसेंट सही हुआ। एक बार साइड डब्ल्यूबीसी होती है तो ये वैसे गलत हो गया, हीमोफीलिया ये ब्लड कैंसर ये इसका अलग हो गया, ल्यूकेमिया से होता है, इसका मतलब तुम्हारे पास कौन सा गया, सेकंड आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो, यहाँ से पूछा गया कौन सा सही नहीं है, नहीं है, इसका मतलब अपने को मालूम होना चाहिए कि कौन सा स्टेप यहाँ पर किस प्रकार से पूछा गया बेटा, कि which of the following is not correct. अब देखो पहला क्या कह रहा है, spleen is the graveyard of the RBC. बिल्कुल आपको मालूम चला बेटा कि यहाँ पर ये एक तरह से कब्रिस्तान है, बिल्कुल सही बात है, ये तो बिल्कुल फैक्ट है, सही हो गया है, लेकिन सही नहीं है पूछा गया है, इसका मतलब अपने को देखना है। ऑल मैमल्स हैव बाइकॉनकेव आरबीसी, नहीं बेटा, आपको मालूम है सब में न्यूक्लियस फॉर्म नहीं होता है, ऊंट और लामा, कैमल और लामा में आपको मालूम है न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, तो इस प्रकार से इसका मतलब ये तो रॉन्ग हो चुका है। Clotting factor present in the plasma are the active, NCERT में पढ़ा है तुमने कि पैसिव फॉर्म में होता है, इसका मतलब ये भी रॉन्ग हुआ है। All substance is released by the platelets involve in the clotting, देखो एनसीईआरटी में साफ लिखा हुआ है, कुछ ही some substance released by the platelets are involve in the clotting, यहाँ मैंने क्या कर दिया, ऑल लिख दिया, इसका मतलब ये भी गलत है। क्रिस्टल नॉलेज होना बहुत ही जरूरी है, इसलिए आपको मालूम है यहाँ पर पहला सही हुआ है, बाकी आपको मालूम है दो, तीन और चार ये बिल्कुल बिल्कुल यहाँ से गलत है, इसका मतलब दो, तीन, चार ये आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो, यहाँ से पूछा गया है the depolarisation of ventricle. देखो ये आपको मालूम चल गया होगा, इसी से प्रश्न बनता है और ये किस प्रकार से पूछा गया, डीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल मतलब सिस्टोल पूछा गया डीपोलराइजेशन की कंडीशन पे, तो यहाँ पर कहाँ से प्रारंभ होगा, तो निश्चित है वेंट्रिकल सिस्टोल होगा, तो ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है, ये आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो यहाँ से क्या हुआ, अब देखो यहाँ क्या कह रहा है कि मेडुला जो पार्ट होता है regulate to the cardiac activity by, बिल्कुल सही है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। अब आप देखते हैं बेटा यहाँ पर क्या पूछा गया कि यहाँ पर मेडुला, यहाँ ऑब्लांगाटा जो है वो हृदय की गतियों का नियमन करता है। देखो सी एन एस गलत हो गया है, पी एन एस गलत हो गया है, यहाँ से ये दोनों है, इसका मतलब बच्चा तुम्हारे पास क्या ऑटोनोमस, एनसीईआरटी में साफ साफ स्पष्ट शब्दों में एक्सप्लेन करके समझाया हुआ है। ये भी तुम्हारे एनसीईआरटी से उठाया हुआ पॉइंट है और तुम्हें लग रहा होगा टोटल एनसीईआरटी बेस्ड है और टोटल NEET ओरिएंटेड है, इसलिए इन प्रश्नों को अच्छी तरह दिमाग में ले जाएं। भाई नॉलेज डीपली होना बहुत जरूरी है, लेकिन एनसीईआरटी का नॉलेज होना पहले ये प्रायोरिटी दो, जिससे अपने को मालूम चले। नेक्स्ट देखो बेटा, अपने को मालूम चला यहाँ से, फिर कह रहा है यहाँ से क्या हुआ, यहाँ पूछा गया which one of the following is matched is wrong, जिसका मतलब इनकरेक्ट पूछने की कोशिश की है। देखो बेटा क्या कहा, which one of the following is matched wrong, angina pectoris जो हो रहा है वो एक्यूट चेस्ट पेन है, बिल्कुल सही बात है। पूछा क्या है, रॉन्ग, इसका मतलब ये तो सही है। हार्ट फेल, यहाँ inadequate blood supply of the body, ये भी सही हुआ। हार्ट अटैक, यहाँ inadequate blood supply to the cardiac muscles, ये भी सही हुआ है। Cardiac arrest, the narrow lumen of the artery, ये तो होनी है बेटा, इसका मतलब ये ही रॉन्ग है। तो तुम्हारा ये रॉन्ग हुआ तो आंसर कौन सा चला गया तुम्हारा चार नंबर क्या है यहाँ पर रॉन्ग है, इसका मतलब ये वाला पार्ट हुआ क्योंकि इसका कोई रिलेशन नहीं है वहां, तो आपको अलग ही रूप नजर आता है शायद। देखो बिल्कुल एनसीईआरटी में जो लास्ट में जो डिजीज वाला पॉइंट दिया हुआ है वहाँ स्पेशल आपको मालूम है वहां से लिया गया है। फिर देखो बेटा नेक्स्ट, यहाँ से अपने को मालूम चला कि जो स्ट्रोक वॉल्यूम होता है वो कितना होता है। निश्चित तुम्हें मालूम है एनसीईआरटी में बिल्कुल इसको स्पष्ट करके समझाया हुआ है। स्ट्रोक वॉल्यूम कितना, सेवेंटी एम एल, ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है, सीधा आ रहा है सीधा चलना चाहिए, ज्यादा टाइम खराब करने से कोई मतलब नहीं था। फिर देखो यहां से क्या कहा, ये भी एनसीईआरटी में बिल्कुल यूं की लाइन है, the atrial systole increase the flow of blood, the atrial systole increase the flow of the blood ventricles by about, तुम्हें अच्छी तरह मालूम है एनसीईआरटी में बिल्कुल स्पष्ट करके थर्टी परसेंट, यहां से इसका मतलब ये भी बिल्कुल से बहुत ही सटीक है, सही तरीके से आपको मालूम होना चाहिए। नेक्स्ट देखो, मालूम चला यहां से बेटा क्या पूछा गया है, यहां पूछा गया मिलान कीजिए, वही मैच करना था बेटा। देखो यहां से क्या है, लिम्फ पूछा गया, तो लिम्फ यहाँ पर क्या है, स्पेशली एक टिश्यू फ्लूइड के रूप में काम कर रहा है, तो ज्यादा अपने को दिक्कत हुई नहीं यहाँ पर कि यहाँ पर भी आ रहा है। मिक्स ब्लड आएगा तो निश्चित है बेटा एम्फीबियंस में हो जाना है, फाइब्रस आएगा तो ब्लड क्लोटिंग के लिए हो जाना है, और आर एच यहाँ एंटीजन का नाम आ रहा है तो इसका मतलब सी हो जाना है, तो बी ए डी सी, तो बी यहाँ पर ए डी सी का रूप आ रहा है। तो देखो लिम्फ की स्टेप आपके पास बी आई तो इसका मतलब ये आया बी, फिर उसके बाद में मिक्स ब्लड ए आया, फिर उसके बाद में यहाँ पर कौन सा आया, डी आया, और फिर लास्ट में आपके पास कौन सा आया, सी आया। इसका मतलब आंसर आपके पास दो चला जाता है, निश्चित तौर पर आपके पास यहाँ से दो आंसर गया। फिर देखो नेक्स्ट बेटा अपने पास आया है प्लेटलेट्स से किससे निर्मित होती है, प्लेटलेट्स से फॉर्म्ड बाय, आपको मालूम चला बेटा किससे बनी हुई है, तो निश्चित है मेगा कैरियोसाइट से बनी होती है, तो निश्चित यहाँ से क्या हो गया, मेगा कैरियोसाइट। इसमें भी कोई ज़्यादा अपने को ज़्यादा जानकारी लेने की जरूरत नहीं थी, सिंपल सा है। फिर उसके बाद देखो यहाँ से पूछा गया नेक्स्ट पॉइंट की क्या पॉइंट है, क्या कहना चाह रहा है। देखो यहाँ से कह रहा है आर्टरी जो होती है उसका Best डिफाइन या डेफिनेशन क्या हो सकती है, धमनियों का उन वाहिनिकाओं के रूप में अच्छी तरह परिभाषित किया जा सकता है। आप अच्छी तरह जानते हो, देखो carry blood away from the heart different organs, बेटा एनसीईआरटी में बिल्कुल स्पष्ट करके लिखा हुआ है, पहला ही सही चला गया, ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है। इसका मतलब नेक्स्ट आप देखते हैं यहाँ से, फिर उसके बाद में देखा पेसमेकर is, अब पेसमेकर क्या चीज है तुम्हें मालूम है, पेसमेकर ऐसे नोड के रूप में ही होता है जो impulse of the heart beat करता है। अब अपने को मालूम चला instrument of measuring of the heart beat बिल्कुल नहीं है, instrument of the measuring of the heart beat नहीं है, AV node is the provide to, ये भी गलत हो गया। तो ऐसे नोड प्रोवाइड टू इंपल्स, तो इसका मतलब ऐसे नोड जो दिल की धड़कनों के लिए या हृदय की धड़कनों के लिए आवेग प्रदान करता है, इसका मतलब यहां से आपने को मालूम चला हृदय की धड़कनों के लिए आवेग प्रदान करने वाला पार्ट कौन सा होता है, ऐसे नोड के रूप में माना जाता है। ठीक है, ये भी अपना सही हो गया।
फिर उसके बाद देखो नेक्स्ट क्या करा, यहाँ से पूछा गया कि जो लिम्फ होता है, the important function of the lymphs के रूप में आपको मालूम चला किस रूप से आ रहा है, the important function of the, uh, lymphs क्या होगा। देखो क्या कह रहा है यहाँ से, द मेन फंक्शन आपको मालूम है transport of oxygen to the brain, बिल्कुल आप देखो carbon dioxide to the lungs, return to RBC to the lymph node and return interstitial fluid to the blood. बिल्कुल एनसीईआरटी में लिखा हुआ है रक्त के अंतराली द्रव को लौटाना लसिका का महत्वपूर्ण कार्य है, महत्वपूर्ण के रूप में आपको मालूम होना चाहिए। ये स्पेशली आपके पास आंसर आ जाता है। फिर उसके बाद देखते हैं अपन नेक्स्ट, यहाँ से आया सीरम क्या है, what is the serum. Serum is specially आपको मालूम है एक ऐसा पार्ट है जो कि blood without corpuscles and fibro step में होता है। तो आपने को मालूम चला कि ब्लड विदाउट, यहाँ तो ब्लड विदाउट फाइब्रोजन लिखा हुआ है केवल, लेकिन कार्पल्सेस की स्टेप भी तो ले ना यहाँ पर आपने माना, तो यहाँ पर से lymph without the corpuscles नहीं हो सकता, blood without the corpuscles and fibrinogen, corpuscles की स्टेप, यहाँ सीरम यही होता है। एनसीईआरटी की लाइन है कि कणिकाओं व फाइब्रोजन रहित रक्त को ही आप क्या कहते हैं एक सीरम के रूप में जान लेते हैं। इसका मतलब ये भी अपना सही हो गया। फिर देखते हैं नेक्स्ट, यहाँ से क्या पूछता है कि फोर स्टेटमेंट दिए हुए हैं सर्कुलेटरी सिस्टम के लिए, बिल्कुल सही बात है, दे दिए अपने को चार स्टेटमेंट दिए हुए हैं बेटा। अब अपने को क्या पूछा है पहले वो देख लेते हैं अपन क्या चाह रहा है। इसने पूछा है which two of the above statement are correct. इसका मतलब ये तो पक्का हो गया, इसमें से दो ही सही है और दो गलत है। अब देखो पहला कह रहा है artery is the thick walled and have the narrow lumen compare to the vein. Identification है आर्टरी और वेन में दोनों में, क्योंकि उसका आपको कैसे मालूम चलना चाहिए, जैसे मान लो आर्टरी है तो इसका मतलब आप ए जे गैस सिलेंडर वाले पाइप की बात करते हैं, और दूसरा जो पार्ट बनता है जैसे मालूम चला यहाँ पे, और दूसरा जो नॉर्मल पाइप काम में लेते हैं इसका मतलब वेन है, तो ल्यूमन यहाँ ये तो सही हो गया। Angina acute chest pain when the blood circulate to the brain reduced, इसका मतलब नहीं था। Person with the blood group A B can be donate blood any person to the blood group of the ABO system, ये भी रॉन्ग हुआ है। अब तुम्हारे को पहले से कह रहा दो स्टेटमेंट सही है, इसका मतलब तुम्हें नॉलेज भी नहीं है तो भी ये सही जाएगा। क्या कि रक्त इसके अंदर में कैल्शियम की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, बिल्कुल सही बात है। यहाँ धमनियों में स्पेशली ल्यूमन जो होती है वो वहां पर बिल्कुल एक तरह से नैरो टाइप की होती है। हाँ बिल्कुल सीने में दर्द होता है लेकिन मस्तिष्क में रक्त का संचार कम हो जाता है, ये मतलब नहीं है। यहाँ एबीओ सिस्टम में एबी ब्लड ग्रुप सबको दे देगा ऐसा नहीं है। इसका मतलब आपके पास सही और गलत, तो इसने पूछा सही कौन सा है, तो इसका मतलब आपके पास फर्स्ट और फोर्थ ही सही जा रहा है, फर्स्ट और फोर्थ फर्स्ट ही ऑप्शन है, ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं थी। नेक्स्ट देखो बेटा, अपने को मालूम चला यहाँ से क्या पूछा गया कि यहाँ से ये पूछा गया कि स्टैंडर्ड यहाँ ईसीजी का रूप ले लिया गया। चलो ठीक है, अपन ईसीजी का रूप ले लेते हैं यहाँ पर, और क्या पूछना चाह रहा है उसको देखते हैं कि कौन सा, कि ईसीजी के मानक में अल्फाबेट जो दिए हुए हैं उनका सही रूप पहचानिए। देखो क्या कह रहा है, करेक्ट रिप्रेजेंटेशन ऑफ यहाँ पर R is repolarization of the ventricle, नहीं भाई सिस्टोलिक स्टेज है। S is start of the systole, आप एनसीईआरटी में देखते हो लास्ट में टी में एंड ऑफ सिस्टोल लिखा हुआ है, और टी एंड ऑफ डायस्टोल, इसका मतलब ये भी गलत हो गया है, यहाँ से सारे ही आ रहे हैं, इसका मतलब P is depolarization of the atria, इसका मतलब एट्रियल सिस्टोल में पी की स्टेप होती है। एनसीईआरटी की लाइन है बेटा, ध्यान रखें, इसका मतलब ये भी आपका सही है। नेक्स्ट स्टेप देखते हैं यहाँ से, सिस्टेमिक हार्ट रेफर टू, बिल्कुल आपको मालूम चला कि सिस्टेमिक हार्ट जो होता है वो किसको रेफर कर रहा है। मालूम चला कि यहाँ से ये कह रहा है हृदय जो तंत्रिका तंत्र जो उद्दीपन संकुचित करता है, भाई ये तो heart is the like contract to under the stimulation from the nerve system. क्या सिस्टमिक हार्ट का हुआ? Left auricle and left ventricle in the higher vertebrates, बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि आपको मालूम है सिस्टमिक स्टेज लेफ्ट साइड की स्टेप होती है। ये कह रहा है entire heart is the lower vertebrates, निम्न कशेरुकों में संपूर्ण हृदय, ऐसा कुछ नहीं है। मानव हृदय में एक साथ दो निलय, ये सब भी कुछ नहीं है। इसका मतलब हमारे पास क्या था, सेकंड ऑप्शन के रूप में से बताया गया। अब देखो नेक्स्ट, यहाँ मालूम चला, यहाँ से पूछा गया कि एक हस्बैंड और वाइफ है, डॉक्टर ने वहां से चेकिंग की है, यहाँ से पूछा गया कि अधिक बच्चा पैदा ना करें, यहाँ सलाह दे रहा है तो इसका कारण क्या है। आप अच्छी तरह जानते हो बेटा, ये R H factor erythroblastosis fetalis form पे काम कर रहा है, इसका मतलब अपने को मालूम चल रहा है कि किस रूप से ये जाना जा रहा है। आप देखते हैं यहाँ पर मेल आर एच नेगेटिव की स्टेप है या पॉजिटिव की स्टेप है, तो इसका मतलब देखो क्या कह रहा है, यहाँ पर पहला ही रूप अपने को अलग से बना दिया मेल आर एच, इसका मतलब नेगेटिव, ये तो गलत हो गया। Female negative and male positive, बिल्कुल यही आंसर चला जाता है एनसीईआरटी में, बिल्कुल स्पष्ट करके एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस को इस प्रकार से समझाया हुआ है, तो मैं पक्का मालूम चल गया, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है। फिर देखो नेक्स्ट क्या हुआ, मेरे को मालूम चला यहाँ से पूछा गया which of the following statement है जो ग्रेनुलोसाइट्स के रूप में यहाँ से पहचाना जा रहा है कि ग्रेनुलोसाइट्स के रूप में किस प्रकार से इसे जाना गया। अब तुम्हें मालूम चला बेटा कि कौन सा स्टेटमेंट ग्रेनुलोसाइट्स के रूप में ब्लड का रूप लेकर चल रहा है यहाँ से, तो यहाँ पर ग्रेनुलोसाइट्स में क्या संबंध बनता है। अब कौन कौन से होते हैं जो कि ग्रेनुलोसाइट्स होंगे, निश्चित है तुम्हें मालूम है बेटा दो प्रकार की सेल है यहाँ डब्ल्यूबीसी में, एक ग्रेनुलोसाइट्स और दूसरा ग्रेनुलोसाइट्स। अब एक ग्रेनुलोसाइट में कौन सा आता है, देखिए मोनोसाइट और लिम्फोसाइट, इसका मतलब ये तो नहीं है और ये पूछा गया, तो इसमें क्या बच गया तुम्हारे पास, यहाँ इओसिनोफिल्स बच गया, बेसोफिल्स बच गया और न्यूट्रोफिल्स बच गया। अब इसमें आपको मालूम है यहाँ पर इस प्रकार से क्रेनिक जहां ग्रेन्यूल्स की स्टेप प्रेजेंट है, तो ये तीनों ही आपको स्पेशली ग्रेनुलोसाइट्स में होती है। तो देखो इओसिनोफिल्स है, बेसोफिल्स है और न्यूट्रोफिल्स है, तो इसका मतलब फर्स्ट ही चला गया, आगे सोचने की जरूरत ही नहीं है। नेक्स्ट देखो बेटा, यहाँ पूछा गया, अब देखो सिंपल है, यहाँ पूछा गया है एथेरोस्क्लेरोसिस जो डिजीज है उसका रिलेशन किससे है? और तुम्हें मालूम है बेटा ये सिंपल सा है भाई, हर टाइप के प्रश्न देने पड़ते हैं, हर बच्चा वहां बैठता है तो ध्यान रखना पड़ता है। यहाँ पर देखो एथेरोस्क्लेरोसिस, एथेरोस्क्लेरोसिस जो हुआ है वो रोग किसके रूप में संदर्भ है? तो मैं लंग्स के रूप में है, बोन के रूप में है, लीवर के रूप में, ऐसा हमने पढ़ा ही नहीं है। हार्ट में तो पढ़ा है बेटा, इसका मतलब यहाँ से आंसर ये चला जाता है। फिर देखो नेक्स्ट की स्टेप क्या होती है, वो मालूम चला यहाँ से एनसीईआरटी में साफ स्पष्ट करके लिखा है कि the heart of crocodile consist, बिल्कुल अपवाद है रेप्टाइल्स का, तो अच्छी तरह मालूम है और इससे अपने को मालूम भी चल गया है। कोई भी देखो पहली बार दिमाग में आता है यार ऐसा होता है क्या, तो इसका मतलब हो सकता है बेटा वहां नजर नहीं गई उस पॉइंट पे कि हमारे तो पहले यही मालूम था कि भाई रेप्टाइल्स जो होते हैं उनमें तीन चैम्बर होते हैं, लेकिन क्रोकोडाइल आपको मालूम है एनसीईआरटी में स्पष्ट अपवाद के रूप में मान लें आप चाहिए चार चैम्बर वाला होता है, तो इसका मतलब मगरमच्छ में हृदय कितने होते हैं, चार कक्षीय, ये आंसर चला जाता है। फिर देखो नेक्स्ट यहाँ पर अपने पास आया यहाँ से कि which of the इसका करेक्ट स्टेप है, कौन सा यहाँ पर करेक्ट किया गया है, तो इसका मतलब मालूम चला यहाँ पर क्या था कि ब्लड है तो ब्लड में प्लाज्मा, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट, ये पहला ही चला जाता है, आगे सोचने की जरूरत ही नहीं है, अपने को मालूम चल गया, इसका मतलब यहाँ से करेक्ट हो जाता है। फिर देखो next, heart is covered by, ये आपको मालूम है हार्ट किससे कवर्ड होता है, तुम्हें मालूम है हार्ट के ऊपर जो आवरण होता है वो कौन सा है, पेरिकार्डियल पार्ट है। तो पहला ही आंसर चला गया, आगे सोचने की जरूरत ही नहीं है। हृदय आवरण जहां पर आपको मालूम है, जैसे मान लो ये हार्ट है तो यहाँ पर आपको मालूम है पेरिकार्डियल पार्ट होता है, यहाँ भरा हुआ फ्लूइड, पेरिकार्डियल फ्लूइड होता है जो कि स्पेशली मैकेनिज्म करता है, तो यहाँ एक्सपेंड होता है तो वहां पर इसका काम चल जाता है। अब देखो नेक्स्ट यहाँ पर क्या कहता है, ए बी ब्लड ग्रुप वाले व्यक्ति में, ये भी एनसीईआरटी से ही है, सीधा है, तुम्हें मालूम है यहाँ से अपने को मालूम चलना चाहिए कि ए बी ब्लड ग्रुप वाला पर्सन है तो उसमें क्या होना है। तो तुम्हें मालूम है कि ए बी यहाँ से होगा, तुमने देखा वो एनसीईआरटी में एक टेबल सी बनी हुई है जहाँ अलग अलग स्टेप दिया हुआ है, जहाँ स्पेशली एंटीजन दिया हुआ है, एंटीबॉडी दिया हुआ है, डोनर दिया हुआ है, तो यहाँ क्या नहीं या, या क्या है तो इसको मालूम चल रहा। देखो क्या कह रहा है, क्या नहीं है, तो निश्चित है ए बी वाले में स्पेशली यहाँ पर क्या नहीं है, यहाँ एंटीबॉडी का स्टेप नहीं है, इसका मतलब आपके पास कौन सा चला गया, यहाँ सेकंड चला जाता है। फिर देखो नेक्स्ट यहाँ से यहाँ पूछा गुलाब, यह स्पेशली का कोडा टेंडिनी, यहाँ जो पार्ट होता है वो कहाँ पर प्रेजेंट है, मालूम चल रहा है कौन से पार्ट में प्रेजेंट है। देखो अपन जब हार्ट का डायग्राम देखते हैं बेटा तो यहाँ से आपको मालूम है स्पेशली ये कोडा टेंडिनी पार्ट जो हो रहा है यहाँ से रिएक्ट होकर, तो इसका मतलब किस वाले पार्ट में है, तो ये नीचे वाला पार्ट वैसे भी क्या हो गया, वेंट्रिकल स्टेप हो गया, तो यहाँ पर क्या है, तो ventricle of the heart, specially पहला ही आंसर चला जाता है कि कोडा टेंडिनी कहाँ मिलते हैं, यहाँ पर हृदय के नीलों में मिल जाते हैं। फिर उसके बाद में नेक्स्ट देखते हैं यहाँ से क्या आया यहाँ पर, pulmonary artery is differ from the किससे, वेन से, पल्मोनरी जो आर्टरी है वो स्पेशली यहाँ पर पल्मोनरी वेन से अलग है क्योंकि इनमें से उपस्थित है। देखो बड़ी गुहा ऐसा नहीं है बेटा, क्योंकि मैंने कहा छोटा सा पार्ट होता है। एंडोथीलियम एब्सेंट वो दोनों में ही है, ऑक्सीकृत वो भी है, लेकिन देखो यहाँ पर क्या कह रहा है, ऑक्सीकृत रक्त, तो ये धमनी की स्टेप सीधा से अलग। लेकिन यहाँ पर देखो क्या कह रहा है कि pulmonary arteries differ from the vein because it has, यहाँ से स्पेशली आप देखते हैं pulmonary artery is differ from the pulmonary vein because has, निश्चित है पल्मोनरी आर्टरी और पल्मोनरी वेन का जो पार्ट है वो किस रूप से यहाँ पर काम कर रहा है। तो मालूम है एक तरह से पल्मोनरी आर्टरी में हमेशा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, बच्चा मात खा जाता है, इसलिए ज़्यादा आप दिमाग न लगाएं, जितना पूछा गया उतना आप देखो। पहले आर्टरी पूछा गया है, इसका मतलब आर्टरी में ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है क्या? नहीं, तो ज़्यादा दिमाग लगाने से ही गलत हुआ। आपने देखना था लार्जर ल्यूमन नहीं होता है, नो एंडोथीलियम, तो इसका कोई मतलब नहीं। यहाँ पर क्या कह रहा है, थिंक मस्कुलर लेयर, इसका मतलब मोटा यहाँ पेशी स्तर होता है, क्योंकि मैंने कहा था कि स्पेशली आपको यहाँ पर सिलेंडर और सिलेंडर जो वाली पाइप होती है तो इसका मतलब वहाँ पर थोड़ा सा मोटा लेयर होता है। तो ये एक तरह से हम धमनी को समझ ले और सीरा को अपन जैसे नॉर्मल पाइप होता है उसको समझें, तो इसमें वॉल भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखते हैं कि बिल्कुल एक स्टेप में पूछा गया है, बिल्कुल ईजी सा है। फिर उसके बाद देखो नेक्स्ट क्या हुआ, यहाँ से बिल्कुल एनसीईआरटी में duration of the cardiac cycle यहाँ पूछा गया, सिंपल सा पॉइंट है तो उन्हें दिक्कत नहीं होनी चाहिए थी। और ये करीब करीब सभी का सही भी है। कितना हुआ, 0.8 सेकेंड। कैसे अपन ने देखा ना अभी हाल ही में थोड़ी देर पहले अपन ने देखा था कि यहाँ 0.1 आया, 0.7 आया, या 0.3 आया, या 0.5 आया, तो इसका मतलब देखो टोटल मिला के कितना आ रहा है, 0.8 आ रहा है, इसका भी मिला कितना आ रहा है, 0.8 आ रहा है। तो इसका मतलब कार्डियक साइकिल के लिए क्या हुआ, पर सेकंड के लिए 0.8 की स्टेप चलती है। नेक्स्ट देखो यहाँ पूछा गया the heart beat are accelerate by, कि हार्ट बीट जो होता है वो एसिलेट स्टेप शो करता है, तो यहाँ किस प्रकार की मैकेनिज्म चलेगी, तो मालूम चला किस प्रकार से चलेगी। Heart beat are the accelerate by, तो मालूम है हृदय स्पंदन का तीव्र होना। निश्चित है बेटा कि यहाँ पर सिंपैथी नर्व और एपिनेफ्रिन वाला पार्ट काम करता है। निश्चित हमारे को देखते हैं कि अपने को मालूम चल जाए, डायरेक्ट ही लिखने देंगे एनसीईआरटी में बिल्कुल यूँ, यहाँ सिंपैथिन प्लस एपिनेफ्रिन, तो इसमें सिंपैथिन ये है, लेकिन यहाँ एसिटाइल कोलिन है, इसका मतलब गलत हो गया, यहाँ से इसका कोई मतलब नहीं था, तो इसका मतलब इसको छोड़ ही दिया। तुम्हारे पास बचा कौन सा, ये वाला ही तो था, इसका मतलब 4 नंबर आंसर अनुकंपी व तंत्रिकाओं को एपिनेफ्रिन के द्वारा इसको आइडेंटिफाई कर लिया जाता है। इसका मतलब ये बिल्कुल 100% आपको मालूम चल गया है, यहाँ पर फोर्थ आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखें यहाँ पर क्या आया यहाँ पर पूछा क्या गया है, देखो क्या पूछा गया, क्या स्टेप करेक्ट है जहां पर अपन जानते हैं कि किस प्रकार से नर्व इंपल्स की स्टेप चलती रहती है। यहाँ मालूम चला अपने को किस रूप से। देखो आपको मालूम है बेटा नॉर्मल कंडीशन अपन हार्ट देखते हैं तो तुम्हें मालूम है यहाँ एवी नोड है, जैसे ये हुआ एसए नोड, फिर एवी नोड, फिर यहाँ बंडल ऑफ his है, फिर पुरकिंजे फाइबर है, और यहाँ बंडल ऑफ his के रूप में और ये पुरकिंजे फाइबर के रूप में है। अब कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो कि बिल्कुल सही होगा? अपन फालतू दिमाग ही नहीं लगाएंगे, जहां पर अपने ने पहले से लिख रखा है अपन ने इसमें ही कौन सा है, एवी नोड, एसए नोड नहीं है, AV node, SA node, SA node ये तो कोई मतलब ही नहीं है, एवी नोड ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ये तुम्हारे पास बचा ही एक ही था, SA node, AV node, bundle of His और पुरकिंजे फाइबर, उसके बाद में हार्ट मसल्स, इसका मतलब चार नंबर आंसर चला जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये रिपीट भी हो सकता है, आया हुआ है, ध्यान रखें। फिर उसके बाद में आप देखते हैं यहाँ से पूछा गया, अब अगला क्या कह रहा है यहाँ, during the allergy disorder, simple सा है, कोई यहाँ पर ज़्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं है, आपको मालूम चल गया होगा कि during the allergy disorder there is the increasing the number. देखो यहाँ मालूम है लिम्फोसाइट से कोई रिलेशन नहीं था, न्यूट्रोफिल से कोई रिलेशन नहीं है, आरबीसी तो होना ही नहीं है, तो इसका मतलब आपके पास कौन सा आया, इओसिनोफिल्स जो होते हैं वो उनमें स्पेशली इंटरेक्ट होते हैं, इसका मतलब एलर्जी की स्टेप होता है। फिर उसके बाद में आप देखते हैं नेक्स्ट, यहाँ से अपने को मालूम चला क्या पूछा गया है, स्पेशली सिस्टेमिक सर्कुलेशन के रूप में आपसे पैथ पे पूछा गया, तो इसका मतलब कौन सा एक मार्ग है जो कि इस प्रकार से डायरेक्ट डायरेक्ट होता है, कौन सा क्रम एक तरह से परिसंचरण पथ को सत्य व्यक्त रूप में करता है, कौन सा हो सकता है। तो देखो आपको मालूम है राइट वेंट्रिकल, इसका मतलब यहां से तो नहीं हो सकता, राइट वेंट्रिकल नहीं हो सकता, लेफ्ट एट्रियल, लेफ्ट वेंट्रिकल, लेकिन पल्मोनरी एओर्टा से ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, तुम्हारे पास बचा ही एक है, left ventricle to aorta to artery and tissue vein and radial atrium के रूप में, इसका मतलब चार नंबर आंसर चला जाता है। सही, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है कि बाएं से नीले से यहाँ एरोटा से होता हुआ, धमनियों से होता हुआ, उत्तक से शिराओं से होता हुआ बाएं दाएं आलिंद में आ जाता है, तो इसका मतलब ये एक सिस्टमेटिक रूप से चलता है। क्रमबद्ध परिसंचरण पथ किस रूप से है तो आपको मालूम चल गया, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें। फिर नेक्स्ट देखते हैं यहाँ से, निश्चित आपको मालूम चला बेटा मैच करना था, मैंने पहले ही कह दिया कि मैच हमेशा आप यूं नहीं करवाएं, आप डायरेक्ट सामने लिखे आंसर जैसे कि लास्ट में मैच करवा लें। देखो बेसोफिल्स आपको मालूम चला कौन सा है, किस रूप से जाना जा रहा है, मालूम चल रहे हैं, देखते हैं अपन। देखो क्या होता है, आपको मालूम चला बेसोफिल्स, इसका मतलब बी पे आ रहा है और बी पे आ रहा है तो इसका मतलब दो नंबर के आसपास की स्टेप बन रही है यहाँ पर, आपको मालूम चल रहा है यहाँ से। तो यहाँ पर बेसोफिल्स में कितना हो गया कि यहाँ 0.5 और एक की स्टेप आ रही है, तो इसका मतलब यहाँ 0.5 और एक की स्टेप, तो इसका मतलब दो। वैसे याद कर सकते हैं अपन, जैसे मानो अगर लगभग दो के आसपास आ रहा है तो यही आ रहा है, बी ए बी सी डी में ये आ रहा है, ये आ रहा है।
आगे से ध्यान रखिए, जैसे मैं बता रहा हूँ इसी तरीके से याद करके जाना, जिससे कि आपको रटना नहीं पड़े। यहाँ बी आ रहा है तो इसका मतलब ये करीब दो के आसपास आ रहा है, तो इसका मतलब पहले में यहाँ यू आ गया। फिर लिम्फोसाइट में देखो यहाँ वाई आ रहा है और वाई एबीसीडी में आपको मालूम है पच्चीस के आसपास आता है, तो इसका मतलब रट्टा नहीं मारना, इसका मतलब यहाँ पर कौन सा आ गया, डब्ल्यू आ गया। फिर देखो न्यूट्रोफिल्स, आपको मालूम है सबसे ज्यादा ये न्यूट्रल है, तो इसका मतलब न्यूट्रल की स्टेप आपके पास ये आ गई, तो इसका मतलब यहाँ टी आ गया। फिर एसिडोफिल्स, आप देखो यहाँ इओसिनोफिल्स बोलते हैं, इओसिनोफिल्स ई पांच पे आता है और दो और तीन मतलब पांच की स्टेप, इसका मतलब यहाँ पर कौन सा हो गया, वी के आधार पे पहचान लेते हैं। तो अपने को मालूम चल गया कि यू, उसके बाद में डब्ल्यू, यहाँ पर क्या आया देखो पहला ही पहला यहाँ से क्या आ रहा है यू, फिर डब्ल्यू, फिर टी और फिर वी आ रहा है। तो देखो इसमें किसमें है, यहाँ तो है ही नहीं, तो इसका मतलब यू, डब्ल्यू, फिर टी और वी। मालूम चल गया होगा, मैंने एक तरीका बताया है बेटा, इसी तरीके से याद रखना जिससे कि हमेशा के लिए याद रहे। एबीसीडी में आपको मालूम है बी दो नंबर पे आता है तो दो के आसपास जीरो पॉइंट पाँच और एक होता है, याद रखना इसी तरीके से। लिम्फोसाइट में वाई आ रहा है तो वाई हमेशा एबीसीडी में पच्चीस पे आ रहा है तो बीस से पच्चीस परसेंट। न्यूट्रोफिल वैसे ही न्यूट्रल है तो इसका सबसे ज्यादा मात्रा होनी है तो साठ से पैंसठ परसेंट। एसिडोफिल्स को इओसिनोफिल्स बोलते हैं और आपको मालूम है एबीसीडी में इओसिनोफिल्स क्या आ रहा है पांच पे, तो दो से तीन मतलब पांच, इसका मतलब ये मालूम चल गया। मैं समझू शायद क्लियर हो गया होगा आंसर किस रूप में आ रहा है, आपको याद भी हो गया होगा, ट्रिक्स भी याद रखें। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से आया रक्त उच्चतम, यहां देखो क्या कह रहा है, जो बीपी होता है वो यहाँ हाई की स्टेप में देखने को मिल रहा है, तो कब कहां कैसे, देखो आपको अच्छी तरह मालूम है। तो maximum blood pressure is found in, देखो वेंस में होना नहीं है, पोर्टल सिस्टम होना नहीं है, कैलोरीज एक अलग हो गया, इसका मतलब मैक्सिमम स्टेप आपने देखी तो आपको किस पे मिलना है बेटा, आपको मालूम है किसमें मिलेगा, यहाँ धमनियों में मिल जाता है। अच्छी तरह तुम्हें मालूम होगा, इस आधार पे आपको आंसर करना है कि यहाँ पर किस प्रकार से उच्चतम किस प्रकार में मिलेगा, क्योंकि आगे चल के तो वो बढ़ जाएगा, कैपिलरीज से वेंस में आ जाएगा, तो थोड़ा सा ध्यान रखना है, इसमें ही तो ज़्यादा होना है। और वैसे भी बीपी का तुम्हें मालूम है कि लगने वाला दाब होता है वो यहाँ पर इस प्रकार की स्टेप होगी। नेक्स्ट देखो, लग रहा है आर एच नेगेटिव वाला, मतलब नेगेटिव ब्लड है चार्ज पे रूप में, तो अगर वो दे रहा है, डोनेट कर रहा है, R H person donate blood R H से पॉजिटिव पर्सन सेकेंड टाइम दें, नेगेटिव वाला अगर पॉजिटिव को दे रहा है तो वैसे भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, आपको मालूम है यहाँ से। तो यहाँ आर एच व्यक्ति की मृत्यु हो जाएगी, नहीं बेटा ऐसा नहीं हो सकता कि वो मर जाए। दूसरा है आर एच व्यक्ति को कुछ नहीं होगा, तुम्हें मालूम है वहां पर स्पेशली भाई क्या फर्क पड़ने वाला है उसके, nothing happens to the R H positive person, R H negative blood start with the R H positive, कि आर एच नेगेटिव रक्त आर एच पॉजिटिव रक्त की क्रिया करना प्रारंभ कर देगा। फिर कह रहा है आर एच नेगेटिव वहां पर खुद मर जाएगा, ऐसा भी नहीं है, इसका मतलब तुम्हारे पास बचा ही एक ही पॉइंट था। उसके बाद देखो नेक्स्ट, सीएडी का विस्तार क्या है? बिल्कुल आपको मालूम है एनसीईआरटी में डिजीज जो कोरोनरी आर्टरीज के रूप में समझा रखी है बेटा, उस डिजीज को पूछ लिया गया है, तो तुम्हें फुल फॉर्म भी आनी चाहिए, क्योंकि वहां बैठते हैं दिमाग तो पहला दुआ जाएगा दूसरा जाएगा, ऐसे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ऐसी अपने को नहीं करना है। आपको मालूम है सीएडी का विस्तार हुआ तो यहाँ कैरोटिड आर्टरी, देखो ये तो गलत हो गया, निश्चित है एनसीईआरटी में आप पढ़ेंगे तो यहाँ कोरोनरी आर्टरी डिजीज, इसका मतलब सेकंड चला जाता है, ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं थी। फिर उसके बाद देखो नेक्स्ट यहाँ पर क्या आया, अगला कह रहा है कि during the blood clotting conversion prothrombin to thrombin done by, बिल्कुल आपको मालूम है प्रोथ्रोम्बिन का थ्रोम्बिन में कन्वर्ट होना, हेपेरिन इसका कोई रिलेशन नहीं है, प्लेटलेट्स का कोई रिलेशन नहीं है, कैल्शियम वहाँ हेल्प करता है, लेकिन वहाँ एनसीईआरटी में मालूम है ना एंजाइम के रूप में थ्रोम्बोकाइनेज, इसका मतलब बिल्कुल स्पष्ट लिखा हुआ है प्रोथ्रोम्बिन थ्रोम्बिन का रूपांतरण होता है, उसके लिए वहां पर जिम्मेदार कौन होता है, थ्रोम्बोकाइनेज के रूप में काम करता है। और तुम्हें पक्का मालूम होगा अपन ने एक भी पॉइंट नहीं छोड़ा है, सिस्टम से जहां जहां पॉइंट बनते हैं वहां वहां पूरा समझाने की कोशिश की है कि एक भी पॉइंट नहीं रुके, एनसीईआरटी के पूरे कॉन्सेप्ट भी आए, चाहे वो ब्लड ग्रुप का हो, चाहे वो आरएच फैक्टर का हो, चाहे वो हार्ट का हो, चाहे वो आर्टरी का हो, किसी का भी हो, आपको मालूम चल रहा होगा, एक भी नहीं छोड़ा हुआ है। फिर उसके बाद में देखो नेक्स्ट यहाँ से आया न्यूट्रोफिल्स होती है, न्यूक्लियस ऑफ द न्यूट्रोफिल्स, क्या कहा, कैसा होता है न्यूक्लियस, कैसा होगा, अच्छी तरह मालूम है बेटा कि यहाँ पर बाइलोब्ड, स्पिंडल लोब, स्पिंडल लोब, आपको मालूम है मल्टी लोब्ड होता है न्यूट्रोफिल्स में, इसका मतलब आपके पास तीन चला जाता है। डायग्राम एनसीईआरटी में आपने देख रखा है कि न्यूट्रोफिल्स का आप देखते हैं तो यहाँ पर आपको मालूम है इस प्रकार से हो गया, इस प्रकार से हो गया, इस प्रकार से हो गया, इसका मतलब ये लूप्ड कैसे है, मल्टी लूप्ड है निश्चित है। और ग्रेन्यूल्स की स्टेप आपको मालूम ही है, तो इसका मतलब यहाँ पर मल्टी लूप्ड के स्टेप में आंसर चला जाता है। फिर देखते हैं नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पर, यहाँ से अपने को मालूम चला नेक्स्ट क्या है, दिया हुआ डायग्राम है, अपने को मालूम चल रहा है, इसमें एबीसीडी के नाम पूछे गए हैं, अपने को मालूम होना चाहिए कौन सा नाम किस रूप से जाना गया है। देखो अब यहाँ अपने को मालूम चला बेटा कि यहाँ ये कौन सा है, एडिनल पार्ट हो गया। फिर इसके बाद में आपको मालूम है यहाँ से ये डोर्सल एरोटा हो गया, फिर उसके बाद में ये यूरेथ्रा वाला पार्ट हो गया, और यहाँ पर ये वाला पार्ट हो गया मेडुला। अब आपको मालूम चला यहाँ पर स्पेशली क्या हो गया, ए वाला ही आंसर चला जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं थी, इसलिए ये चला जाता है। फिर देखो नेक्स्ट यहाँ से अपने को मालूम चला, हाँ देखो यहाँ पर ये वाला पार्ट जो है वो स्पेशली यहाँ पर जो लिखा हुआ है, थोड़ा सा ध्यान रखना है यहाँ पर कि स्पेशली यूरेथ्रा वाला पार्ट यहाँ से मानना पड़ा है। तो यहाँ अपने को मालूम चल गया इसमें ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ये सही है, क्योंकि सी में आप देखते हैं यूरेथ्रा वाला पार्ट हो गया, डी में आपको मालूम है स्पेशली मेडुला वाला पार्ट आ रहा है, और ए में आपको मालूम है एडिनल आ रहा है, और बाद में डोर्सल एरोटा वाला आ रहा है। नेक्स्ट देखो उसके बाद में ये दिया हुआ डायग्राम है, अपने को मालूम चल रहा है यहाँ से। स्पेशली आपको मालूम है बेटा कि जो डायग्राम दिया हुआ है इसमें आपको वही पहचानना है, निश्चित अपने को मालूम है। देखो ये ए वाला पार्ट है, इसका मतलब अपने को क्या मालूम चल रहा है, ये जो डायग्राम दिया हुआ है इसको पहचानना है किस रूप से है क्या है। तो देखो यहाँ पर क्या बनता है, यहाँ पर ही अपन कर लेंगे। देखो ये पहला है तो निश्चित है यहाँ पर आपको मालूम है इधर से ये पार्ट आ रहा है तो एफरेंट हुआ, यहाँ से ये हुआ इफरेंट, तो इसका मतलब ये वाला एफरेंट है और ये वाला क्या हो गया इफरेंट। तो देखो एफरेंट पहला ए कौन सा है एफरेंट, तो इसका मतलब ए में एफरेंट आपको मालूम है, आपको सिर्फ दो में और जस्ट चार में दिख रहा है। अब अपने को मालूम आगे देखना है। फिर इफरेंट, तो इसका मतलब इफरेंट आपको दोनों में दिख रहा है। फिर उसके बाद में सी क्या कह रहा है वासा रेक्टा, तो इसका मतलब वासा रेक्टा की स्टेप। और फिर डी में क्या कह रहा है हेनले लूप दिख रहा है, यहाँ से इस प्रकार का हेनले लूप जा रहा है, तो इसका मतलब डी में हेनले लूप वाला स्ट्रक्चर यहाँ देखने को मिलता है। तो इसका मतलब यहाँ पर क्या क्या बिना भाई डी में क्या हो गया, यहाँ हेनले लूप हो गया, फिर उसके बाद में ये क्या हो गया वासा रेक्ट और यहाँ एफरेंट। तो देखो क्या क्या हुआ, पहले अपने को मालूम चलना चाहिए ए बराबर अपने को मालूम चला एफरेंट, फिर यहाँ बी बराबर मालूम चला इफरेंट, फिर यहाँ सी बराबर चला वासा रेक्टा और डी बराबर चला हेनले। तो देखो मिलाते हैं कौन कौन सा सही हुआ। पहला तो आपको मालूम है गलत हो गया है, दूसरा यहाँ सही हुआ है, सही हुआ है, फिर ये सही हुआ है, फिर यहाँ से, यहाँ से क्या कह रहा है ascending loop of the Henle, क्योंकि उधर से असेंडिंग स्टेप आ रहा है, तो इसका मतलब आंसर आपके पास यही चला जाता है, ज़्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं रही। उसके बाद देखो नेक्स्ट यहाँ से अपन देखते हैं, अगला पूछ रहा है कि जब हम किसी नेफ्रॉन के रूप में यहाँ आउटर से इनर साइड जाते हैं तो आउटर तुम्हें मालूम है कॉर्टिकल पार्ट होता है, भाई ये तो होना ही नहीं है, तो इसका मतलब कॉर्टेक्स पे अपन आंसर करेंगे, तो कॉर्टेक्स यहाँ आ रहा है। फिर इसके बाद कॉर्टिकल पार्ट पे आपने देखा यहाँ से कॉर्टेक्स आया, फिर यहाँ से आउटर मेडुला आया, फिर इनर मेडुला आया, इसका मतलब तीन नंबर आंसर चला जाता है, ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं थी क्योंकि ये तो इनर आ रहा है इधर, इसलिए ये कोई ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है, आंसर चला जाता है। उसके बाद में आपने देखा how much C O two is removed by the lungs, ये एनसीईआरटी की बिल्कुल लाइन है, लास्ट आप देखते हैं लास्ट पैराग्राफ में तो आपको बिल्कुल पक्का मालूम चलता है। तो वहां पर क्या बता रखा है दो सौ एम एल पर मिनट के आधार पे आंसर चला जाता है कि यहाँ पर इतनी फेफड़ों द्वारा जो सी ओ टू बाहर निकलती है वो कितनी है दो सौ, अ, मिलीलीटर पर मिनट के आधार पे आंसर निकल जाता है। ये भी बिल्कुल अपना सही हो जाता है। फिर देखो नेक्स्ट यहाँ पर कौन सा बना, अगला आ रहा है निम्न में से कौन सा सीबम का भाग नहीं है। देखो बिल्कुल ये भी एनसीईआरटी के लास्ट पैराग्राफ में आप देखते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट के रूप में है, आपको अच्छी तरह मालूम चला कौन सा पार्ट है जो कि स्पेशली यहाँ पर नहीं है। देखो स्टेरोल है, निश्चित है, वैक्स है, हाइड्रोकार्बन है, ये एनसीईआरटी की लाइनें हैं, लेकिन यूरिया का नाम वहां नहीं है और नहीं पूछा गया है, इसका मतलब not part, तो इसका मतलब यूरिया, इसका मतलब आंसर क्या चला गया चार नंबर। फिर उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ आपने पूछा देखो accumulation of the urea in the blood, निश्चित मालूम चल रहा है बेटा कि ब्लड के अंदर यूरिया यहाँ पर प्रेजेंट है, तो यहाँ क्या है Urea in the blood, रक्त में यूरिया का संचय होना क्या कहलाता है? आपको मालूम है पहले से ही कि यूरेमिया के रूप में जाना जाता है। ये अपना देखो, जहां तक मुझे उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। और देखो आप अच्छी तरह जानते हैं कि सॉल्यूशन में हमेशा उस पॉइंट को आप देखो जहां आपको लग रहा है कि वास्तव में क्रिस्टल क्लियर नहीं है, तो उस पॉइंट को आप एनसीईआरटी में अच्छी तरह देखने की कोशिश करें। और मैं समझता हूं कि जहां तक उम्मीद है आपके बहुत ज़्यादा अच्छे से सही होंगे, क्योंकि एनसीईआरटी आपको मालूम चल गया कि एनसीईआरटी Best था, एग्जाम्पलर है। उसके अलावा जो स्कैनर होता है एनसीईआरटी का, उसको भी स्कैन करके आपको देखना चाहिए कि वहाँ पर भी आप खासतौर से जैसे जेनेटिक्स में देखेंगे या अदर कोई पार्ट में देखेंगे तो वहाँ पर बहुत अच्छे प्रश्न मिलते हैं। भाई अंदर इतने नहीं मिलते, लेकिन बाहर आप स्कैनर से देखेंगे तो वहाँ पर भी आपको बहुत से अच्छे प्रश्न मिलते हैं। तो इसका मतलब वहाँ से भी बनाए हुए हैं। तो आपको मालूम चला कि अपन ने पूरा एनसीईआरटी Best क्लियर किया, किया है। इसमें आपको ज़्यादा कोई टेंशन नहीं करनी चाहिए। देखो हमेशा मस्त रहना चाहिए, टेंशन फ्री रहना चाहिए, बिंदास रहना चाहिए, लेकिन पढ़ाई के प्रति हमेशा सीरियस रहना चाहिए। मुझे पक्का मालूम है कि आपका सबका अच्छे से अच्छा पेपर हुआ होगा, आपको लग भी गया होगा एनसीईआरटी Best है, बिल्कुल टेंशन करने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल पढ़ाई के प्रति सीरियस रहो, एनसीईआरटी के पॉइंट को क्लियर टू क्लियर सही करना जरूरी है। और आपको ये भी मालूम है कि एनसीईआरटी में जहां गलतियां होती है, चाहे वो हिंदी मीडियम हो चाहे इंग्लिश मीडियम हो, प्रत्येक फैकल्टी उसको सही करवाती है और फिर भी बच्चा नहीं करता है तो हम प्रश्न में डाल देते हैं, जिससे कि बच्चे को मालूम चल जाए कि ये मेरी मिस्टेक थी या मैंने सही नहीं किया। तो आपको मालूम चला और मुझे उम्मीद है काफ़ी अच्छा पेपर गया होगा और अच्छी तरह समझ में आया होगा। कोई नहीं आया हो तो आप बिल्कुल कैंपस में आप प्रॉब्लम काउंटर पे आके और समझने की कोशिश करें। ओके, बहुत अच्छा गया होगा। ओके, जय CLC.
हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सब? उम्मीद करते हैं सब अच्छे होंगे। तो आज आपकी Bio-Chem का सॉल्यूशन हम करने जा रहे हैं, टेस्ट नंबर 9, और टॉपिक आपको पता ही है केमिकल काइनेटिक्स। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। तो क्वेश्चन नंबर 1 आपको बोल रहा है कि hydrogenation of vegetable ghee at 25 degree centigrade reduces pressure of hydrogen from 2 ATM to 1.2 ATM in 50 minute. ठीक है कि 50 एटीएम में प्रेशर 2 एटीएम से घटकर 1.2 एटीएम हो जाता है। Then the rate of reaction in terms of molarity per second, आपको जो है वो इस टर्म में जो है वो रेट ऑफ रिएक्शन निकालनी। तो एक चीज देखो कि रेट के लिए हम बोलते हैं रेट होती है हमारे पास क्या, change in concentration upon change in time, ये रेट होती है। अब आपको क्योंकि कंसंट्रेशन यहां पर लेके आना है जबकि प्रेशर दे रखा है, तो मैं पीवी is equal to क्या लगा सकता हूं, एनआरटी। तो यहां से पी इज इक्वल टू मैं बोल सकता हूं, देखो वी नीचे जाके हो गया सी आर टी, तो सी की वैल्यू अपने पास आ जाएगी पी अपॉन आर टी। ठीक है, तो यहां पर मैं ऐसा लिख सकता हूं आर इज इक्वल टू मेरे पास निकल के आएगा डीसी की जगह मैं लिखूंगा डीपी, आर टी तो क्या हो गया कांस्टेंट डिवाइड बाय dt, मैं ऐसा कर सकता हूं। तो आप देखो चेंज इन प्रेशर, तो चेंज इन प्रेशर तो कितना है, 2 एटीएम से कितना हो गया 1.2 हो गया, तो चेंज कितना आया 0.8 का। ठीक है, नीचे आर की वैल्यू जो है वो लीटर एटमॉस्फेयर वाली लेनी है 0.0821, तो इसको नियरली सॉल्व करने के लिए पॉइंट जीरो एट टू ले लेता हूँ, एग्जैक्टली सॉल्व करने के लिए आप जो है पॉइंट जीरो एट टू वन ले लेना, ठीक है। उससे कोई आंसर में इतना ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ेगा। टेम्परेचर आपको दे रखा है 298 केल्विन, ठीक है, 25 डिग्री सेंटीग्रेड, और डीटी जो है वो आपको है 50 मिनट। अब आपको आंसर पूछा है भैया पर सेकंड में, तो इसको जो है सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये अपने पास आएगा, ये अप्रोक्सीमेटली कितनी बार जाएगा, 10 बार, ये कैंसिल हुआ तो अपने पास आया one upon two ninety eight into कितना आएगा, 300, ठीक है। और इसको सॉल्व करोगे तो सॉल्व करने पर अपने पास निकल के आएगा one point one into ten to the power minus five, जो कि सबसे पास है किसके, सेकंड के। तो अपना सेकंड ऑप्शन जो है वो क्या है, करेक्ट है। उम्मीद करते हैं क्वेश्चन को आपने ठीक से पढ़कर सही आंसर इसका दिया होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, आपको बोल रहा है कि a zero order reaction is one, एक शून्य कोटि की अभिक्रिया में क्या होता है, तो in which reactant do not react. अगर रिएक्शन, रिएक्टेंट रिएक्शन ही नहीं कर रहे हैं तो रिएक्शन काहे की है फिर, हाँ। In which one of the reactant is in large excess, अच्छा कि कोई एक क्रियाकारक अत्यधिक मात्रा में उपस्थित होना चाहिए, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। मान लो दो रिएक्टेंट है, एक अत्यधिक मात्रा में उपस्थित है तो जीरो ऑर्डर की वो हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है, है ना। Whose rate does not change with time, ये ठीक है क्योंकि जीरो ऑर्डर के लिए हम बोलते हैं कि आर की वैल्यू कांस्टेंट रहती है, आर इक्वल टू के आता है, है ना। जैसे कोई रिएक्शन है, मान लो A is converting into product, अब अगर मैं कहूंगा जीरो ऑर्डर रिएक्शन है तो मैं इसको ऐसे लिखूंगा ए की पावर कितनी, जीरो, तो आर की वैल्यू जो किसके बराबर आएगी, के के बराबर आएगी। हमेशा क्या रहती है भैया, कांस्टेंट रहती है। Whose rate increase with time, ये तो चेंज होने का सवाल ही नहीं होता। तो ये है अपने पास question number second. Next question की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन जो है वो है कि given that K is the rate constant for some order of any reaction at temperature T, यदि K किसी कोटि की अभिक्रिया के लिए T ताप पर दर नियतांक है तो लॉग K का मान क्या होगा। आपको लॉग K की वैल्यू पूछी गई है और कंडीशन इसमें ये डाल दी है कि limit time tends to infinite, मतलब एक तरीके से जो टेम्परेचर है, ठीक है, इसको जो है वो क्या कर दिया है, इनफाइनाइट कर दिया है, तो अपने पास बेसिकली जो है रेट कांस्टेंट क्या होगा, ठीक है। तो अब देखिएगा कि लॉग k की वैल्यू पूछे तो रिलेशन क्या कहता है, k is equal to A E की power minus E A upon R T, ठीक है। तो यहां पर मैं ऐसा करूंगा कि log k is equal to log A और यहां मेरे पास आ जाएगा ये माइनस का E A upon R T. तो अगर मैं टेम्परेचर को इनफाइनाइट कर दूंगा, यहाँ टेम्परेचर को आपने इनफाइनाइट कर दिया तो कैपिटल टी की वैल्यू भी क्या हो जाएगी, इनफाइनाइट होगी, हाँ कि नहीं। क्या अगर डिग्री सेंटीग्रेड में टेम्परेचर को इनफाइनाइट किया है तो, अ, केल्विन में भी इनफाइनाइट और ये इनफाइनाइट हो गया तो ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो लॉग के की वैल्यू किसके इक्वल आएगी, simply log K is equal to क्या आ जाएगा, लॉग ए आ जाएगा। क्लियर है बात। तो ये है अपने पास question number third. Next question की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 देखिएगा क्या कह रहा है कि in the activation energy for a reaction is 9 किलो कैलोरी पर मोल, ठीक है, कि भैया किसी अभिक्रिया की जो सक्रियण ऊर्जा है वो कितनी है, 9 किलो कैलोरी पर मोल है। जब ताप को 298 से 308 तक बढ़ाया जाता है तो दर नियतांक में वृद्धि कितनी होगी। आपको एक हिंट भी दे रखा है, तो हिंट दे रखा है तो आप देखना जरा कि ये कितना है, 1.63 है, ठीक है। तो आपको शायद यहां से कुछ अंदाजा लग सकता है, बाकी जो है वो चाहो तो आप जो है वो इसको पूरा डिटेल में भी सॉल्व कर सकते हो। तो देखो टेम्परेचर की रिलेशन, टेम्परेचर का जो है वो दर नियतांक के साथ रिलेशनशिप होता है log K two is, K two by K one equal to E A upon two point three zero three R, और अंदर अपने पास बचेगा one by T one minus one by T two, ठीक है। तो अब आपको बोल रहा है कि दर नियतांक में वृद्धि कितनी होगी, यानी कि मेरे को K two by K one की वैल्यू निकालनी है। अभी चेक कर लेते हैं। तो log K two by K one is equal to E A की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, 9 किलो कैलोरी है, तो भैया किलो और नीचे 2.303 आर की वैल्यू कैलोरी में कितनी 2, और 1 बाई टी वन पहले जो है टेम्परेचर था कितना 298 माइनस फिर टेम्परेचर कर दिया कितना 308, ठीक है। अब भैया अगर आप इसको सॉल्व करोगे ना तो अपने पास जो है वो ये सॉल्व करके जो है वो छोटी सी कैलकुलेशन आपको करनी पड़ेगी, 0.212, ठीक, ये निकल के आएगा। तो K two by K one is equal to आएगा 10 की घात कितना 0.212, क्योंकि ये 10 बेस पर है और इसकी जो वैल्यू है ये आपको दे रखी है, कितनी दे रखी है, K two by K one is equal to one point six three दे रखा है। तो के टू की वैल्यू जो है वो 1.63 और ये क्या आ गई के वन। अब आपको क्या पूछा है, आपको तो परसेंटेज चेंज पूछा है, तो परसेंटेज चेंज हम कैसे निकालते हैं भैया जी, परसेंटेज चेंज निकालने का तरीका अपने पास होता है final minus initial by initial into 100। तो फाइनल तो कितना आ गया 1.63 K one minus K one divide by K one into कितना कर दो जी 100 कर देता हूं, तो ये अपने पास कितना आ जाएगा 63%। तो ओवरऑल जो है वो 63% का क्या आ जाएगा, इंक्रीज आ जाएगा। ये है अपने पास क्वेश्चन नंबर फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन अपने पास है भैया क्वेश्चन नंबर 5। देखिएगा आपको क्या बोल रहा है कि the chemical reaction 2O3 is converting into 3O2 proceed as follow. एक रिएक्शन आपको दे दी और रिएक्शन में जो है वो कुछ इस तरीके से मैकेनिज्म दे रखी है। फिर आपको बोल रखा है कि भैया तो दर नियम का निरूपण यानी आर की वैल्यू आपसे पूछी है। भैया देखो रिएक्शन ओवरऑल हमारे पास है 2O3 is converting into 3O2, ठीक है। और आपको पता है कि जो स्लो स्टेप होता है वही क्या होता है अपना आरडीएस होता है। तो आरडीएस के अकॉर्डिंग are equal to मैं बोलूंगा भैया मान लो के है, इसका जो दर नियतांक है वो मान लो के डैश है, है ना। तो K dash into concentration of O और कंसंट्रेशन ऑफ O3। अब एक चीज आपको पता होना चाहिए कि जो दर नियम होता है उसमें हम उत्प्रेरक की सांद्रता लिख सकते हैं, उसमें हम क्रियाकारक की सांद्रता भी लिख सकते हैं, एवं उसमें हम प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन भी उसमें आ सकती है, लेकिन कभी भी दर नियम में किसी मध्यवर्ती की सांद्रता नहीं आती है। तो यहां पर जो है वो अपने पास यहां इस केस में जो मध्यवर्ती था, अभी मैंने आपको लिखाया था R equal to K dash O, और यहां पर क्या आया O3। तो यहां इस केस में जो अपने पास मध्यवर्ती है ये क्या है, O। तो इस O को आपको क्या करना पड़ेगा, सेकंड स्टेप से हटाना पड़ेगा, जो फर्स्ट वाला स्टेप है। ये एक रिवर्सिबल रिएक्शन है, तो इसके लिए मैं K equilibrium ऐसे लिख सकता हूं, K equilibrium equal to O2 की सांद्रता, O की सांद्रता डिवाइड बाय O3 की सांद्रता। तो यहां से O की सांद्रता मैं निकाल लेता हूं, तो ये आएगी भैया जी K equilibrium O3 divide by O2। Clear है? ये O की सांद्रता आ गई, O की सांद्रता यहां रख दो, तो ये मेरे पास आ जाएगा K dash into K equilibrium, और ये आ जाएगा क्या O3, ये आया O3 divide by क्या आया O2 आया। क्लियर है बात? तो यहां से मैं ऐसा बोल सकता हूँ, देखो कांस्टेंट कांस्टेंट एक नया कांस्टेंट लिख देता हूँ, ये तो आया K, और ये आ जाएगा O3 की पावर कितनी 2, और O2 की पावर कितनी आ जाएगी माइनस वन। तो कुछ इस तरीके का एक्सप्रेशन बन रहा है किसका, दर, दर का या दर नियम का जो है वो ऐसा एक्सप्रेशन बनेगा। उम्मीद करते हैं क्वेश्चन आपने ठीक किया होगा, क्योंकि इसमें कोई ज्यादा था नहीं, ऐसे खूब क्वेश्चन की प्रैक्टिस आपने करी होगी। क्वेश्चन आपकी एनसीईआरटी के एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है, ठीक है ना, एनसीईआरटी Best है पूरा पेपर। तो आपसे ये भी उम्मीद रखते हैं कि आपने काफी अच्छा स्कोर इसमें किया होगा। आपका स्कोर जो भी है वो आप कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताएं मेरे को। नेक्स्ट जो है वो क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है the rate constant K for the reaction two A plus B convert into product was found to be 2.5 into ten to the power minus five after 15 second, ठीक है, 2.6 into ten to the power minus six minus five litre per mole after 30 second, और इतना जो है वो after 50 second the order of reaction. देखो आपको जो है वो the rate constant की वैल्यू दे रखी है अलग अलग पर, और सीधा सा है, बहुत ही सिंपल सा है, आप यूनिट चेक कर लो, यूनिट से सीधा आ रहा आंसर, ठीक है ना। तो यूनिट जो है वो अपने पास किसकी है, यूनिट अपने पास आई है भैया जी मोल इनवर्स लीटर, और ये आ गया क्या सेकंड इनवर्स। तो ये एक्चुअल में यूनिट जो है वो किसकी है, सेकंड ऑर्डर की यूनिट है, तो इसलिए अपने पास ऑर्डर कौन सा हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा। बाकी इसमें जो है इतना कोई दिमाग लगाने वाली बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर है भैया, तो यह क्वेश्चन नंबर 7 जो है वो आपको बोल रहा है कि the rate constant of reaction can be expressed by the Arrhenius equation. ये बिल्कुल ये हम इसको ऐसे एक्सप्रेस करते ही करते हैं। आपको आगे बोल रहा है कि in this equation E A represent, इस समीकरण में ई ए जो है वो प्रदर्शित करता है, किसको प्रदर्शित करता है, the energy above which all the colliding molecules will react, ठीक है। तो इस ऊर्जा से ज्यादा, मतलब जो ई ए है वो आपको पता होना चाहिए सक्रियण ऊर्जा है, और सक्रियण ऊर्जा क्या होती है कि भैया वो न्यूनतम ऊर्जा जिससे ऊपर अगर एनर्जी है तब तो क्रियाकारक रिएक्ट करते हैं, रिएक्ट करके प्रोडक्ट कन्वर्ट हो जाते हैं, जिससे कम ऊर्जा पर क्रियाकारक जो है वो रिएक्ट नहीं करेंगे। तो the energy will above which all the colliding molecules will react. देखो जितने भी टकराने वाले अणु है वो सारे के सारे कभी रिएक्शन नहीं करते हैं, उनमें से केवल वही पोर्शन रिएक्शन करता है जो केवल वही टकरे उत्पाद में बदलती है जो एक सही दिशा में होती है, जो सही विन्यास के साथ होती है। इसलिए all the molecules, all the colliding molecules, ये स्टेटमेंट जो है वो क्या है, गलत है। सही अभिविन्यास वाली टकरे ही उत्पाद में बदलती है। The energy below which colliding molecules will not react, ये ठीक है कि भैया इससे कम ऊर्जा होगी तो जो कोलाइडिंग मॉलिक्यूल्स टकराने वाले अणु जो है वो अभिक्रिया करेंगे ही नहीं, ठीक है ना, बिल्कुल उनमें रिएक्शन हो ही नहीं सकती। The total energy of the reacting molecules at temperature T, total energy का तो कोई मतलब ही नहीं होता, कोई सेंस ही नहीं होता। The fraction of molecules with energy greater than the activation energy of the reaction, भैया देखो फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स को इंडिकेट करता है ये, ठीक है, ये होता है fraction of molecules, E A is not fraction of molecules, तो ये भी नहीं होगा, केवल सेकंड आंसर सही होगा। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन आपने ठीक किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, तो क्वेश्चन नंबर 8 देखिएगा क्या कह रहा है। Question number 8, for the first order reaction, ये एक फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन अपने पास है और आपको इसमें बोल रहा है A is converting into NB at the point of intersection of two curve shows the concentration of B can be given by, तो B की सांद्रता को हम किसके द्वारा लिख सकते हैं? आप एक चीज ध्यान देना कि भैया इस इंटरसेक्शन पर दोनों की कंसंट्रेशन क्या है, बराबर है, यानी कि A is converting, A is equal to B, ऐसी कंडीशन आ रही है। तो आप सोचो जरा कि अपने पास रिएक्शन ऐसी है A is converting into NB, है ना, तो T is equal to 0 पर मैं मान लेता हूं इसकी कंसंट्रेशन जो है वो A नोट आपको दे रखी है, कितनी है कंसंट्रेशन, A नोट है, ये कितना होगा 0। और फिर जब इंटरसेक्शन कर T टाइम की बात करें, जब दोनों एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं इस पॉइंट पर, है ना, तो मैंने बोल दिया ये है जी मान लो A नोट माइनस एक्स, इसके एक से इसका n बनता है तो इसका कितना आएगा, इसका आएगा एन एक्स। क्लियर है बात? तो अब यहां से एक काम करता हूं, पहले तो मैं x की वैल्यू निकाल लेता हूं क्योंकि इस पॉइंट पर दोनों बराबर है, तो मैं ऐसे लिखूंगा A naught minus x is equal to क्या आएगा एन एक्स, तो A naught is equal to N x plus x, तो x इज इक्वल टू अपने पास आएगा A naught upon N plus one, ये x की वैल्यू आ गई निकल के। क्लियर है? अब b की सांद्रता पूछिए तो भैया b की सांद्रता जो है वो है कितनी, b की सांद्रता तो nx है, यानी आपको nx की वैल्यू चाहिए तो इस इक्वेशन को दोनों तरफ जो है वो मैं किससे n से मल्टीप्लाई कर देता हूं, तो ये कंसंट्रेशन ऑफ b आ जाएगा, तो अपने पास आएगा n A naught divide by n plus one, ये आएगी भैया कंसंट्रेशन किसकी, b की। ठीक है ना। तो उम्मीद करता है क्वेश्चन समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर देखिएगा नाइन, नाइन नंबर क्वेश्चन जो है वो आपको क्या कह रहा है कि if concentration of reactant is increased by x the rate constant k becomes, यदि क्रियाकारकों की सांद्रता को x द्वारा बढ़ा दिया जाए तो दर नियतांक, भैया दर नियतांक कभी भी सांद्रता पर निर्भर नहीं करता है, दर नियतांक निर्भर करता है एक तो ताप पर और दूसरा जो है वो आप बोल सकते हो उत्प्रेरक पर, है ना, क्योंकि उत्प्रेरक सक्रियण ऊर्जा को बदलेगा, सक्रियण ऊर्जा बदलेगी, दर नियतांक की वैल्यू बदल जाएगी, तो के ही रहेगा। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास क्वेश्चन नंबर 10, देखिएगा आपको क्या कह रहा है। 10 नंबर क्वेश्चन है कि फॉर ए रिएक्शन, एक रिएक्शन दिया आपको P A Q B is converting into product, the rate law expression is R, ये रेट लॉ एक्सप्रेशन दिया है तो R is equal to given है भैया K ए की पावर वन और बी की पावर कितनी है एम, ये रेट लॉ एक्सप्रेशन है, ठीक है। अब एक चीज देखना कि अगर ये सरल अभिक्रिया है, ठीक है, तो सरल अभिक्रिया अगर होगी तो आप ऐसे बोल सकते हो कि सरल अभिक्रिया के जो रस समीकरण मितीय गुणांक है उनको ही हम दर में डायरेक्टली लिख देते हैं, ठीक है, क्योंकि सरल अभिक्रिया के लिए एक्सपेरिमेंटली ये देखा गया है कि ये इसको डायरेक्टली फॉलो कर लेता है। तो सरल अभिक्रिया के लिए तो मैं बोल सकता हूँ P plus M की जो वैल्यू है ना, ये इक्वल होगी किसके, वन प्लस एम के, सरल अभिक्रिया के लिए। लेकिन किसी जटिल अभिक्रिया के लिए ऐसा हो भी सकता है और ऐसा नहीं भी हो सकता है। ये पूरा का पूरा खेल किस पर डिपेंड करता है, एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है तो एक्सपेरिमेंट पर डिपेंड करता है, तो बराबर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो आंसर कौन सा आएगा भैया, थर्ड वाला आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो भैया क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिएगा, आपको क्या बोल रहा है कि the role of a catalyst is to change, उत्प्रेरक की भूमिका। अभी मैंने बताया था उत्प्रेरक किसको बदलता है, उत्प्रेरक सक्रियण ऊर्जा को बदलता है, बाकी जो है उत्प्रेरक इनमें से किसी भी चीज को चेंज नहीं करता। तो गिब्स ऊर्जा हो गई, एंथैल्पी हो गई, या साम्य नियतांक हो गया। साम्य नियतांक तो केवल ताप पर ही निर्भर करता है, तो अभिक्रिया की सक्रियण ऊर्जा जो है, activation of energy of reaction, ये चेंज होगी उत्प्रेरक की उपस्थिति में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो भैया देखिएगा क्वेश्चन नंबर है बारह। तो बारह नंबर क्वेश्चन जो है वो आपको क्या बोल रहा है कि consider the reaction A is converting into B, okay ठीक है, the concentration of both the reactant A and B produces varies exponentially with time, ठीक है, मतलब यह है ए और बी की जो दोनों की सांद्रताएं है ना, वो समय के साथ चरघातांकी रूप से क्या होती है, बदलती है, ठीक है। तो हमें इतना तो पता है कि ए तो क्या होगा, डिक्रीज होगा, और बी क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो ए का डिक्रीमेंट भी जो है चरघातांकी आना चाहिए और बी का इंक्रीमेंट भी कैसा आना चाहिए, चरघातांकी आना चाहिए। और थोड़ी देर बाद देखो इसमें इक्विलिब्रियम भी दे रखा है, तो मतलब है दोनों के बीच में कभी ना कभी साम्य भी आता है, ठीक है। Which of the following figure correctly describe the change in concentration of reactant and product with time? तो भैया देखो यहाँ पर जो है वो अपने पास ए की कंसंट्रेशन जो है वो डिक्रीज हो रही है, बी की कंसंट्रेशन जो है वो इंक्रीज हो रही है, लेकिन इन दोनों के बीच में जो है वो कभी भी कंसंट्रेशन इक्वल नहीं हो रही है, यानी लगातार चेंज हो रही है, तो साम्य कभी आया ही नहीं, साम्य नहीं आया तो ये होगा नहीं, ठीक है। इसको चेक करते हैं, ए की कंसंट्रेशन डिक्रीज हुई, बी की इंक्रीज हुई, और भैया इस पॉइंट पर जो है वो दोनों में साम्य भी आ गया, क्योंकि कंसंट्रेशन जो है वो क्या हो गई, कांस्टेंट हो गई। जब साम्य आएगा तो कंसंट्रेशन कांस्टेंट हो जाएगी, तो ये ठीक है। फिर इसमें जो है वो भैया बी की कंसंट्रेशन इंक्रीज हो रही है, लेकिन ये लीनियरली इंक्रीज हो रही है, एक्सपोनेंशियल थोड़ी ना इंक्रीज हो रही है। और यहाँ बी की कंसंट्रेशन डिक्रीज हो रही है, ये लीनियरली डिक्रीज हो रही है, एक्सपोनेंशियली डिक्रीज नहीं हो रही है। तो ऑप्शन कौन सा जाएगा, second option is the correct. Next question की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन जो है वो आपको बोल रहा है कि the value of rate constant of a pseudo first order reaction. देखो जी, स्यूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का जो, अ, दर नियतांक का मान है depends on the concentration of reactant present in small amount, depend on the concentration of reactant present in excess, it is independent of concentration of reactant, depends only on temperature. ठीक है, एक चीज मैं आपको बताता हूं, जैसे हम बोलते हैं भैया कि इथाइल एसिटेट का अम्लीय माध्यम में जल अपघटन, स्यूडो फर्स्ट ऑर्डर की रिएक्शन होती है, ठीक है ना। जैसे एग्जांपल है अपने पास, कोई भी एस्टर है C S three C O O C two H five, अब इसमें जो है वो एच टू है, एच टू किसमें है, एक्सेस में होता है, और इसका जो है वो जल अपघटन करवा दिया तो हमारे पास बना C S three C O O H, और ये जो है वो साथ में बना भैया C two H five O H, ये रिएक्शन है, ठीक है। अब इस रिएक्शन में हम बोलेंगे आर is equal to के, ठीक है, मतलब ये है कि जो दर है ना वो किस पर डिपेंड करनी चाहिए एग्जैक्टली हमें ये चीज चेक करनी है, तो के, और होता क्या है कि नॉर्मली कोई रिएक्शन है तो उसके लिए हम ऐसा लिखते हैं एच टू ओ और C S three C O O C two H five. अब आप कहोगे कि सर जो चीज एक्सेस में होती है, ठीक है, उसको तो हम लिखते ही नहीं है, है ना। तो देखना इसका लॉजिक समझना कि एक्सेस में जो चीज है उसको क्यों नहीं लिखते हैं। तो एक्सेस में जो चीज है उसको हम इसलिए नहीं लिखते हैं क्योंकि भैया उसकी सांद्रता समय के साथ बदलती नहीं है। बहुत सारा पानी है, अब बहुत सारा पानी है उसमें से थोड़ा सा जो है वो पानी काम में आ गया तो इसकी सांद्रता समय के साथ बदलेगी नहीं, और सांद्रता अगर समय के साथ नहीं बदल रही है तो भैया दर जो है वो सांद्रता पर निर्भर ही नहीं करेगी। यानी ये वाली चीज जो है वो क्या है, कांस्टेंट है। अगर ये चीज कांस्टेंट है तो आप देखो कांस्टेंट और कांस्टेंट एक नया कांस्टेंट आएगा, और इसी नए कांस्टेंट को मैं बोल दिया के डैश और C S three C O O C two H five. तो इसलिए ये स्यूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है क्योंकि भैया कोटि तो इसकी जो है एक से ज्यादा आ रही है, है ना, सॉरी इसकी अणुसंख्यता तो एक से ज्यादा आ रही है और कोटि इसकी क्या आ रही है, एक आ रही है, है ना। तो इसलिए स्यूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है। और के डैश की जो वैल्यू होगी ये होगी के into concentration of H two O. तो अब एक चीज देखना कि के डैश की वैल्यू एच टू ओ पर डिपेंड कर रही है, एच टू ओ की सांद्रता ज्यादा होगी, जो चीज एक्सेस में है उस पर डिपेंड कर रही है, ठीक है ना। तो यहां पर जो है वो अपने पास आंसर जाएगा कौन सा, सेकंड वाला, ठीक है। तो आप मेरे ख्याल से ये शायद आपका गलत हुआ होगा क्योंकि आपने जो इसमें सेकंड तो नहीं किया होगा, क्योंकि आपने शायद यही सोचा होगा कि भैया इसमें जो है वो जो, अ, सांद्रता पर जिसकी ज्यादा होती है वहां पर तो हम उसको तो लेते ही नहीं है, है ना। तो फिर भी जो है उम्मीद करते हैं आपने सही किया होगा, सही तो कहां से किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 जो है वो रहा at high pressure the following reaction is zero order, ठीक है।
उच्च दाब पर दी गई अभिक्रिया शून्य कोटि की अभिक्रिया है। ठीक है भैया, शून्य कोटि की है हाई प्रेशर पर। Which of the following options are correct for this reaction? तो शून्य कोटि के लिए rate of reaction equal to rate constant, ये मैंने अभी आपको बताया था, क्योंकि जीरो ऑर्डर के लिए मैं बोलूंगा आर इक्वल टू के और ये एन एस थ्री की पावर कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ठीक है, rate of reaction depends on concentration of ammonia. अब भाई जब जीरो ऑर्डर की रिएक्शन है तो रेट अमोनिया की कंसंट्रेशन पर डिपेंड कैसे करेगी, गलत है। Rate of decomposition of ammonia will remain constant until ammonia disappears, disappears completely. देखो केवल जीरो ऑर्डर की रिएक्शन ही कंप्लीटली होती, मतलब खत्म होती है, बाकी कोई भी रिएक्शन कंप्लीट नहीं होती है। तो ये ठीक है क्योंकि रेट हमेशा कांस्टेंट रहनी है, तो rate of decomposition of ammonia will remain constant until ammonia dis, भाई तब तक, क्योंकि जीरो ऑर्डर है ना, तो कंसंट्रेशन डिपेंड, जिस रफ्तार से रेट चल रही है उसी रफ्तार से चलेगी, चाहे कंसंट्रेशन कितनी भी हो, ठीक है ना, तो इसलिए ये ठीक है। Further increase in pressure will change in the rate of reaction. भैया कंसंट्रेशन पर डिपेंड नहीं कर रहा है तो प्रेशर पर कैसे डिपेंड कर सकता है, क्योंकि P is equal to मैंने अभी आपको कहा था सी आर टी, तो आर टी तो क्या है, कांस्टेंट है, तो इसलिए जो है ये चीज जो है प्रेशर पर डिपेंड भी नहीं करेगी, क्योंकि सी पर डिपेंड नहीं है तो प्रेशर से भी इंडिपेंडेंट रहेगा। तो अपने पास कौन सा जाएगा, ए और सी, तो only A and C is the correct option. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं। क्वेश्चन आपको बोल रहा है the rate constant K one for the reaction N two O five is converting into two N O और हाफ ओ टू। आपको इसका रेट कांस्टेंट दे रखा है, इतना है और ये सेकंड इनवर्स में है, ठीक है, यानी फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है। Which equation give below describes the change of N two O five with time. N two O five का टाइम के साथ सही आपको रिलेशन। तो भैया फर्स्ट ऑर्डर के लिए आपको एक विलहेल्मी इक्वेशन आती है, वो पता होनी चाहिए। विलहेल्मी इक्वेशन होती है भैया A T is equal to A naught E की पावर माइनस के टी, ये विलहेल्मी इक्वेशन होती है। तो इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ A T upon A naught is equal to E की पावर माइनस के टी, है ना। या इसको मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ A naught upon A T is equal to E की पावर क्या आ जाएगा, के टी आ जाएगा। अब अगर जो है वो ए नोट जो है वो क्या है, इनिशियल कंसंट्रेशन, ए टी क्या है, फाइनल कंसंट्रेशन या एट टी टाइम पर कंसंट्रेशन। तो अपने पास कंडीशन ऐसी आएगी N two O five naught divide by N two O five T is equal to E की पावर कितना आएगा, के टी। तो एक तो ये ठीक है, है ना। तो इसको ऐसे भी बोल सकते हो N two O five naught, इसको उधर ले जाओ तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। फिर अगर मैं इसी में जो है वो दोनों तरफ लॉग ले लूं तो अपने पास जो है वो L N N two O five naught divide by N two O five T is equal to, यहां पर पावर किधर आ जाएगी, सामने के टी, और ये साथ में क्या आएगा, लॉग ई। तो लॉग ई कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। तो ये वाला भी ठीक हो सकता है और ये वाला भी ठीक हो सकता है, तो ये दोनों ऑप्शन इसमें ठीक है, सेकंड एंड फोर्थ। 16 देखिएगा कि for the first order reaction A is converting into B plus C carried out at 27 degree centigrade.
If इतना percent of the reactant molecules exist in the exist in the activated state, the EA activation energy of the reaction. मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको जो है फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स की बात करी थी, एक्टिवेटेड फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स। तो आरएनएस जो है वो अपने पास इक्वेशन ये कहती है कि K is equal to A E की power minus E A upon R T. तो एक्चुअल में इसमें E की power minus E A upon R T ये बताती है किसको, फ्रैक्शन को, यानी कि E की power minus E A upon R T, इसकी वैल्यू आपको दे रखी है three point eight into ten to the power minus sixteen percent, percent का मतलब डिवाइड बाय हंड्रेड। दोनों तरफ अपन इसको लॉग लेके सॉल्व करते हैं तो minus E A upon R T L N E, ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, है ना। और चलो लिख देता हूं, ये आया लॉग ई, जीरो नहीं एक बोलना चाहिए था मुझे, और इधर आएगा अपने पास क्या थ्री पॉइंट एट लॉग ई, और इधर आएगा डिवाइड बाई एटीन था ना, तो log three point eight into ten to the power divide by hundred percentage था, ten to the power minus eighteen ये आएगा। अब क्योंकि ये लॉग ई है तो लॉग ई की वैल्यू कितनी हो गई, एक हो गई, तो इसको जो है मैं ऐसा लिख सकता हूं कि लॉग तीन पॉइंट आठ गुणा दस की घात माइनस अट्ठारह बराबर माइनस का ई ए अपॉन दो पॉइंट तीन सौ तीन, और ये क्या आ जाएगा आर टी आ जाएगा। क्लियर है बात। अब यहां से मुझे क्या करना है, ई ए निकालना है, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं, देखना जरा, लॉग तीन पॉइंट आठ माइनस अट्ठारह, लॉग टेन तो कितना हो गया, शून्य हो गया है ना, लॉग टेन की वैल्यू तो एक हो गई, माइनस ई ए अपॉन दो पॉइंट तीन सौ तीन, और ये क्या आया आर और ये टी। अब लॉग तीन पॉइंट आठ का मान आपको दे रखा है कितना, पॉइंट पांच आठ, तो पॉइंट पांच आठ माइनस अट्ठारह is equal to minus का ई ए अपॉन दो पॉइंट तीन सौ तीन, और ये क्या आया आर टी, ठीक है। और ये जो है वो अपने पास कितना आ जाएगा, पॉइंट माइनस का सत्रह पॉइंट दो, माइनस माइनस कैंसिल, तो यहाँ से ई ए की वैल्यू मेरे पास निकल के आ रही है, देखना जरा दो पॉइंट तीन सौ तीन किलो जूल में पूछे तो आर की वैल्यू मैं पच्चीस बटे तीन ले लेता हूँ, ठीक है। और टेम्परेचर जो है वो आपको रिएक्शन का दिया ही होगा थ्री हंड्रेड, ठीक है, और इधर कितना बचा सत्रह पॉइंट चार दो। क्लियर है बात, ये सब कुछ बचा है। किलो जूल में पूछा है तो नीचे आपको हजार से इसको डिवाइड भी करना पड़ेगा। ये अपने पास आ गया भैया किलो जूल में आंसर। तो भैया इसको सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व करोगे तो ये कितना आएगा हंड्रेड, ये कैंसिल है, ठीक है। और ये अपने पास आया भैया दो पॉइंट तीन सौ तीन गुणा पच्चीस, नीचे कितना आ गया दस, ये एक पॉइंट सात, एक पॉइंट सात हो जाएगा अगर दस से डिवाइड कर दूंगा तो इसको तीन सौ तीन, और इसको जब सॉल्व करोगे ना तो ये अपने पास निकल के आएगा कितना हंड्रेड किलो जूल पर मोल, ठीक है ना। तो ये है भैया क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो अगला क्वेश्चन है भैया क्वेश्चन नंबर सत्रह, देखिएगा क्या कह रहा है।
कि first order reaction is 50% completed in 20 minute, यानी उसका टी हाफ दे रखा है कितना 50, टी हाफ 20 दे रखा है at 27 degree centigrade and in 5 minute 47। देखो जरा कि भैया टी हाफ जो है ना ये आपको दे रखा है कि अगर टेम्परेचर 300 केल्विन है, ठीक है, टेम्परेचर कितना है 300 केल्विन, तब तो टी हाफ उसका है 20 मिनट, ठीक है, और टेम्परेचर को बढ़ा के आपने जो है वो कितना कर दिया 273 प्लस 47 कर दिया, ठीक है, यानी कि एक तरीके से 320 केल्विन आपने कर दिया, तो टी हाफ जो है वो बदल के कितना हो गया, ये 5 मिनट हो गया है, ठीक है। अगर टेम्परेचर बड़ा हो गया तो रेट क्या होगी, बढ़ेगी, सीधी सी बात। The energy of activation of the reaction is, तो अभिक्रिया की जो है वो एक्टिवेशन एनर्जी क्या होगी। अब एक चीज देखना कि टी हाफ जो है ना, अगर मैं कहता हूं कि मान लो यहां पर दर नियतांक जो है वो के है, क्योंकि आपको पता है फर्स्ट ऑर्डर के लिए मैं बोलता हूं T half equal to point six nine three divide by K, ठीक है। तो यहां से मैं दो एक इक्वेशन बना सकता हूं, इसको मैं के वन बोल देता हूं और इसको के टू बोल देता हूं, है ना। तो मैं ऐसा लिखूंगा कि T half one divide by T half two is equal to K two by K one, ऐसा हम बोल सकते हैं। तो टी हाफ वन आपको दिया है कितना 20, और ये दिया है कितना आपको 5, तो के टू बाई के वन जो है वो अपने पास निकल के आया कितना 4। क्लियर है बात। तो अब आपको पूछ रहा है कि अभिक्रिया की सक्रिय ऊर्जा, तो अब तो पहला सा एक्सप्रेशन हो गया है जो अभी अपन ने लगाया था, क्या आया था भैया log K two by K one is equal to E A upon दो पॉइंट तीन सौ तीन आर, और यहां पर आएगा वन बाई टी वन तो कितना है 300, फिर कितना कर दिया 320 कर दिया था। तो लॉग ये कितना आएगा के टू बाई के वन चार, लॉग चार की वैल्यू पॉइंट सिक्स जीरो अभी मैंने बताई थी, और is equal to E A मुझे निकालना है, और नीचे दो पॉइंट तीन सौ तीन और आर की वैल्यू जो है पच्चीस बटे तीन ले लेता हूँ, ठीक है। और फिर जो है यहाँ मेरे पास निकल के आएगा, देखो नीचे तो आ जाएगा कितना 300 गुणा 320 और ऊपर चला जाएगा कितना 20, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो E A is equal to point six zero और यह आया दो पॉइंट तीन सौ तीन गुणा पच्चीस, ठीक है। यहाँ ऊपर आएगा भैया 300 गुणा 320 डिवाइड बाय नीचे आएगा कितना 20 और 3। अब किलो जूल में निकालने हैं तो नीचे आपको 1000 से भी इसको क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है ना। इसको सॉल्व करोगे तो ये एग्जैक्टली सॉल्व किया हुआ है मेरा, इसलिए मुझे पता है पचपन पॉइंट एक चार एग्जैक्टली आंसर आएगा, ठीक है। तो option number second is the correct. तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो है वो है क्वेश्चन नंबर 18। देखिए क्या कह रहा है कि for a certain reaction of order n The time for half change T half is given by T half equal to, आपको जो है वो टाइम टी हाफ दे दिया, कितना दिया भैया टी हाफ, ये दिया two minus root two divide by K into C naught की पावर कितनी वन बाय टू, ठीक है। फिर आगे आपको बोल रहा है कि जहां के जो है वो दर नियतांक है, सी नॉट प्रारंभिक सांद्रता है, तो एन का मान क्या होगा, ठीक है ना। तो भैया यहां एक चीज देखना कि टी हाफ जो है ना ये प्रोपोर्शनल होता है वन बाई ए नोट की पावर एन माइनस वन के, ठीक है। तो यहां से हम ऐसा बोल सकते हैं, या फिर आप इसको ऐसा भी बोल सकते हो कि टी हाफ प्रोपोर्शनल आता है ए नोट की पावर वन माइनस एन के, हाँ जी। तो यहां से देखो, और सी नोट जो है वो इनिशियल कंसंट्रेशन है, तो मैं ऐसा बोल सकता हूं अगर इनको कंपेयर करूं तो one minus N equal to कितना है वन बाई टू, ठीक है। तो अपने पास जो अगर एन की वैल्यू मैं कैलकुलेट करूं तो एन इक्वल टू मेरे पास निकल के आएगा one minus one by two, यानी कि कितना आ जाएगा पॉइंट फाइव। तो यानी कि एक जीरो ऑर्डर की रिएक्शन है। तो क्वेश्चन नंबर 18 के बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number 19। In the following first order competing reactions, क्या दोनों रिएक्शन जो है वो फर्स्ट ऑर्डर की है, ठीक है। और ए के लिए तो K1 है रेट कांस्टेंट, बी के लिए K2 है। तो the ratio of K1 by K2 if only 50% of B will have been reacted when 94% of A has been reacted in same time, ठीक है। कि ए का तो 94% रिएक्शन कर रहा है, तो ए के लिए इक्वेशन क्या लिखूंगा, K1T is equal to 2.303 log, पहले था 100, 94% रिएक्शन कर गया तो बचा कितना 6%, ठीक है। और फिर बी के लिए लिखूंगा K2T 2.303 log 100 upon इसका जो है 50% रिएक्शन कर गया तो बचा कितना 50। डिवाइड कर देता हूं क्योंकि मुझे K1 by K2 निकालना, दोनों का टाइम तो सेम है, ये कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल होगा, 50/3 आएगा, 50/3। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं log 50 माइनस लॉग 3 और नीचे आ जाएगा क्या लॉग 2। तो लॉग 50 की वैल्यू होती है कितनी 1.69 और लॉग 3.47 डिवाइड बाय 0.3010, और इसको जब सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा 4.06, ठीक है। तो आंसर जाएगा कौन सा 4.06। लेकिन क्वेश्चन में जो है वो इधर थोड़ी सी गड़बड़ हो गई है, यहां पर जो है ए का 50% दे दिया और बी का 94% दे दिया, ये हिंदी इंग्लिश ट्रांसलेशन में कुछ गड़बड़ हो गई है। तो अगर यहां पर देखेंगे इसके अकॉर्डिंग अपन देखें तो K1 by K2 जो रेशियो आएगा वो उल्टा आ जाएगा, लॉग 2 तो ऊपर चला जाएगा और नीचे आ जाएगा लॉग 50 माइनस लॉग 3, तो वो ही है 0.30, ये 1.69 माइनस 0.47। तो इन दिस केस आंसर जो चला जाएगा वो जाएगा भैया 0.246। तो ये क्वेश्चन जो है वो आपका बोनस कर दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 20 देखिएगा, बोल रहा है कि एक द्वितीय कोटि अभिक्रिया के लिए दर समीकरण, सेकंड ऑर्डर के लिए रेट ऑफ, तो ये आपको इसमें कुछ ज्यादा सोचना नहीं है, ठीक है ना। तो सेकंड ऑर्डर का जो है वो इक्वेशन अपने पास यही होता है, K equal to one upon A T minus one upon A naught into T, ठीक है। तो इसमें कुछ ऐसा खास है नहीं कंसेप्चुअल, बाकी डेरिवेशन जो है वो आपने इसका जरूर क्लास में किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 देखिएगा, 21 क्या कह रहा है, 21 है for a first order reaction A is converting into product, ठीक है। The initial concentration of A is 0.1 molar, after 40 minute it becomes 0.025। इसका मतलब यह है कि 0.1 था और फिर 0.1 से कितना हो गया होगा, 0.5 हो गया होगा, और फिर 0.5 से कितना हो गया, 0.025, और यहां से यहां टोटल जो है वो 40 मिनट लगते हैं, यानी कि ये कितना है, ये 20 मिनट है, और ये अगला टी हाफ ये 20 मिनट, ठीक। फिर आगे आपको बोल रहा है कि calculate the rate of reaction at reactant concentration of 0.01, ठीक है। तो आपको रेट ऑफ रिएक्शन पूछी है, तो R is equal to K, और ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है तो A की पावर 1, अब A की वैल्यू जो है वो दे दी 0.01 की पावर 1। अब K का जुगाड़ करना है, तो अब आपको तो पता ही है कि T half is equal to क्या होता है फर्स्ट ऑर्डर के लिए 0.693 डिवाइड बाई K, तो K is equal to हो जाएगा 0.693 by T half, T half बोले तो कितना 20। अब ये सब कुछ मिनट में ही दे रखा है, तो सिंपल सा यहां पर आपको पुट करना है 0.693 और ये आ जाएगा 0.01 डिवाइड बाई कितना 20। तो इसको सॉल्व करोगे तो ये आएगा 3.47 into ten power minus four. Next question की तरफ बढ़ते हैं, तो अगला क्वेश्चन जो है वो अपने पास है भैया क्वेश्चन नंबर 22, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 22 देखिएगा क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 22 है, in acidic medium the rate of reaction between BrO3 and Br minus ion is given by the expression, आपको रेट ऑफ रिएक्शन दे रखी है, क्लियर है। It means rate constant, ठीक है, rate constant of overall reaction is 4 second inverse. Question में आपको ऐसा कोई डेटा नहीं दे रखा है जिससे हम k की वैल्यू 4 सेकंड इनवर्स निकाल ले। फिर जो है वो क्योंकि ये एक्सपेरिमेंटल होता है तो यहां से मैं इस रिएक्शन का ऑर्डर अगर चेक करूंगा ना तो ऑर्डर कौन सा है, 4, ठीक है, ये फोर्थ ऑर्डर रिएक्शन है और फोर्थ ऑर्डर रिएक्शन है तो यहां सेकंड इनवर्स दे रखा है तो ये भी पॉसिबल नहीं है। फिर जो है वो rate of reaction is independent of the concentration of acid, भैया एसिड की कंसंट्रेशन पर तो डिपेंड कर रहा है यहां पर, तो ये भी नहीं होगा। The change in pH of solution will not affect the rate, करेगा भैया रेट तो अफेक्ट होगी पीएच चेंज होने से क्योंकि H plus पर डिपेंड कर रहा है। अगला, doubling the concentration of H plus ions will increase the reaction rate by 4 times. Exactly भैया देखो ऐसा ही होगा, क्योंकि हमें यह पता है R1 जो है बाय R2, मैं इसको ऐसा बोल सकता हूं कि H plus ion की कंसंट्रेशन का स्क्वायर है ना, नीचे H plus one और दूसरा जो है नीचे आ जाएगा H plus two, ठीक। तो अब क्या किया है कि H plus ion को जो है क्या कर दिया, डबल कर दिया। अगर इसको डबल करोगे तो रेट जो है वो चार गुना होगी होगी, क्योंकि यहां पर क्या है, स्क्वायर है। इसका मतलब ये जो स्टेटमेंट है वो अपना बिल्कुल क्या है, ठीक है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, तो क्वेश्चन नंबर देखिएगा 23। 23 क्वेश्चन ये बोल रहा है कि the dissociation of H2O2 is a first order reaction, ठीक है। फिर जो है वो आगे बोल रहा है the half life for 16 V H2O2 is 30 minute, है ना। तो calculate the time at which the solution is 1 V H2O2। तो KT is equal to हम बोलेंगे 2.303 लॉग, और ये क्या है, N naught by AT। तो पहले जो है वो H2O2 कितना था, 16 V था, यानी N naught को तो आप ले लो 16 और AT कितना कर दो, 1 कर दो, सिंपल सा काम है। और आपको K की वैल्यू जो है वो अभी मैंने कहा था फर्स्ट ऑर्डर के लिए 0.693 बाय टी हाफ, तो टी हाफ दे रखा है कितना, 30 मिनट, और ये टी आपको निकालना है 2.303, और ये कितना आ जाएगा लॉग 16, ठीक है। लॉग 16 जो है वो आप इसको लिख सकते हो 4 इंटू फोर, तो लॉग 4 प्लस लॉग 4 हो जाएगा, और इसको सॉल्व करोगे तो टाइम एग्जैक्टली जो है यहां से आएगा 120 मिनट। उम्मीद करता है क्वेश्चन कंसेप्ट समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है भैया क्वेश्चन नंबर 24, देखिएगा आपको बोला है the rate constant of the reaction A to B is 0.6 into ten to the power minus three molar per second में है, ठीक है। If the concentration of A is 5 m then the concentration of B after 20 minute, तो 20 मिनट के बाद में जो है वो कंसंट्रेशन कितनी हो जाएगी। तो भैया क्योंकि ये एक जो है वो आप देखो ध्यान से, ये जो आपको दे रखा है ये कौन सी ऑर्डर का है, ये जीरो ऑर्डर रिएक्शन का है, जीरो ऑर्डर रिएक्शन। और जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए आपको पता होना चाहिए x इक्वल टू क्या होता है, KT, यानी कि एक तरीके से B की जो कंसंट्रेशन होगी ना x, उसकी वैल्यू होगी KT। अब K की वैल्यू आपको दे रखी है 0.6 into ten to the power minus three, है ना, और ये तो पर सेकंड में टाइम आपको जो है वो कितना दे रखा है, 20 मिनट दे रखा है, तो इंटू ट्वेंटी और इंटू सिक्सटी आपको इसको करना पड़ेगा, और इसको सॉल्व करोगे तो ये अपने पास आएगा 0.72 मोलर। तो ये अपने पास जीरो ऑर्डर रिएक्शन का कंसेप्ट है, x equal to K T। कैसे आता है तो इसके लिए मैं थोड़ा सा आइडिया आपको दे देता हूं। A is converting into B, है ना, तो t is equal to zero पर इसकी कंसंट्रेशन है ए नोट, ये जीरो होगा, फिर कुछ टाइम बाद में एट टी टाइम तो ये हो जाएगा अपने पास ए नोट माइनस एक्स, ये कितना हो जाएगा एक्स। तो ये जो ए नोट माइनस एक्स है इसको मैं बोल देता हूं ए टी, तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए A T minus A naught equal to क्या होता है, के टी होता है ना, और ए टी की जगह मैं लिख सकता हूं ए नोट माइनस एक्स और minus A naught equal to क्या हो जाएगा, ये के टी हो जाएगा।
ठीक है, तो ओवरऑल जो है वो जब यहाँ से आप निकालोगे तो अपने पास निकल के आएगा x equal to K T, A naught minus A T equal to K T होता है, sorry A naught minus A T equal to K T. तो यहाँ से आप इसको सॉल्व करोगे तो इसको एग्जैक्टली मैं पूरा लिख देता हूँ ठीक से, तो ये अपने पास आएगा A naught minus A naught minus X equal to K T. तो यहाँ से निकल के आएगा क्या, x equal to K T. ये जीरो ऑर्डर रिएक्शन का एक्सप्रेशन अपने पास होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, तो क्वेश्चन नंबर देखिएगा 25। 25 ये बोल रहा है a reaction having equal energies of activation for forward and reverse reaction, ठीक है, हैज। तो भैया देखो डेल्टा एच अगर आप देखोगे तो E A forward minus E A backward, अब ये दोनों अगर इक्वल आ गया तो डेल्टा एच कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। अब आपको जो है वो डेल्टा एच, डेल्टा एच, भैया ये जीरो हो भी सकते हैं नहीं भी हो सकते हो, तो रिएक्शन कैसी है उस पर डिपेंड करता है ना, लेकिन ये चीज कंफर्म है कि उसका डेल्टा एच कितना होगा, जीरो होगा, इसलिए ऑप्शन थर्ड ही ठीक माना जाएगा। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन नंबर 26, 26 का देखिएगा, from the following data the order with respect to A and B. तो ए और बी के रेस्पेक्ट पे आपको ऑर्डर पूछ रखा है, तो भैया ऑर्डर के लिए जो है वो मैं सिंपली क्या करूँगा, सबसे पहले आप एक काम करो, जैसे ए के रेस्पेक्ट में ऑर्डर निकालना तो R is equal to K और ये ए की पावर मान लो एक्स है, क्लियर है बात, ए की पावर एक्स। तो यहाँ से मैं ऐसा बोल सकता हूँ R one by R two is equal to A one by A two, ठीक है, और इसकी पावर कितनी आ जाएगी, पावर आ जाएगी एक्स। तो पहले मैं जो है वो दो एक्सपेरिमेंट ले लेता हूँ जिनमें बी कांस्टेंट है, तो बी कांस्टेंट है तो ये देखना कि ए की कंसंट्रेशन कर दी पॉइंट टू से पॉइंट वन, तो रेट जो है वो कितनी हो गई आठ गुणा दस की घात माइनस तीन से दो गुणा दस की घात माइनस तीन। तो पहले थी आठ गुणा दस की घात माइनस तीन, फिर हो गई कितनी दो गुणा दस की घात माइनस तीन। कब, जब कंसंट्रेशन को आपने कर दिया पॉइंट दो से पॉइंट एक, और ये पावर कितनी एक्स, ये कैंसिल हुआ, ये चार, तो फोर इक्वल टू टू और इसकी पावर कितनी एक्स। तो यहाँ से आ जाएगी दो की पावर दो is equal to दो की पावर एक्स, तो एक्स इक्वल टू आ गया कितना, एक्स इक्वल टू आ गया भैया अपने पास दो। यानी कि ए के रेस्पेक्ट में जो है वो तो है पावर कितनी दो, मतलब ए के रेस्पेक्ट में ऑर्डर कितना आ गया दो, और ए के रेस्पेक्ट में जो है वो ऑर्डर दो केवल एक में ही दे रखा है थर्ड वाला, ठीक है, और बाकी एक बार जो है वो अपन बी के रेस्पेक्ट में भी कैलकुलेट कर ही लेते हैं। तो अब वो दो एक्सपेरिमेंट लो जिनमें ए कांस्टेंट है, तो इन दोनों में ए कांस्टेंट है। अब देखना जरा कि आपने जो है वो कंसंट्रेशन को कर दिया कितना पॉइंट जीरो टू से पॉइंट वन एट, और मान लो बी के रेस्पेक्ट में ऑर्डर जो है वो कितना है वाई इज इक्वल टू, तो रेट हो गई two into ten to the power minus three से six into ten to the power minus three, ये कैंसिल हो गया, तो ये अपने पास आ जाएगा वन बाई थ्री, और इधर कितना आ जाएगा वन बाई नाइन की पावर कितनी वाई। तो इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ one by three equal to one by, one by three की पावर कितनी टू वाई, तो आधार समान है तो घातें बराबर होगी, तो two y equal to one, y equal to कितना आ जाएगा भैया वन बाय टू। तो ये अपने पास आंसर आएगा कौन सा, option number third is correct. Next question की तरफ हम बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 27। तो क्वेश्चन नंबर 27 देखिएगा क्या है कि the rate constant of a first order reaction Is generally determined from a plot of, ठीक है, आपको रेट कांस्टेंट पूछ रहा है, तो रेट कांस्टेंट जो है वो इनमें से कौन से वक्र द्वारा हम कैलकुलेट कर सकते हैं फर्स्ट ऑर्डर के लिए। तो फर्स्ट ऑर्डर की रिएक्शन होती है के टी बराबर दो पॉइंट तीन सौ तीन लॉग और यहां आएगा ए नोट बाय ए टी। तो के की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, तो के is equal to दो पॉइंट तीन सौ तीन, दो पॉइंट तीन सौ तीन, दो पॉइंट तीन सौ तीन और ये लॉग, ठीक है, तो दो पॉइंट तीन सौ तीन बाय टी और ये क्या आ जाएगा log A naught by A T. अब सांद्रता और समय की बात कर रहा है ये, सांद्रता और समय, के की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, तो के की वैल्यू जो है वो हम स्लोप से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो मैं काम कर रहा हूं, इसको मैं थोड़ा सा मॉडिफाई कर रहा हूं, जो अपनी इक्वेशन है ना इसको मैं थोड़ा सा जो है वो चेंज कर रहा हूं। तो चेंज करूंगा तो मैं इसको ऐसे बोल सकता हूं के टी इक्वल टू दो पॉइंट तीन सौ तीन और इधर मैं इसको लिख देता हूं भैया log A naught minus log A T. हाँ जी, लिख सकता हूं ऐसा। थोड़ा सा और इसको जो है वो अपन सॉल्व करते हैं तो के टी बराबर दो पॉइंट तीन सौ तीन log A naught minus दो पॉइंट तीन सौ तीन लॉग और यहां क्या आ जाएगा ए टी, ऐसा बोलूंगा मैं, है ना। तो लॉग ए टी को मैं अलग कर लेता हूं, तो मेरे पास आएगा भैया लॉग ए टी दो पॉइंट तीन सौ तीन log A T is equal to दो पॉइंट तीन सौ तीन log A naught minus K T, ठीक है। बस इसको जो है वो सॉल्व कर लो, तो लॉग ए टी बराबर अपने पास आएगा log A naught minus K T by two point three zero three. अब देखना, अगर मैं ग्राफ बनाऊं लॉग ए टी यानी क्रियाकारकों की सांद्रता वर्सेस टाइम के बीच में, तो जो स्लोप है ना एम की value minus K upon two point three zero three, तो इस स्लोप में केवल और केवल क्या है, के है, और इसका स्लोप आ जाएगा तो मेरे पास के की वैल्यू निकल सकती है। तो इसलिए जो है लॉग क्रियाकारकों की सांद्रता वर्सेस टाइम, ये ग्राफ अगर आप बनाते हो तो इस ग्राफ के स्लोप से अपन ज्ञात कर सकते हैं के का मान। क्रियाकारकों की सांद्रता वर्सेस टाइम, केवल यहां से जो है वो हम के का मान ज्ञात नहीं कर सकते। फिर एक बट्टा क्रियाकारकों की सांद्रता वर्सेस टाइम, ठीक है, तो यहां से भी नहीं हो सकती, केवल सांद्रता और लॉग टाइम ना यहां से भी नहीं होगी। तो सबसे सही सूटेबल आंसर कौन सा जाएगा, सेकंड वाला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 28 देखिएगा क्या कह रहा है। ये कह रहा है कि for a certain reaction involving a single reactant, केवल एक ही रिएक्टेंट उसमें है, it is found that C naught root T is constant where C naught is the initial concentration of reactant and T is the half life, ठीक है। What is the order of the reaction, तो अभिक्रिया का ऑर्डर क्या होगा कि भाई एक केवल एक क्रियाकारक है और उसमें सी नॉट रूट टी का मान जो है वो क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है। तो मतलब यह है कि C naught root T is equal to K, तो यहां से मैं ऐसा बोल सकता हूं root T equal to K upon C naught, ठीक है। तो T is equal to अपने पास आ जाएगा भैया K upon, और यहां पर C नॉट का क्या आ जाएगा, स्क्वायर आ जाएगा। और हमें पता है कि जो T half होता है ये प्रोपोर्शनल होता है वन बाई ए नोट की पावर क्या, एन माइनस वन के। तो अब अगर दोनों को हम कंपेयर करें, यहां से मैं ऐसा बोल सकता हूं T जो है वो एक तरीके से ए नोट के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, तो n minus one equal to कितना आएगा, टू, तो n इक्वल टू कितना आ जाएगा, थ्री। तो कहने का मतलब ये है कि एक तरीके से ये जो है वो थर्ड ऑर्डर रिएक्शन के लिए ये चीज ठीक होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो भैया अगला क्वेश्चन जो है वो आपको बोल रहा है क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 जो है वो आपको ये बोल रहा है कि फॉर the reaction, आपको एक रिएक्शन दे रखी है NO2, CO, CO2 और NO, the experiment, uh, experiment rate expression is, ये जो है वो इसका दर नियतांक है, तो यानी इसका ऑर्डर कितना हो गया, सेकंड ऑर्डर हो गया। The number of molecules of CO involve in the slowest step will be, अब भैया CO के कितने मॉलिक्यूल, आप देखो दर नियतांक जो है ये है, दर नियतांक में जो है वो दर नियम में कोई CO काम में नहीं आ रहा है, इसका मतलब CO intermediate है। एक चीज ध्यान में रखिएगा कि जो दर नियम है उसमें कभी भी इंटरमीडिएट की सांद्रता नहीं लिखी जाती, उसमें क्रियाकारक हो सकता है, उत्पाद हो सकता है, उसमें कोई उत्प्रेरक की सांद्रता भी आ सकती है, लेकिन कभी भी जो है वो इसमें इंटरमीडिएट की कंसंट्रेशन नहीं आएगी। तो सबसे धीमे पद में सीओ के अणुओं की संख्या कितनी है ये तो भैया हम मैकेनिज्म देख के ही बता पाएंगे, कुछ भी हो सकती है, क्रियाविधि पर डिपेंड करती है, ठीक है। फिर चलते हैं भैया क्वेश्चन नंबर 29 के बाद क्वेश्चन नंबर 30। देखिएगा क्या कह रहा है कि the reaction A plus two B, ये रिएक्शन है, is converting into C plus D is an elementary process. ठीक है भैया, ये एलिमेंट्री रिएक्शन है तो मैं ऐसा बोल सकता हूं R equal to K, A की पावर 1 और B की पावर कितनी, 2। अगर ये एलिमेंट्री रिएक्शन है तो ऐसा ही होना चाहिए, है ना, सरल अभिक्रिया है तो। In an experiment the initial partial pressure of A and B are, मतलब इनके इनिशियल पार्शियल प्रेशर दे रखे हैं, ये तो 0.60 दे रखा है और बी का कितना है, 0.80 है, ठीक है। When PC is equal to 0.2 atm, the rate of reaction relative to the initial rate is, ठीक है भैया, देखो कि अगर इनिशियल रेट की बात करें तो R1 equal to आ जाएगा K, और सांद्रता की जगह हम पार्शियल प्रेशर काम में ले सकते हैं, तो डायरेक्टली मैं पार्शियल प्रेशर काम में ले रहा हूं 0.60 और यहां आ जाएगा जी 0.80 की पावर कितनी, 2। ये तो इनिशियल रेट। अब कंडीशन ऐसी है कि A plus two B is converting into C plus D, T बराबर 0 पर ये 0.6 है और ये कितना है, 0.8 है, ठीक है। तो ये कितना होगा, 0 और ये 0, और फिर जो है कुछ समय बाद में 0.6 माइनस एक्स हो गया तो ये कितना आएगा, 0.8 माइनस टू एक्स, इतना ही होगा। इसका एक काम में आ रहा है तो इसका दो काम में आ रहा है, इसके एक से जो है वो इसका कितना बन रहा है, एक, एक बन रहा है, तो ये x और ये भी x, और x इक्वल टू आपको दे रखा है कितना है, 0.2 ये है पॉइंट टू। तो अगर मैं यहां पर पॉइंट टू रख दूं तो ये कितना आएगा पॉइंट फोर, एक्स की वैल्यू पॉइंट टू रख दो, और पॉइंट टू रखूंगा तो ये भी कितना आएगा पॉइंट फोर। तो जो नई रेट है आर इक्वल टू के, ये आ जाएगी भैया पॉइंट फोर, और ये पॉइंट फोर का क्या आ जाएगा स्क्वायर, ये आ गया are to. तो दोनों को कंपेयर करता आपको बोल रहा है कि the rate of reaction relative to the initial rate, यानी कि आपको are to की वैल्यू कैलकुलेट करनी है किसके रेस्पेक्ट में, आर वन के रेस्पेक्ट में कैलकुलेट करनी है। तो इसको मैं ऐसा बोलूंगा कि पहले तो अपने पास जो है वो कितना है के इंटू पॉइंट सिक्स जीरो, और ये आ जाएगा भैया point eight into point eight, पहले तो रेट इतनी है, और फिर रेट जो है वो अपने पास हो गई point four into point four into point four, क्योंकि वो स्क्वायर है तो डायरेक्ट क्लिक कर रहा हूं, ये आ जाएगा क्या के, के से के क्या हो गया कैंसिल, और ये जो है वो कितनी बार जाएगा, ये टू टाइम्स जाएगा, ये टू और ये थ्री, तो ऊपर तो आएगा टू, तो ये आ जाएगा कितना वन बाय सिक्स। तो पहले के कंपैरिजन में रेट जो है वो कितनी हो गई है वन बाय सिक्स हो गई है। तो ये है भैया क्वेश्चन नंबर थर्टी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास है भैया question number thirty one. Question number thirty one देखिएगा, ये कह रहा है कि if in the fermentation of sugar in an enzymatic solution that is point one two, यानी कि पहले जो है वो अपने पास सांद्रता कितनी है पॉइंट वन टू, ठीक है ना। यदि शर्करा के किण्वन के दौरान पॉइंट वन टू मोलर एंजाइम युक्त शर्करा विलयन में शर्करा की सांद्रता दस घंटे में घटकर पॉइंट जीरो सिक्स मोलर और बीस घंटे में जो है पॉइंट जीरो तीन हो जाती है, तो अभिक्रिया की कोटि, कहने का मतलब है देखो पहले थी पॉइंट जीरो टू, पॉइंट one two और फिर जो है वो आधी हो गई दस घंटे में, फिर अगले जो है वो दस घंटे में पॉइंट जीरो थ्री अगर हो जाती है तो इसका मतलब ये ऑर्डर कौन सा आ गया, ये तो फर्स्ट ऑर्डर आ गया ना, क्योंकि एक चीज देखो कि सांद्रता में परिवर्तन नियत है, समय में परिवर्तन नियत है, तो अगले में वापस से इसकी आधी हो जाएगी पॉइंट जीरो वन फाइव आ जाएगी, है ना। तो ये बीस घंटे में जो है वो कितनी हो रही है, बीस घंटे में तो पॉइंट जीरो थ्री हो रही है, और मतलब दो टी हाफ के बाद में, और दस घंटे में पॉइंट जीरो सिक्स हो रही है, और ये केवल किसके लिए होता है, फर्स्ट ऑर्डर के लिए होता है। सिंपल सा काम है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखिएगा, ये कह रहा है कि ये catalyst lower the activation energy of a reaction from twenty kilo joule per mole to ten kilo joule per mole. कि मतलब ये है कि पहले ई ए कैटलिस्ट की प्रेजेंस में जो है वो तो है दस, और ई ए कैटलिस्ट की अब्सेंस में यानी अनकैटलाइज रिएक्शन के लिए जो है वो अपने पास है कितना ट्वेंटी, और किलो जूल में है, तो the temperature at which uncatalyzed reaction will have the same rate as that of catalyzed at twenty seven. तो कैटलाइज्ड रिएक्शन जो है इसका टेम्परेचर तो कर दिया भैया ट्वेंटी सेवन डिग्री सेंटीग्रेड, तो इसका टेम्परेचर कितना होगा अगर जो है दोनों ही केस में एक तरीके से क्या है भैया रेट बराबर है। तो इसके लिए मैं लिखता हूं भैया log K is equal to क्या होता है, log A minus E A upon two point three zero three R, और ये क्या आ जाएगा वन बाई टी। एक्चुअल में ये रिलेशन होता है। तो कैटलाइज की प्रेजेंस में मान लो अपने पास के वन है है ना। और इस केस में अपने पास T1 है और ये क्या आ गया, ये EA1 आ गया। और अनकैटलाइज्ड की प्रेजेंस में जो है वो K2 है is equal to log A, A की वैल्यू तो वही रहेगी minus E A two upon two point three zero three R, और ये क्या आ जाएगा वन बाय टी टू आ जाएगा। सिंपल सा काम है ना। अब बोल रहा है कि दोनों बराबर है तो K1 और K2 को बराबर कर दो, तो बराबर करूंगा ना तो लॉग ए से लॉग ए क्या हो जाएगा कैंसिल, तो अपने पास एक्सप्रेशन यही आएगा simply E A one upon T one is equal to E A two upon T two, ये एक्सप्रेशन आ जाएगा। और इसी एक्सप्रेशन को अपन को सॉल्व करना तो ई ए वन, तो यहां पर तो कितना है टेन, टी वन जो है वो कितना है, ये है three hundred is equal to E A two कितना हो गया भैया ट्वेंटी, और ये आ गया अपने पास क्या टी टू। तो टी टू की जो वैल्यू आएगी ना ये आएगी कितनी सिक्स हंड्रेड केल्विन, और सिक्स हंड्रेड केल्विन, केल्विन में तो ऑप्शन है नहीं, तो डिग्री सेंटीग्रेड बदलने के लिए दो सौ तिहत्तर इसमें से क्या कर दो माइनस कर दो, तो दो सौ तिहत्तर माइनस करूंगा तो कितना आएगा तीन सौ सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड, है ना। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है भैया क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। तो थर्टी थ्री में आपको ये बोल रहा है कि eighty seven point five percent of a radioactive substance disintegrates in forty minutes, ठीक है, what is the half life of the substance. तो टी हाफ पूछा है, तो टी हाफ आपको पता है कि रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन जो होता है एक तरीके से जीरो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन होता है point six nine three by K. अब जो डेटा दे रखा है इससे पहले तो मैं क्या करता हूं के की वैल्यू कैलकुलेट करता हूं, ठीक है, और के की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए देखना जरा आप टी हाफ ऐसे भी कैलकुलेट, या तो जो है वो K T equal to two point three zero three log A naught by eighty से कैलकुलेट कर लो, या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो इनिशियल कंसंट्रेशन ए नोट, पहला टी हाफ अगर आपने दिया तो ये कितना हो जाएगा ए नोट बाई टू, अगला टी हाफ एक और दे देते हैं तो ये अपने पास हो जाएगा कितना ए नोट बाई फोर, और एक टी हाफ और दे दूं अगर मैं, ये टी हाफ है, ठीक है, एक टी हाफ अगर और दे दूं तो ये हो जाएगा ए नोट बाई एट। आप देखो यहां से यहां रिएक्शन जो है पचास परसेंट कंप्लीट हो गई, यहां से यहां जो है रिएक्शन पचहत्तर परसेंट कंप्लीट हो गई, और यहां से यहां तक आने में रिएक्शन जो है वो सतासी पॉइंट पांच परसेंट कंप्लीट हो गई। तो इसका मतलब ये जो है ना ये कितने टी हाफ है, ये तीन टी हाफ आपको दे रखा है, तो three T half is equal to कितना है भैया चालीस मिनट, तो टी हाफ निकल के आ जाएगा कितना चालीस बटे तीन, ये टी हाफ आ गया। अब आपको बोल रहा है भैया अर्धायु काल कितना है, तो चालीस बटे तीन, और चालीस बटे तीन बोले तो लगभग तेरह पॉइंट छह मिनट के आसपास, यानी कि तेरह पॉइंट पांच आठ मिनट, ठीक है ना। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखिएगा। The inversion of cane sugar proceed with half life of five hundred minute at pH five.
ठीक है भैया, जब पीएच 5 है तो हाफ लाइफ कितनी है, तो हाफ लाइफ 500 मिनट है। ठीक है, for any concentration of sugar, concentration आप शुगर की कंसंट्रेशन कुछ भी रखो, पीएच चेंज होगी है ना, तो इतनी है। ठीक है, अब पीएच 6 कर दी तो हाफ लाइफ 50 मिनट हो गई, और यहां पर भी शुगर की कंसंट्रेशन कुछ भी है तो पीएच बदलने से हाफ लाइफ बदल रही है, शुगर की कंसंट्रेशन कुछ भी है, यानी शुगर पर तो हाफ लाइफ डिपेंड नहीं कर रही ना, और शुगर पर हाफ लाइफ डिपेंड नहीं कर रही है, इसका मतलब शुगर के रेस्पेक्ट में तो ऑर्डर कौन सा हो जाएगा, शुगर के रेस्पेक्ट में तो फर्स्ट ऑर्डर है। ठीक है ना, तभी ये हो सकता है कि जो है वो डिपेंड ना करे, तो शुगर के रेस्पेक्ट में जो है वो रिएक्शन आएगी फर्स्ट ऑर्डर की। तो इसका मतलब एक ही है वैसे तो अपने पास, कौन सा वाला, सेकंड वाला, जहां शुगर के रेस्पेक्ट में फर्स्ट ऑर्डर दे रखा है। फिर हाइड्रोजन के रेस्पेक्ट में या H plus के रेस्पेक्ट में अपन कैलकुलेट कर लेते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि टी हाफ प्रोपोर्शनल होता है ए नोट की पावर कितनी, एन माइनस वन के। हाँ जी, तो यहां से मैं ऐसा बोल सकता हूं कि T half one upon T half two is equal to, ये अपने पास आ जाएगा भैया A two by A one की पावर कितनी आ जाएगी, एन माइनस वन। क्लियर है बात? तो यहां से सॉल्व करते हैं टी हाफ वन, तो पहले तो कितना है 500 है, फिर कितना हो गया 50। पहले जो है वो कंसंट्रेशन पीएच 5 दे रखी है, इसका मतलब कंसंट्रेशन कितनी है ten to the power minus five, और फिर 6 कर दी तो ten to the power minus six, और ये कितना है एन माइनस वन, ये कैंसिल होगा 10 टाइम्स, ये भी जो है वो यहाँ पर, यहाँ तो बचा 10 और यहाँ बचेगा एक बट्टे दस की पावर कितनी एन माइनस वन, तो 10 is equal to ये 10 की पावर कितनी हो जाएगा 1 माइनस एन। अब आधार समान घाते बराबर होगी तो 1 माइनस एन इक्वल टू कितना 1, तो एन की वैल्यू जो है वो अपने पास निकल के आएगी कितनी 0। ठीक है, तो यानी कि H plus के रेस्पेक्ट में जीरो ऑर्डर होगा, शुगर के रेस्पेक्ट में फर्स्ट ऑर्डर होगा। एक ही ऑप्शन था, option number second is correct. Next question की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 35 देखिएगा। ये आपको बोला है the half life period of gaseous substance undergoing thermal decomposition was measured for various initial pressure with following reaction. ठीक है, रिजल्ट यानी कि आपको प्रेशर दे रखा है और टी हाफ दे रखा है। अब आप एक चीज देखना कि जब 250 है तो कितना है 136 है, 300 हो गया, ठीक है, प्रेशर तो डिक्रीज हो गया, फिर 400 हो गया तो टी हाफ और डिक्रीज हो गया। कहने का मतलब यह है कि प्रेशर बढ़ने पर टी हाफ लगातार क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। प्रेशर बढ़ने पर टी हाफ लगातार डिक्रीज हो रहा है। तो अभिक्रिया की कोटि आपको निकालनी है। इसको आप ऐसे समझ सकते हो जो अभी मैंने बताया था कि टी हाफ प्रोपोर्शनल होता है वन बाई ए नोट की पावर कितनी, एन माइनस वन के। तो आप ए नोट की जगह प्रेशर भी काम में ले सकते हो। जैसे शुरू के दो एक्सपेरिमेंट है, मैं इन दोनों से लेकर चलता हूं। तो पहले तो है टी हाफ अपने पास कितना 136 है, इसको मैं ऐसा लिख सकता हूं, देखो टी हाफ वन जो अभी पिछले क्वेश्चन में कंसेप्ट देखा था सेम वही कंसेप्ट हो जाएगा, बस एक की जगह जो है वो क्या हो जाएगा, ए नोट की जगह पी नोट वन और ये हो जाएगा पी नोट टू और पावर हो जाएगी इसकी कितनी, एन माइनस वन।
ठीक है। तो अब यहाँ से जो है वो मैं ऐसा बोलूँगा कि टी हाफ वन तो कितना है, 136 है पहले, और टी हाफ टू कितना हो गया, 112.5 हो गया, इज इक्वल टू कब, जब प्रेशर पी नॉट वन कितना है 250 और ये कितना है, ये 300 है, ये आ जाएगा क्या एन माइनस वन, ठीक। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये अपने पास आएगा 1.2 और ये कैंसिल, ये आएगा कितना एक तरीके से छह बटे पांच, छह बटे पांच का मतलब भी कितना होता है 1.2, एन माइनस वन आधार बराबर तो घातें समान होगी, तो N minus one equal to कितना वन, एन की वैल्यू आगे कितनी दो। तो ये जो है वो zero order, sorry second order reaction के लिए जो है वो ऐसा आएगा। आप चाहो तो इन दोनों एक्सपेरिमेंट से कर लो, चाहे आप इन दोनों से कर लो, कोई से भी दो एक्सपेरिमेंट लेके जो है ये कंसेप्ट लगाओ, आंसर जो है वो सेम ही आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 36 देखिएगा, 36 क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 36 है कि for the reaction two N two O five is converting into four N O two plus O two, the concentration of NO2 increased by 2.4 into 10 to the power minus 2 mole per liter in 6 second. कहने का मतलब ये है कि ये भैया जी ये तो रिएक्शन है अपने पास N2O5 is converting into 4NO2 plus O2, है ना। अब आपको ये बोल रहा है कि NO2 की सांद्रता 6 सेकंड में 2.4 गुणा 10 की घात माइनस दो इतनी बढ़ जाती है, यानी चेंज इन कंसंट्रेशन। अगर मैं NO2 के सापेक्ष रेट निकालूँगा तो मैं कैसे निकालूँगा कि भैया चेंज इन कंसंट्रेशन, ठीक है, divide by change in time. तो कंसंट्रेशन तो जो है वो इसका चेंज कितना है 2.4 गुणा 10 की घात माइनस दो, ठीक है, डिवाइड बाय और यहाँ पर जो है वो चेंज इन टाइम, टाइम कितना आया 6 सेकंड, ठीक है। तो ये अपने पास आएगा कितना, 4 बार कैंसिल हो रहा है मतलब एक तरीके से, तो ये आ जाएगा भैया 4 गुणा 10 की घात माइनस तीन, पॉइंट चार आएगा ना, तो 4 गुणा 10 की घात माइनस तीन, ठीक है। ये अपने पास आ गया एक तरीके से minus D N O two by D T की वैल्यू, ठीक है। तो एनओ टू के बनने की दर और एन टू ओ फाइव के विलुप्त होने की दर, तो इसको अब मैं ऐसे लिखूँगा, देखो one by two D N two O five divide by D T is equal to one by four, ठीक है, ये तो माइनस आएगा इस तरफ तो, है ना, माइनस वन बाई टू और ये plus D N O two by D T, ठीक है। तो अब आपको एक तो पूछ रहा है एनओ टू के बनने की दर, तो भैया एनओ टू के बनने की जो दर है वो वास्तव में अपने पास क्या है, वो वास्तव में अपने पास है भैया एक तरीके से ये तो है रेट ऑफ रिएक्शन और ये है भैया NO2 के बनने की दर। तो जो चीज हमने निकाली है ना, ये प्लस ही आएगा क्योंकि NO2 है, जो चीज निकाल ली है बनने की दर, बनने की दर, तो NO2 के बनने की दर तो जो है वो मेरे पास साफ साफ आ रही कितनी, चार गुणा दस की घात माइनस तीन। और दूसरा पूछा है N2O5 के विलुप्त होने की दर, तो भैया N2O5 ये कैंसिल हो जाएगा, तो N2O5 यानी आपको वैल्यू पूछे minus D N two O five by D T, तो ये आ जाएगा one by two D NO2 by D T, है ना। तो यानी कि इसके विलुप्त होने की दर इसके बनने की दर से आधी है, आधी का मतलब आ जाएगा दो गुणा दस की घात माइनस तीन। तो एक तो आएगा चार गुणा दस की घात माइनस तीन, दूसरा आएगा दो गुणा दस की घात माइनस तीन, और ऐसा एक ही ऑप्शन मैच हो रहा है, कौन सा, fourth option is the correct. ठीक है, तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है भैया अपने पास क्वेश्चन नंबर 37, ये बोल रहा है कि the rate constant of a particular reaction has the dimension of rate of reaction. ऐसा किसमें होता है, जीरो ऑर्डर में, क्योंकि r इक्वल टू के होता है और ए की पावर जीरो, तो r इक्वल टू के, यानी कि r और k की दोनों की यूनिट क्या आएगी, सेम ही आएगी। तो अभिक्रिया की कोटि क्या होगी भैया, जीरो होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 38। 38 नंबर क्वेश्चन जो है वो आपके एनसीईआरटी का ही क्वेश्चन है, ठीक है ना, और थोड़ी सी कैलकुलेशन है इसमें क्योंकि एनसीईआरटी का है तो इसलिए जो है डायरेक्टली आपको सॉल्व करना ही होगा। The half life for a radioactive decay of C fourteen is सत्तावन सौ तीस ईयर्स। ठीक है भैया, कि C14 है इसके डिके की हाफ लाइफ। अब आपको पता होना चाहिए कि radio active decay first order होता है, तो टी हाफ इक्वल टू आएगा point six nine three by K, तो के की वैल्यू जो है अगर मैं निकालूं तो ये आ जाएगी point six nine three by T half. T half कितना है भैया, सत्तावन सौ तीस है। ठीक है, फिर आपको ये बोल रहा है कि an archaeological artifact content wood had only 80% of carbon 14 found in a living tree. या कि जो एक पेड़ है, आर्कियोलॉजिकल पेड़ है, उस पर केवल 80% ही कार्बन जो है ये पाया गया, इसका मतलब 20% डिके हो चुका है, है ना। तो इनिशियल मान लो कि उसकी आपको एज पूछ रहा है, तो इनिशियल मान लो 100 साल थी, तो आपको ये निकालना कि आपको ये दे रखा है कि कितने टाइम में वो 20% डिके हुआ। ठीक है, तो मैं उसी के अकॉर्डिंग जो है एज निकाल लूंगा। तो मान लो उसकी एज जो है वो टी टाइम है, टी है, तो मैं बोलूंगा point six nine three divide by सत्तावन सौ तीस, उसकी एज है टी, क्योंकि टी टाइम में वो जो है वो 20% डिके होके 80% पर आ रहा है, तो टी आपको निकालना है दो पॉइंट तीन सौ तीन लॉग इनिशियल जो है वो कितना है 100, और फिर कितना बचा 80% बच गया, है ना। तो इतने टाइम में तो 20% डिके हुआ ना, तो बस यही क्या हो गई अपने पास एक तरीके से एज हो गई, क्योंकि 20% इतने टाइम में डिके हो रहा है, तो एज जो है वो इसको सॉल्व करोगे तो ये अपने पास अप्रोक्सीमेटली आएगा कितना, 1845 साल। ठीक है, तो ये है भैया option number second is correct. Next question की तरफ बढ़ता है, क्वेश्चन नंबर 39 आपको ये बोल रहा है कि which of the following, which one of the following statement is not correct, कौन सा सत्य नहीं है। पहला आपको बोल रहा है कि the value of equilibrium constant is changed in the presence of a catalyst in the reaction at equilibrium. भैया साम्य नियतांक की बात कर रहा है, इक्विलिब्रियम में, केमिकल इक्विलिब्रियम में आपने पढ़ा होगा साम्य नियतांक किसी भी रिएक्शन का केवल और केवल टेम्परेचर पर चेंज होता है, टेम्परेचर चेंज होने के साथ बदलता है, वो केवल टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। अगर आपने उत्प्रेरक मिलाया तो उत्प्रेरक साम्य स्थापित होने में लगने वाले समय को बदलता है, न कि साम्य नियतांक का मान बदलता है। फिर आपको बोल रखा है, तो इसलिए पहला तो क्या है, is not correct, तो भैया पहला ही सही नहीं है। साम्य पर उत्प्रेरक की उपस्थिति में किसी अभिक्रिया के साम्य नियतांक का मान बदल जाता है, नहीं बदलता है, तो ये सही नहीं है। Enzyme catalyse mainly biochemical reaction, बिल्कुल भैया एंजाइम जो है वो जैव रासायनिक अभिक्रिया, वो जीवों के शरीर में होने वाली अभिक्रिया और रासायनिक अभिक्रिया को उत्प्रेरित करता है, ये तो ठीक है। Coenzyme increase the catalytic activity of enzyme, ये भी ठीक है भैया, को एंजाइम एपो एंजाइम आपने पढ़े होंगे ना। Catalyst does not initiate any reaction, ये भी ठीक है भैया कि उत्प्रेरक किसी भी अभिक्रिया को कभी आरंभ नहीं करते हैं, उत्प्रेरक अभिक्रिया में पार्टिसिपेट करते हैं, इनका कंपोजिशन चेंज नहीं होता, लास्ट में ऐसे कैसे आउट हो जाते हैं, है ना। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है वो ठीक नहीं है, यानी अपना आंसर जाएगा कौन सा, फर्स्ट। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लास्ट क्वेश्चन है कि the correct statement regarding order of reaction is, अभिक्रिया कोटि के संदर्भ में गलत कथन है, the incorrect, okay this is incorrect, okay ठीक है ना, इनकरेक्ट है ये, okay. The incorrect statement regarding order of reaction is, तो order not influenced by the stoichiometric coefficient of the reactant, ठीक है भैया ये तो ठीक है। रस समीकरण युग्मतीय गुणांकों से प्रभावित नहीं होता है, है ना, तो वो तो क्या होता है, ऑर्डर तो एक एक्सपेरिमेंटल चीज है, एक्सपेरिमेंट करके ही अपन को निकालना पड़ेगा, ठीक है। फिर order of reaction is the sum of power of the concentration terms reactant expressed in the rate of reaction, ये भी ठीक है भैया। तो कि किसी अभिक्रिया के दर नियम में जितनी भी प्रजातियां होती है सबकी सांद्रता के घातों का योग क्या है, कोटि है, ये भी ठीक है। Order of reaction is always whole number, ये कोई ठीक नहीं है, ये हमेशा ही होल नंबर होगा। किसी रिएक्शन की कोटि जो है वो कुछ भी हो सकती है, एक्सपेरिमेंट प्लस माइनस हो सकती है, जीरो हो सकती है, भिन्नात्मक हो सकती है, कुछ भी हो सकती है। ये वाला स्टेटमेंट थोड़ा गलत है, थोड़ा क्या पूरा गलत है। Order can be determined by experiment only, ये पूरा ठीक है, ठीक है। तो ये था भैया आपका पेपर, उम्मीद करते हैं आपने पेपर अच्छा किया होगा। फिर भी किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में बिल्कुल लिखिएगा, बता सकते हैं। पूरा पेपर एनसीईआरटी से ही था, आप ज्यादातर एक बार इसको पेपर को एनालाइज करना, और मैं आपको सजेस्ट करूंगा एनसीईआरटी एग्जाम्पलर और एनसीईआरटी, आपको कम से कम एग्जाम्पलर और एनसीईआरटी के 15 से 20 क्वेश्चन जो है वो इसमें मिल जाएंगे पेपर में। तो उम्मीद करते हैं आपका पेपर अच्छा गया होगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.